खिलाड़ी हैं और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है, तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की, यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है। Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती है तो नज़र आती है। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं, राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore और पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, लेफ्ट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की, यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है।
बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए मैरी वाइल्ड रॉक की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में 53 पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, बीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई में ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर की, यानी इमीर की अगर हम बात करें, छत्तीस वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ, टी ट्वेंटी में एटी फाइव पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, बाईस वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन टी ट्वेंटी में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड भी करती है। बहुत ज़्यादा एक तरीके से जैसे बोल सकते हैं कि अलग प्रदर्शन इनका हमेशा से देखने को मिलता है। Louise Little की अगर हम बात करें, उन्नीस वर्षीय खिलाड़ी है और जिस तरीके से खेलती है तो वो ज़्यादातर चौंकाने वाला गेम होता है। आर्ले कैली की अगर हम बात करें, अट्ठाईस वर्षीय खिलाड़ी है, ऑकलैंड में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर है और सैंतालीस पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी में, तो वहीं सिक्सटी सेवन पोजीशन ओडीआई में होल्ड करती है अपनी बॉलिंग के लिए। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आज मैच खेला जा रहा है, क्या हो सकता है, कौन सी टीम ज़्यादा आगे जा सकती है? जाना जाने की अगर हम बात करें, उन्नीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और किसी ना किसी तरीके से एक विकेट तो हमेशा अपने हाथों पे ले ही लेती है। सोफिया की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी है और बॉलर अपनी टीम के टी ट्वेंटी में अभी तक पोजीशन होल्ड नहीं करती है, लेकिन ओडीआई में नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वही बात की जाए अगले प्लेयर यानी लेह पॉल की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में एट्टी सेवन पोजीशन होल्ड करती है बॉलिंग के लिए और ओडीआई में सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अब अगले खिलाड़ी की यानी साउना की अगर हम बात करें, एक मुस्कान जो है इनकी हमेशा से अलग तरीके से देखने को मिलती है। जिस तरीके से बैटिंग करती हैं तो हमेशा मुस्कुराते हुए नज़र आती है। तीस वर्षीय खिलाड़ी है, लेकिन जो फुर्ती शरीर में देखने को मिलती है बैटिंग करते टाइम, फील्डिंग करते टाइम, तो वो एक युवा से कम नहीं। बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि आखिर आपको हमारी Commentary कैसी लग रही है। जैसे कि मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आज का जो मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो दोनों टीम्स हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वेल प्रिपेयर्ड है। जी हाँ, Pakistan Women Squad के सामने आज आयरलैंड वुमेन की टीम उतर रही है और काफ़ी ज़्यादा सुनहरा ये मैच आज होने वाला है। और ख़ास बात करें इस स्टेडियम की, यानी ये मैच जो आज खेला जा रहा है Gaddafi Stadium जो कि Lahore में, यहाँ पर ये स्टेडियम है। 1959 में स्टेडियम ओपन हो चुका था और सत्ताईस हज़ार की इसकी कैपेसिटी है। Lahore में स्टेडियम है। और मैं आपको खास बात इसकी एक और ये बता दूं कि यहाँ पर अभी तक बाईस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं और जिनमें से बारह मैचेस बैटिंग टीम ने जीते हैं टॉस जीतने के बाद। जी हाँ, और वही दस मैच वो टीम जीती है जिसने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग चूज़ की। फर्स्ट इनिंग का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो रहता है वो एक सौ इकसठ तक जाता है और सेकंड इनिंग का एक सौ सैंतालीस तक। तो वहीं अगर हम बात करें इस स्टेडियम के बाद आज के स्क्वाड की, तो स्क्वाड की अगर हम बात करें पहले पाकिस्तान की, मुबीना Muneeba Ali जो कि विकेट कीपर है पाकिस्तान की टीम में, काफ़ी शानदार प्लेयर है, पच्चीस वर्षीय है, कराची में इनका जन्म हुआ और एटी फर्स्ट रैंक टी ट्वेंटी में होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए, तो थर्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए। ज़्यादा मैचेस अभी तक नहीं खेले हैं, लेकिन शानदार एक प्रदर्शन जो है इनका देखने को हमेशा से मिलता है। Bismah Maroof की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ, बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक टी ट्वेंटी में अपनी होल्ड करती है। तो वहीं बैटिंग में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बट और साथ में आपको बता दूं, राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल भी है। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर यानी Javeria Khan की, जो कि चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी है और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए, तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की, यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं।
Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है। Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती है तो नज़र आती है। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की, यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए मैरी वाइल्ड की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में तिरेपन पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है।
बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, 20 वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई में ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर की यानी एमिर की अगर हम बात करें, छत्तीस वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ। टी ट्वेंटी में एट्टी फाइव पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, बाईस वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन टी ट्वेंटी में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड भी करती है। बहुत ज़्यादा एक तरीके से जैसे बोल सकते हैं कि अलग प्रदर्शन इनका हमेशा से देखने को मिलता है। Louise Little की अगर हम बात करें, उन्नीस वर्षीय खिलाड़ी है और जिस तरीके से खेलती है तो वो ज़्यादातर चौंकाने वाला गेम होता है। आर्ले कैली की अगर हम बात करें, अट्ठाईस वर्षीय खिलाड़ी है, ऑकलैंड में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर है और सैंतालीस पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी में, तो वहीं सिक्सटी सेवन पोजीशन ओडीआई में होल्ड करती है अपनी बॉलिंग के लिए। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आज मैच खेला जा रहा है, क्या हो सकता है, कौन सी टीम ज़्यादा आगे जा सकती है? जान जाने की अगर हम बात करें, उन्नीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और किसी ना किसी तरीके से एक विकेट तो हमेशा अपने हाथों पे ले ही लेती है। सोफिया की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी है और बॉलर अपनी टीम के टी ट्वेंटी में अभी तक पोजीशन होल्ड नहीं करती है, लेकिन ओडीआई में नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वही बात की जाए अगले प्लेयर यानी लेह पॉल की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में एट्टी सेवन पोजीशन होल्ड करती है बॉलिंग के लिए और ओडीआई में सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए। तो वही बात की जाए अब अगले खिलाड़ी की यानी साउना की अगर हम बात करें, एक मुस्कान जो है इनकी हमेशा से अलग तरीके से देखने को मिलती है। जिस तरीके से बैटिंग करती हैं तो हमेशा मुस्कुराते हुए नज़र आती है। तीस वर्षीय खिलाड़ी है, लेकिन जो फुर्ती शरीर में देखने को मिलती है बैटिंग करते टाइम, फील्डिंग करते टाइम, तो वो एक युवा से कम नहीं। बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि आखिर आपको हमारी Commentary कैसी लग रही है।
जैसे कि मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आज का जो मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो दोनों टीम्स हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वेल प्रिपेयर्ड है। जी हाँ, Pakistan Women Squad के सामने आज आयरलैंड वुमेन की टीम उतर रही है और काफ़ी ज़्यादा सुनहरा ये मैच आज होने वाला है। और ख़ास बात करें इस स्टेडियम की, यानी ये मैच जो आज खेला जा रहा है Gaddafi Stadium, जो कि Lahore में यहाँ पर ये स्टेडियम है। 1959 में स्टेडियम ओपन हो चुका था और सत्ताईस हज़ार की इसकी कैपेसिटी है। Lahore में स्टेडियम है और मैं आपको खास बात इसकी एक और ये बता दूं कि यहाँ पर अभी तक बाईस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं और जिनमें से बारह मैचेस बैटिंग टीम ने जीते हैं टॉस जीतने के बाद। जी हाँ, और वही दस मैच वो टीम जीती है जिसने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग चूज़ की। फर्स्ट इनिंग का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो रहता है वो वन सिक्सटी वन तक जाता है और सेकंड इनिंग का वन फोर्टी सेवन तक। तो वहीं अगर हम बात करें इस स्टेडियम के बाद आज के स्क्वाड की, तो स्क्वाड की अगर हम बात करें पहले पाकिस्तान की, मुबीना Muneeba Ali जो कि विकेट कीपर है पाकिस्तान की टीम में, काफ़ी शानदार प्लेयर है, पच्चीस वर्षीय है, कराची में इनका जन्म हुआ और एटी फर्स्ट रैंक के टी ट्वेंटी में होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए, तो थर्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए। ज़्यादा मैचेस अभी तक नहीं खेले हैं, लेकिन शानदार एक प्रदर्शन जो है इनका देखने को हमेशा से मिलता है। Bismah Maroof की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ, बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक टी ट्वेंटी में अपनी होल्ड करती है। तो वहीं बैटिंग में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बट और साथ में आपको बता दूं, राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल भी है। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर यानी Javeria Khan की, जो कि चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी है और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए, तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है।
Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए। राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती है तो नज़र आती है। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की, यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए Mary Waldron की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में 53 पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, बीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई में ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए।
तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर की यानी इमीर की अगर हम बात करें, 36 वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ। टी ट्वेंटी में 85 पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, 22 वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन टी ट्वेंटी में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड भी करती है। बहुत ज़्यादा एक तरीके से जैसे बोल सकते हैं कि अलग प्रदर्शन इनका हमेशा से देखने को मिलता है। Louise Little की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है और जिस तरीके से खेलती है तो वो ज़्यादातर चौंकाने वाला गेम होता है। आर्ले कैली की अगर हम बात करें, 28 वर्षीय खिलाड़ी है, ऑकलैंड में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर है और 47 पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी में। तो वहीं 67 पोजीशन ओडीआई में होल्ड करती है अपनी बॉलिंग के लिए। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आज मैच खेला जा रहा है, क्या हो सकता है, कौन सी टीम ज़्यादा आगे जा सकती है? जान, जाने की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और किसी ना किसी तरीके से एक विकेट तो हमेशा अपने हाथों पे ले ही लेती है। सोफिया की अगर हम बात करें, 25 वर्षीय खिलाड़ी है और बॉलर अपनी टीम के टी ट्वेंटी में अभी तक पोजीशन होल्ड नहीं करती हैं, लेकिन ओडीआई में नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वही बात की जाए अगले प्लेयर यानी लेह पॉल की अगर हम बात करें, 23 वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में एट्टी सेवन पोजीशन होल्ड करती है बॉलिंग के लिए और ओडीआई में सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए। तो वही बात की जाए अब अगले खिलाड़ी की यानी साउना की अगर हम बात करें, एक मुस्कान जो है इनकी हमेशा से अलग तरीके से देखने को मिलती है। जिस तरीके से बैटिंग करती हैं तो हमेशा मुस्कुराते हुए नज़र आती है। 30 वर्षीय खिलाड़ी है, लेकिन जो फुर्ती शरीर में देखने को मिलती है बैटिंग करते टाइम, फील्डिंग करते टाइम, तो वो एक युवा से कम नहीं। बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि आखिर आपको हमारी Commentary कैसी लग रही है। जैसे कि मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आज का जो मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो दोनों टीम्स हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वेल प्रिपेयर्ड है। जी हाँ, Pakistan Women Squad के सामने आज आयरलैंड वुमेन की टीम उतर रही है और काफ़ी ज़्यादा सुनहरा ये मैच आज होने वाला है। और ख़ास बात करें इस स्टेडियम की, यानी ये मैच जो आज खेला जा रहा है Gaddafi Stadium जो कि Lahore में, यहाँ पर ये स्टेडियम है। 1959 में स्टेडियम ओपन हो चुका था और 27,000 की इसकी कैपेसिटी है। Lahore में स्टेडियम है। और मैं आपको खास बात इसकी एक और ये बता दूं कि यहाँ पर अभी तक 22 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं और जिनमें से 12 मैचेस बैटिंग टीम ने जीते हैं टॉस जीतने के बाद। जी हाँ, और वही 10 मैच वो टीम जीती है जिसने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग चूज़ की। फर्स्ट इनिंग का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो रहता है वो 161 तक जाता है और सेकंड इनिंग का 147 तक। तो वहीं अगर हम बात करें इस स्टेडियम के बाद आज के स्क्वाड की, तो स्क्वाड की अगर हम बात करें पहले पाकिस्तान की, मुबीना Muneeba Ali जो कि विकेट कीपर है पाकिस्तान की टीम में, काफ़ी शानदार प्लेयर है, 25 वर्षीय है, कराची में इनका जन्म हुआ और एटी फर्स्ट रैंक के टी ट्वेंटी में होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए, तो थर्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए। ज़्यादा मैचेस अभी तक नहीं खेले हैं, लेकिन शानदार एक प्रदर्शन जो है इनका देखने को हमेशा से मिलता है। Bismah Maroof की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ, बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक टी ट्वेंटी में अपनी होल्ड करती है, तो वहीं बैटिंग में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बट और साथ में आपको बता दूं, राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल भी है। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर यानी Javeria Khan की, जो कि चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी है और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए, तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है, तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है। Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती हैं तो नज़र आती हैं। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की, यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए मैरी वाइल्ड की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में 53 पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, बीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर की, यानी इमीर की अगर हम बात करें, छत्तीस वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ, टी ट्वेंटी में एटी फाइव पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, बाईस वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन
से लाइव यूट्यूब चैनल का कहाँ हो
Radio S D 90.8 FM। भाई match Pakistan women versus Ireland women का मैच है और सेकेंड टी ट्वेंटी मैच है भाई। और देखो सीधी सीधी अगर मैं बात करूं, एक सेकंड में थोड़ा सा इधर हो जाऊं, दोनों को सबको देखो क्लियर विजन दिखना चाहिए, हमाओ हमाओ क्लियर विजन दिखना चाहिए सबका, दिख रहा है भाई। ठीक है, बात करते हैं सबसे पहले वुमेन स्क्वाड किसकी, पाकिस्तानी वुमेन स्क्वाड की बात करते हैं भाई। अच्छा मैं मैच बता दूं कहाँ रहा है, Gaddafi Stadium Lahore में हो रहा है। ओहो खूबसूरत शहर Lahore. अच्छा Lahore की बातें भी करेंगे बीच बीच में, मगर सबसे पहले बात करते हैं Pakistan Women Squad के बारे में बात करते हैं। कैप्टन Bismah Maroof के बारे में बात करते हैं, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, ऑलराउंडर हैं, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और right arm leg break bowling डालती हैं। अच्छा इनकी अगर बात करें तो इन्होंने पंद्रह साल की उम्र में क्रिकेट में डेब्यू किया था अपना दो हज़ार छह में। और इसके इनके जो मैचेस की मैं अगर बात करूं तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा इनका है कि देखो इनकी अगर सबसे पहले बात करें तो आईसीसी रैंकिंग की बात करूं तो टी ट्वेंटी में इनकी जो बैटिंग की रैंकिंग है वो है उनतीस और वनडे इंटरनेशनल में है वो है छब्बीस। भाई यही एक चीज़ है जो बहुत ही स्ट्रांगली अपने उसके ऊपर रहती हैं। भाई देखो यार इनकी अगर मैं वैसे भी बात करूँ तो बड़ी क्यूट सी स्माइल है, मगर इस स्माइल पे मत जाना, बेहतरीन कैप्टन कैप्टनशिप करती हैं, कैप्टनसी करती हैं। और सबसे सबसे अलग चीज़ सबसे अलग चीज़ इनका एक अपना ही कैरेक्टर है जो मतलब, और अगर इनकी मैं वैसे बात करूं तो इनका बहुत है। मगर अगले खिलाड़ी की ओर बढ़ते हैं जो विकेट कीपर प्लस बैट्समैन है, उनका नाम है Muneeba Ali. Muneeba Ali की बात करूं तो पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, ठीक है, और लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन और बेहतरीन विकेट कीपर हैं। टी ट्वेंटी में अगर इनकी रैंकिंग की बात करूं बैटिंग के तो इक्यासीवें नंबर पे है और वनडे इंटरनेशनल में ये है थर्टी नाइन नंबर पे। भाई एक काफ़ी अच्छे विकेट कीपर है, प्रॉमिसिंग विकेट कीपर है, मतलब क्विक रिस्पॉन्सिबल्स हैं इनके। अगले खिलाड़ी की ओर बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक Radio S D ninety point eight F M के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर लीजिए। और भाई सबसे पहले तो मैं सबको हाय हेलो करना चाहूँगा कि भाई देखो आ, जी हाँ मैच अबंडेंट हो गया थोड़ा सा बैड वेदर के चक्कर में, ठीक है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है अनुज जो भी है, ठीक है, उसमें तो आपका मेरा हम कुछ नहीं कर सकते। मगर यही मैं बात करूं कि भाई अगले जो आ, है व्यूअर जो है उन्होंने कहा है, उनका नाम है पंकज नौटियाल। भाई जुबिन नौटियाल के रिश्तेदार तो नहीं हो? हो तो यार एक बढ़िया सा गाना सुनवा देना। <laughs> मजाक करो यार, देखो यही प्यार मजाक है। और भाई अगर इनकी बात करें तो इन्होंने कहा है कि टॉस कब होगा। भाई टॉस भी पता चलता है जैसे ही मैच के उसके ऊपर होगा, जैसे वेदर अपडेट होगा मैच भी आ, हम लोग वो देख लेंगे। मगर अभी तो फिलहाल अगर मैं अभी की बात करूँ तो भाई मैच पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का आज मैच है। अब देखो ये मैच कितना मतलब कारगर पे जाता है, क्या होता है, कब शुरू होता है।
मगर अगर वहीं बात करें कि अच्छा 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 कोई बात नहीं भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं, ऐसे व्यूज़ मुझे अक्सर देते हो, बट समहाउ आप मेरे शक्ल से मेरा कैरेक्टर नहीं कर सकते, कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं। बात तो बात करते हैं, अगले खिलाड़ी की ओर बढ़ते हैं जो है Javeria Khan. Javeria Khan के बारे में बात करें तो चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, कराची से बिलोंग करती हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन और right arm off break bowling डालते हैं। वहीं इनके रैंकिंग की बात करें तो बैटिंग में जो इनकी वनडे इंटरनेशनल में जो रैंकिंग है वो है फिफ्टी और टी ट्वेंटी में है तिरालीसवें स्थान पर। तो पाकिस्तान के बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं, फीमेल प्लेयर्स जो ऐसे हैं जो बहुत ही उम्दा प्लेयर्स हैं, मगर कुछ जो नए कमर्स हैं, जो न्यू कमर्स हैं, उनको भी लेकर टीम में इस बार रखा गया है। तो अब ये देखना होगा क्योंकि जो इनके क्लब मैचेस हुए हैं उन क्लब मैचेस में भी बहुत डिफरेंट तरीके से खेलते हैं। Let's see कि आज के मैच में क्या होता है। मैच अभी फिलहाल अबेंडेंट उस पर स्थगित पे है क्योंकि अभी इट्स अ बैड वेदर। अगले खिलाड़ी की ओर बढ़ते हैं, Nida Dar के बारे में बात करते हैं। Nida Dar की बात करें तो पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, ऑलराउंडर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है और right arm off break bowling भी डालती है। अगर वहीं बात करें तो बैटिंग में अगर इनके आईसीसी रैंकिंग की बात करें तो वनडे इंटरनेशनल में इनकी जो रैंकिंग है वो है इकतालीस, टी ट्वेंटी में है अड़तीस। वहीं बॉलिंग की अगर इनकी बात करूं तो बाईसवें स्थान पर है वनडे इंटरनेशनल में और टी ट्वेंटी में है ये सोलहवें स्थान पर। वहीं गुजरांवाला पंजाब से बिलोंग करती हैं और इनकी अगर मैं वैसे बात करूं तो बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं। इनकी जो बॉलिंग का एक बॉलिंग लाइनअप है, बॉलिंग करने का जो तरीका है, the way she do the bowling off break bowling जब डालती है तो उससे काफ़ी सारे खिलाड़ियों को, मतलब सामने वाले ओपोनेंट टीम को थोड़ा सा एक दिक्कत पड़ जाती है। भाई इनकी इनकी बहुत ही मतलब एक बॉलिंग डालने का स्टाइल बहुत डिफरेंट है। अगले खिलाड़ी की और एग्जैक्टली तोशी रावत कह रहे हैं कि भाई बारिश कितनी हो रही है यार, देखो बारिश हो रही है। अक्षय मार्ग कह रहे हैं सॉन्ग सुनाओ यार। भाई भाई देखो मैं सॉन्ग सुना देता मगर बाद में सुनाऊंगा। फिलहाल आ, मेरे साथ आ, अभी मैं आप लोगों से कुछ समय के लिए लूंगा अलविदा और शानू मेरे साथ जुड़ेंगे। शानू आओ,
तुम जाओ।
मेरे लिए तो बड़ा प्यारा कमेंट आया सर, आप thank you.
शक्ल शक्ल की बात होती है, शक्ल शक्ल की है ना वहीं पे। और तेज भाई भी हमारे साथ जुड़ेंगे। तेज भाई आइए,
हाँ जी, कैसे हैं?
बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पर बहुत सारे सॉन्ग सुनाइयो यार भाई, <laughs> सॉन्ग सुनाइयो, सॉन्ग भी सुनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सब चीज़ें सुना देंगे तुम्हें यार, कैसी बात कर रहे हो। इसी के साथ साथ कमेंट के साथ साथ हमारे पास लगातार आते रह रहे हैं, हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ चैनल की ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा।
जी हाँ।
और साथ साथ ही मैच के बारे में हम बात कर रहे थे तो फिर से वहीं पर आते हैं। अभी आपको बता दूं कि यार देखो बारिशें जो है ना, बारिशें होने लगी, बारिशें ही हो रही है। टॉस अभी डिले चल रहा है, बारिश यार देखो पहले अभी वर्ल्ड कप का सीन था, ठीक है, वहाँ पर भी दिक्कत हुई।
जी,
उससे पहले अगर देखा जाए तो बहुत सारे मैचेस हो रहे थे, वहाँ पर भी दिक्कत सिर्फ बारिश की वजह से हुई।
बारिश की वजह से।
पहले से मतलब क्यों नहीं सोच के चल रहे हैं। लव कुमार कह रहे हैं हेलो हेलो जी, क्या हाल चाल। पिंटू कुमार कह रहे हैं मैच होगा कि नहीं, ऊपर वाला ही बता सकता है आप तो भाई।
फारूक शेख भी यहाँ पर बता रहे हैं, फारूक शेख का भी कहना है मैच होगा या नहीं।
<laughs>
देखिए ये तो ऊपर वाले ही सही बात है, बिल्कुल जानू आपकी ऊपर वाले ही बता सकता है। बार बार हमारे पास यही बात आ रही है कि टॉस कब होगा। देखिए टॉस भी
बिल्कुल। और देखो पिच रिपोर्ट की अगर बात की जाए, देखो हमारे से पूछा है कि आ, पिच रिपोर्ट, शौकित चौधरी पूछ रहे हैं कि पिच रिपोर्ट। देखो पिच रिपोर्ट फिलहाल तो बारिश चल रही है सबसे मेन चीज़। और आपको बता दूं कि स्टेडियम की अगर हम बात करें, पिच की अगर हम बात करें तो पूरे स्टेडियम की मैं आपको बता दूंगा उन्नीस सौ उनसठ को ये ओपनिंग हुई थी इस स्टेडियम की। कैपेसिटी यहाँ पर सत्ताईस सौ लोग बैठ सकते हैं, सत्ताईस हज़ार बैठ सकते हैं, माफ़ कीजिएगा। Lahore में है ये स्टेडियम, जहाँ पर अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि टी ट्वेंटी के यहाँ पर बाईस मैच हुए हैं, बाईस में से बारह वो टीम जीती है जिसने फर्स्ट बैटिंग की है, ठीक है। दस वो टीम जीती है, बाईस में से दस वो टीम जीती है जिसने बॉलिंग की है। इसी के साथ साथ यहाँ का एवरेज जो स्कोर एक रहता है ना वो एक सौ इकसठ के आसपास का रहता है, मतलब एक सौ साठ के आसपास का रहता है। सेकेंड इनिंग में जो रहता है वो एक सौ क्या नाम है पचास के आसपास रहता है, यानी कि जो <coughs> सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक दिक्कत यहाँ पे उनको हो जाती है। इसी के साथ साथ हाईएस्ट स्कोर अभी तक का यहाँ पर गया है, इंग्लैंड और पाकिस्तान का मैच हुआ था जिसमें दो सौ नौ रन बनाए गए थे। इसके अलावा लोएस्ट स्कोर यहाँ पर एक सौ एक का रहा है, वो पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच हुआ था एक। हाईएस्ट यहाँ पर स्कोर जो चेज्ड किया है <coughs> माफ़ कीजिएगा एक सौ छिहत्तर का था। इसी के साथ साथ लोएस्ट स्कोर जो डिफेंड किया था वो है एक सौ छब्बीस के आसपास का। तो ओ कमेंट हमारे पास लगातार आ रहे हैं। इसी के साथ साथ चंद्रकांत मच्छी कह रहे हैं कि हे ब्रो, हे ब्रो। इसके साथ भूपट,
भूपत छाछरिया भी कह रहे हैं हाय हाय। लव कुमार का कहना है क्या हाल है सर, बढ़िया सर, आप कैसे हैं।
आइए आप आगे को आइए।
वी भी कह रहे हैं भाई आप पाकिस्तान से हो, नहीं भाई हम इंडिया से हैं। युवराज सिंह अड्डा कह रहे हैं कि अपडेट क्या है।
लेकिन यार दोनों दोनों पाकिस्तान वाले भी <coughs>
अपडेट ये है बारिश चल रही है, मैच अभी होना बाकी है क्योंकि टॉस इसलिए नहीं हुआ है बारिश की वजह से।
बारिश की वजह से नहीं हो पा रहा है टॉस। और देखिए पाकिस्तान वाले और इंडिया वाले इस टाइम पे एक ही फील कर रहे हैं, वो भी है ना फाइनल में जाकर हार गए, हम भी सेमीफाइनल में हार गए।
हाँ,
<laughs> और इसी के साथ साथ मंजीत कुमार कह रहे हैं टॉस कब होगा यार, बारिश के बाद होगा ज़रूर। और लव कुमार कह रहे हैं क्या हाल है सर, एकदम बढ़िया लव जी। ओए होए लव कुमार क्या बात है। इसी के साथ साथ वीबी कह रहे हैं,
फारूक शेख का कहना है, फारूक शेख क्या कह रहे हैं भाई आपका नाइस वॉइस है, सबको आप कह रहे हैं आप दोनों आज अच्छे रहे हैं, थैंक यू सो मच भाई।
युवराज सिंह युवराज सिंह आहाड़ा कह रहे हैं कि अपडेट क्या है। अपडेट भाई बारिश अभी हो रही है, टॉस नहीं हुआ है, ठीक है।
जी हम्म
इसके अलावा सबका बाप कह रहा है कि सबका बाप यार क्या यूज़र नेम रखा है भाई आपका ना, अच्छा ये आपने पढ़ दिया है।
हाँ हम्म
इसी के साथ आ, आ, अंकित गेमिंग कह रहे हैं कि हेलो हेलो जी की हाल चाल। अहमद कह रहे हैं कि हाय हाय आपको भी, क्या बात है। चंद, चंदन कुमार कह रहे हैं
भूपत छाछरिया जी कह रहे हैं हाय गुजरात से, बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया, हमें बहुत पसंद है गुजराती खाना। <laughs>
बस तुम दाल वगैरह में चीनी कम डाला करो। <laughs>
मोहम्मद रिजवान क्या हाल है भाई लोगों?
माफ कीजिएगा, थोड़ा सा पानी पी के आ रहा हूँ मैं ऐसे ही।
लव कुमार, पंजाब में भी पानी हो रहा है, कोई बात नहीं, आप पानी पी के आइए, बताएंगे आपको साथ ही साथ में।
<clears throat> एक मिनट में आए आ गए बस।
जी हाँ, आप आइए, तब तक हम आपके कमेंट्स यहाँ पढ़ते हैं। और अभी हमारे पास में आया है छार चवानी घोड़े से पे, ये क्या कुछ समझ ही नहीं आ रहा हमको। रमेश चौहान कह रहे हैं सर मैच कब होगा? सर अभी टॉस तो हो जाए तभी तो होगा मैच। छोटू कुमार कहना है love you brother, love you too brother. Ramesh Bind कह रहे हैं hi good morning Uttar Pradesh. जी हाँ, उत्तर प्रदेश को गुड मॉर्निंग। और चंदन कुमार कह रहे हैं चंदन चंद्रवंशी नाम लो भाई, चंदन चंद्रवंशी जी का नाम ले लिया है जी। रामवीर सिंह जी कह रहे हैं हेलो भाई, हेलो जी। साथ साथ हमारे पास फारूक शेख जी कह रहे हैं भाई बारिश हो रही है। हाँ जी बारिश हो रही है। रोहित कुमार कहना है टॉस कब होगा? टॉस अभी देखते हैं कब होगा, क्योंकि बारिश जब रुकेगी तभी टॉस हो पाएगा। हिटमैन कह रहे हैं मैच कब होगा ये तो बोलो भाई। मैच होगा भाई जब बारिश रुकेगी तभी तो मैच होगा, है कि नहीं भाई? अभी पीयूष जोशी कह रहे हैं हेलो हेलो पीयूष जी। आयुष राज टॉस कब होगा बारिश रुकने के बाद। सनी कुमार हेलो हेलो, रेन छूट गया। जी हाँ रेन छूट गया है। और अभी हमारे पास में कमेंट्स लगातार हमारे साथ आ रहे हैं, लोग हमारे साथ बराबर जुड़ रहे हैं। जी हाँ, रमेश पासवान कह रहे हैं नमस्ते सर, मैं दीपक कुमार सिवान जिला बिहार। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। इसके बाद में शानू हमारे साथ वापस आ ही चुके हैं और हाय हमको बार बार आ रहे हैं। संतोष कुमार हैं, ओवर कटेगा क्या? जी हाँ, हो सकता है कि बारिश की वजह से अभी जितनी बारिश हो रही जितना लेट होगा ओवर।
हाँ मैक्स टू मैक्स आधा घंटा और, वरना तो फिर कटेगा।
जी हाँ,
इससे ज़्यादा स्ट्रीमिंग मिलती नहीं है लोगों को, जो स्ट्रीमिंग वाले होते हैं, जो टाइमिंग होती है एक चैनल की, उसकी वजह से ये चीज़ें होती है।
हम्म
वहीं पर लगातार कमेंट आ रहे हैं, नमस्ते सर, मैं दीपक कुमार सिवान जिला बिहार से। ओके, रमेश जी हमारे साथ हैं। लव कुमार कह रहे हैं उनको खांसी हो गया है, अदरक वाली चाय पिलाओ। यार लेके आओ ना बना के कभी।
<laughs>
संतोष कुमार कह रहे हैं कि ओवर कहाँ चला गया मैसेज, ओवर कटेगा क्या? अच्छा ये आपने पढ़ दिया है।
हाँ जी,
रणवीर सिंह कह रहे हैं कौन जीतेगा भाई, ऊपर वाला जाने जीतेगा, बाकी तो जो फास्ट बैटिंग करेगा उसके ज़्यादा जीतने के चांसेस हैं।
यही बात है।
पेमा राम माली मली कह रहे हैं कि हे हाय। सुरेश कह रहे हैं हेलो हेलो जी। आयुष राज कह रहे हैं बोलो, मैं मैं क्यों बोलूँ तू बोल। <laughs> दुर्गेश कुमार कह रहे हैं मैच होगा या नहीं। इमरान कह रहे हैं कि बी एच भाई कह रहे होंगे भाई, अच्छा।
हाँ हाँ,
रामेश जी गुप्ता गुप्ता कह रहे हैं कि रेन बंद हो गया क्या सर? नहीं है जी, अभी तो नहीं हुआ है,
इसी के साथ भाई मैच हो गया नहीं होगा? जी हाँ, वो तो ऊपर वाला जाने होगा या नहीं होगा, क्योंकि बारिश बंद आप करा देंगे तो मैच भी स्टार्ट हो जाएगा, टॉस भी हो जाएगा।
बारिश बंद करा दो हो जाएगा।
और साथ ही साथ हमारे पास मुजिल जैन कह रहे हैं कि आज मैच नहीं होगा क्या, कैंसिल होगा सर? ये भी अभी कहना मुश्किल है कैंसिल होगा या नहीं होगा, क्योंकि
नहीं कैंसिल कैंसिल का तो यार देखो, अगर बारिश है ना एक घंटा, अगर एक घंटा हो गया तो समझो बस फिर तो कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, फिर हम दोनों बात ही करेंगे हम सब आपस में।
जी <laughs>
रोहित कुमार कह रहे हैं कि भाई एक बार ग्राउंड दिख दिख दो, देख दो, दिख दो। भाई ग्राउंड हमारे सामने खुला हुआ है, ग्राउंड देख के बता रहे हैं आपको।
देख दो।
मुजीज खान कह रहे हैं क्या आज मैं, अच्छा ये आपने पढ़ दिया है। नासिर कह रहे हैं हे मेरा नंबर नासिर, मैं जम्मू एंड कश्मीर से हूँ, टॉस कब होगा?
अदरक वाली चाय, अदरक वाली चाय आ गई है हिटमैन की तरफ से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तुम्हारा तो ना एक है ना, एक हाईएस्ट वो मार दो, क्या कहते हैं उसको
और ब्रजेश कुमार कह रहे हैं बारिश तेज़ हो रही है कि? हाँ जी तेज़ हो रही है, तभी तो टॉस नहीं हो रहा है। मुजिल खान कह रहे हैं मैच कैंसिल हो गया है सर? नहीं सर, अभी मैच कैंसिल नहीं हुआ है। और अगर प्रेडिक्शन की बात करें तो रियल टाइम विन परसेंटेज हमें जो दिख रही है वो दिख रही है सतासी प्रतिशत लोगों का कहना है आज पाकिस्तान वीमेंस जीतेंगी और तेरह परसेंट लोग वहीं आयरलैंड वीमेंस की तरफ आज हैं। देखते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा। पहले तो बारिश ही रुक जाए <laughs> उसके बाद ही होगा जो कुछ भी होना है। मैं बात करूंगा अभी कमेंट्स की तो रमेश बिंद जी कह रहे हैं सर जी मैच कब चालू होगा, जौनपुर खुवाड़ी गांव से हूं सर, आप मेरे गांव का नाम ले प्लीज़।
आप कहिए तो इंद्रदेव से। <laughs>
जी हाँ ले लिया हमने आपका गांव का नाम। और प्रेमनाथ Dream 11 में कप्तान आज किसको बनाएं? Dream 11 में कप्तान किसको बनाना चाहिए आपके हिसाब से? ये पूछ रहे हैं, कौन पूछ रहे हैं? जी हाँ प्रेम राम माली। <laughs>
एक मिनट रुकिए, आपका भी जब सवाल का आंसर देंगे यार। एक तो काशी भाई ख्याल रखो अपना, बहुत ज़्यादा दिक्कतें चल रही है।
अदरक वाली चाय हमें बार बार आ रही है यहाँ पर कमेंट्स में, बट सच में <laughs> जी हाँ आप अभी लिंक लेके आइए भाई।
मैं आ गया, हमारा रेडियो भी चल रहा है, एक लिंक लेके आ गया हम।
वैसे इनको क्या पता लिंक होता क्या है, लेकिन बात यह है लिंक वो होता है जो हम रेडियो पर बोलते हैं। जी हाँ, तो हमारी भाषा में उसको लिंक कहा जाता है। तो हसबू हसबू कह रहे हैं कि हेलो भाई, माइक स्टार्ट, माइक या मैच, मैच स्टार्ट होगा या नहीं? भाई मैच स्टार्ट होगा, लेकिन अभी पहले बारिश तो रुक जाए। इसी के साथ में ओ टैलेंट कह रहे हैं लव you भाई, लव you to भाई। इसी के साथ आरिफ फिशिंग कह रहे हैं वाया प्लेइंग इलेवन अनाउंस हुए क्या? अभी नहीं हुआ अनाउंस, अभी हो जाएंगे अनाउंस, वो भी आपको बता दिया जाएगा। सुमित राजपूत कह रहे हैं पाकिस्तान वीमेंस विन अगर मैच हुआ तो। जी हाँ, क्योंकि सतासी प्रतिशत लोग अभी भी यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान वीमेंस जीत सकती हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान यहाँ पर फाइनल तक जाने के बाद में आ रहा है तो कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि चांस ही नहीं बनते आयरलैंड के इस टाइम, तो इसीलिए फॉर्म में चल रही हैं चीज़ें। अभी टॉस कब होगा? टॉस बारिश रुकने के बाद में ही होगा। बार बार यही कह रहे हैं। जी हाँ, दयानंद थावरे कह रहे हैं मेरा नाम लो। जी हाँ ले लिया आपका नाम दयानंद थावरे जी, कैसे हैं आप? और अभी हमारे पास में किसका, मोहम्मद रज़ा का मैसेज आया, ये क्या कह रहे हैं कि मैं कर्नाटक से हूँ, कब होगा टॉस? जी हाँ आप कर्नाटक से हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन टॉस कब होगा ये तो बारिश रुकने के बाद ही हो पाएगा। साथ ही साथ बात करें, कमेंट्स हमको लगातार मिल रहे हैं, मैच कब शुरू होगा, कब शुरू होगा। जी हाँ मैच होगा शुरू, बिल्कुल होगा। बारिश अभी भी हो रही है। दीपक कुमार जी कह रहे हैं सर बारिश अभी भी हो रही है। जी हाँ बारिश अभी भी हो रही है और जैसे ही बारिश रुक जाएगी आपको फुल ऑन अपडेट मैच की मिलेगी और मैच में क्या होगा क्या नहीं होगा सब आपको बताएंगे, क्योंकि अभी बारिश हो रही है तो अभी इसीलिए कहना बहुत मुश्किल है कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। लेकिन आपके दिल में कोई बात है ना, बता सकते हैं। जी हाँ, जैसे अभी बता रहे हैं आप ऐसे ही बताते रहिए। सर जी हम यूपी वाली चाय लाए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सर। आप कहाँ से हैं? हम सर यहीं से हैं, मुजफ्फरनगर से। और सर जी हम यूपी वाले जी हैं, हम भी यूपी वाले ही हैं। राहुल बरदेव का कहना है हाय हाय राहुल। बार बार शर्मा जी कह रहे हैं मैच शुरू कब होगा? जी हाँ मैच शुरू हो जाएगा, पहले बारिश रुक जाए। फैज़ रब्बानी सर आप कहाँ से हैं? सर मैं मुजफ्फरनगर से हूँ। राकेश कुमार जी कह रहे हैं I love you, I love you too sir. Chetan Purohit कह रहे हैं सर मैं जालौर राजस्थान से हूँ, नाम तो लो यार। चेतन पुरोहित जी आपका नाम ले लिया है, जालौर राजस्थान को। जी हाँ बहुत बहुत नमस्कार। और साथ ही साथ बता दें आपको कहाँ कितना टाइम है मैच में। अभी देखिए कहना मुश्किल है क्योंकि बारिश हो रही है तो कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। अभी अभी सिर्फ आपके साथ हम जुड़े हुए हैं बराबर आपको चीज़ें बताने के लिए, जो कि अभी हमने आपको बताया भी कि क्या है ग्राउंड की स्ट्रैटेजी, क्या मैचेस यहाँ पे किस तरीके के हुए हैं। बात करेंगे राहुल कुमार झा की, तो सर ये पूछ रहे हैं कि टॉस कब होगा, तो बताएंगे सर आपको जैसे ही बारिश रुक जाएगी टॉस भी हो जाएगा। रेफ्लेक्स करें I am from Goa, okay boss, आएंगे कभी गोवा, मिलेंगे आपसे। मनीष कश्यप जी कह रहे हैं मैच कौन जीतेगा? जी हाँ ये तो आपका ही प्रेडिक्शन हम जानना चाहते हैं कि मैच कौन जीतेगा। हमारा प्रेडिक्शन कहता है कि 87% लोगों का कहना है कि आज का मैच पाकिस्तान वीमेंस जीत सकती है। वहीं पर 13% लोगों का कहना है कि आज मैच जीतेगा आयरलैंड वीमेंस। तो देखते हैं आज के मैच में क्या होगा क्या नहीं होगा। पहले तो ये बारिश ही रुक जाए फिलहाल। और Mohammad Naseeb Raja Dream 11 good morning, good morning sir. Rajan Mishra कह रहे हैं नाम तो लीजिए सर। जी हाँ राजन मिश्रा जी कैसे हैं आप? जाबिर सलमानी कह रहे हैं भाई मैं देवबंद से हूँ, बहुत बढ़िया, पास से ही हैं आप तो, देवबंद मुजफ्फरनगर के बहुत पास ही पड़ता है। प्रमोद शिरानी कह रहे हैं प्लेइंग 11 बताइए प्लीज़, बताएंगे सर आपको प्लेइंग 11 भी। फैज़ रब्बानी कह रहे हैं सर मैच तो कैंसिल नहीं होगा, कहना मुश्किल है अभी। अभी देखिए अगर ज़्यादा वक्त तक बारिश होती रही तो मैच कैंसिल हो भी सकता है, और अगर थोड़े वक्त तक हुई तो ओवर भी कम हो सकते हैं। जो भी होगा आपको बताएंगे ज़रूर। युवराज सिंह आहाड़ा कह रहे हैं आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022। जी हाँ वो तो आपको पता ही है कौन जीता है कौन नहीं जीता है। जिस तरीके की चीज़ें इंग्लैंड ने इस मैच में दिखाई है ना, ओहो हो, मतलब मज़ा ही आ गया। जी हाँ ब्रॉनी स्पोर्ट्स कह रहे हैं I am brother Pakistan, okay okay बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ब्रॉनी कैसे हैं आप? प्रेम राम माली कह रहे हैं जिस दिन मैच का परसेंट कम होता है वही जीता है मैच। जी हाँ बिल्कुल सही कहना है आपका, लेकिन फिर भी कहना इसीलिए मुश्किल है क्योंकि फॉर्म में चल रही है ना पाकिस्तान। तो देखते हैं भैया, जैसे मैंस जो थे वो गए थे इतना आगे फाइनल तक, देखते हैं विमेंस क्या करेंगे। राजन मिश्रा कह रहे हैं सर मैं इलाहाबाद से हूँ, बहुत बढ़िया सर। साहिल कुमार ऑफिशियल आज बॉलर सेकंड फेज़ ही जीतेगी। जी हाँ हो सकता है बिल्कुल सेकंड फेज़ ही जीते, आपके मुंह में घी शक्कर। इसके बाद में नगेशिया व्लॉग ईरान विन करेगा आज। जी हाँ देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। अभी तो मैच स्टार्ट हो जाए कहना मुश्किल है क्योंकि अभी तो बारिश हो रही है तो <laughs> टॉस ही नहीं हुआ है अभी तो, तो कुछ भी कहना मुश्किल है। रमेश बिन जी कह रहे हैं सर जी आप मेरे फ्रेंड चंदन का नाम लो, चा चनभन छनभन छनभन का नाम लो। जी हाँ छान भान छनभन जो भी हैं आप, बहुत बढ़िया लगा आपसे बात करके। क्या है गेट एंड बोल सर टॉस कब होगा प्लीज़ बताओ। सर टॉस बारिश रुकने के बाद होगा, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि अभी बारिश हो रही है यहाँ पर, और जब तक बारिश नहीं रुकेगी तब तक टॉस का कहना बहुत ही मुश्किल है। फ़िलहाल हम बात करेंगे जी हाँ किसकी, भीम यादव की मैं बात करूँ तो क्या ऊपर कटेंगे, नहीं समझ में आता। कशिश राज कह रहे हैं टॉस कब होगा? जी हाँ कशिश जी बताएंगे, जब बारिश रुक जाएगी टॉस भी हो जाएगा। उदय राज पटेल कह रहे हैं भाई टॉस कब होगा? भैया बताया ना, अभी वाकई में बारिश हो रही है। और प्रेम राम कह रहे हैं जिस दिन इंडिया और इंग्लैंड का मैच हुआ था उस दिन 92% इंडिया का था और 8% इंग्लैंड का, तो भी इंग्लैंड ने जीत लिया मैच। जी हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखिए क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, हार जीत चलती रहती है, तो कहना कुछ भी नहीं मुश्किल है। ऐसा भी हो सकता है आयरलैंड जीते, ऐसा भी हो सकता है पाकिस्तान जीते। जी हाँ हम तो दोनों की तरफ है, क्योंकि हम तो दोनों की अपडेट्स आपको बराबर बताएंगे। बात करेंगे ग्रेट इंडियन की, तो आयरलैंड टॉस जीत गया बैट फर्स्ट। जी हाँ अच्छा टॉस जीत भी गया आयरलैंड, ओके। आपको कब पता चला? हमको तो पता ही नहीं चला कि टॉस जीत गया आयरलैंड। चलिए कोई बात नहीं, देख लेते हैं हम भी अपने पास में। एक सेकेंड दीजिए मुझे। अभी आयरलैंड टॉस नहीं जीता है सर, आपको थोड़ी गलतफहमी हुई है, क्योंकि मैं यहाँ पर बराबर देख रहा हूँ, तो आयरलैंड अभी टॉस नहीं जीता है, अभी मैच शुरू होने में टाइम है, तो अभी कहना कुछ भी मुश्किल है। साथ ही साथ हमारे साथ अभी थोड़ी ही देर में शानू भी आ रहे हैं, तो देखते हैं कि क्या होता है आज के मैच में। और इसी के साथ मैं बता दूं आपको शानू भी हमारे साथ आ गए हैं, और मैं चाहूँगा कि शानू अपनी हॉट सीट पर आप विराजमान हो जाइए। अच्छा एक मिनट में आ रहे हैं, ठीक है कोई बात नहीं, हम आपके कमेंट्स इतने पढ़ लेते हैं। नामदेव कह रहे हैं कि आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? सर हम तो दोनों को सपोर्ट करते हैं जी, हमारी तरफ से तो कोई भी जीत जाए, हम तो फुल एनर्जी के साथ आपको पूरी अपडेट्स बताएंगे। सूरज बिष्ट जी कह रहे हैं बारिश रुकी क्या? नहीं सर अभी बारिश नहीं रुकी है, टॉस नहीं हुआ है। बात करेंगे धर्मवीर सिंह की, आपकी आवाज़ सलमान खान जैसी है भाई। अरे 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 भाई क्या कह दिया आपने। हिटमैन कह रहे हैं टॉस कब होगा भैया? टॉस भी भैया हो जाएगा, जब हो जाएगा आपको बता दिया जाएगा। सूरज बिष्ट जी कह रहे हैं बीबीएल वीमेंस में भी रेन होने के चांसेस हैं, कहना मुश्किल है अभी कुछ भी, क्योंकि जैसे यहाँ पे बारिश हो रही तो हो सकता है वहाँ पे भी बारिश हो रही हो। तो मोहम्मद नसीम कह रहे हैं कि बरसा कब तक रह रहा है? देखिए ये तो ऊपर वाला ही जानता है कि बरसा कब तक रह रहा है, अभी तो हम कुछ भी नहीं। हाँ जी हाँ बता दें आपको, गंगा बहता है ना, क्योंकि उस उस जगह पर जहाँ से ये हैं, तो इसीलिए हिटमैन जी कह रहे हैं सर जी गंगा ही गाना ही सुना दीजिए। जी हाँ गाने भी सुनाएंगे आपको, बिल्कुल सुनाएंगे। आप RADIO SD 90.8 FM की ऐप को डाउनलोड कीजिए और लाइव स्ट्रीम पे हमारे गाने भी आप एंजॉय कर सकते हैं, शोज़ भी एंजॉय कर सकते हैं। जी हाँ 24/7 हमारा रेडियो भी चलता है। बता दूँ आपको अजय सिंह जी की, अजय दारला जी कह रहे हैं। जी हाँ अजय दारला जी कैसे हैं आप? हेमंत शर्मा सर ग्राउंड का लाइव वीडियो दिखा सकते हो क्या? सर ग्राउंड का लाइव वीडियो तो नहीं दिखा सकते हम आपको, लेकिन हाँ फुल ऑन आपको विजुअलाइज ज़रूर करा सकते हैं, चीज़ें ज़रूर बता सकते हैं आपको कि क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, कहाँ पर है कि नहीं। फ़िलहाल वक्त है अभी, क्योंकि जिस तरीके से चल रही है चीज़ें उस तरीके से कहना बहुत ही मुश्किल है कि अभी मैच में क्या होगा क्या नहीं होगा, ये तो ऊपर वाला ही जाने, क्योंकि बारिश जिस तरीके से हो रही है ना उस तरीके से कहना कुछ भी मुश्किल है। ऐसा भी हो सकता है कि भाई ये मैच आज का जो है दिक्कत में आ जाए, है कि नहीं, क्योंकि जिस तरीके से चल रहा है ना, अभी भी बारिश हो रही है, अभी भी कुछ भी नहीं हुआ है, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है भैया। अभी तो खैर बारिश चल रही है, टॉस हुआ नहीं है। और आपके कमेंट्स हम साथ साथ बता दें कि फैंटेसी क्रिकेट कह रहे हैं कि सर प्लीज़ न्यू टॉस, नहीं अभी टॉस नहीं हुआ है सर, इंदिरा प्ले होगा। जी हाँ, कहना मुश्किल है। हरनीश कुमार हाय हाय हरनीश, कैसे हैं आप? आ, इसके बाद में कौन कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, हाय हाय हमको बार बार आ रही हैं। जी हाँ, आपको भी हाय हेलो। वरुण कुमार कह रहे हैं बारिश हो रही है। हाँ जी बारिश हो रही है। और ब्रॉनी ब्रॉनी सर आयरलैंड टॉस जीत गया है, लाइव में देखें। ओके, मैं लाइव में देख के बता रहा हूँ सर, आयरलैंड टॉस कब जीता है मुझे तो पता नहीं चला, मैं एक बार देख लेता हूँ फिर से। आयरलैंड टॉस अभी नहीं जीता है। जी हाँ, साथ ही साथ बात करेंगे खिलाड़ियों की, तो खिलाड़ी बहुत कड़े कड़े खेल रहे हैं। Bismah Maroof खेल रही हैं पाकिस्तान वीमेंस की तरफ से, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। देखते हैं आज के मैच में ये क्या कमाल धमाल करेंगी, क्योंकि खिलाड़ी बड़ी ही एक्सपीरियंस्ड है, कहना कुछ भी मुश्किल है क्योंकि चीज़ें ऐसी चल रही हैं बारिश की वजह से। अभी बात करेंगे जी हाँ किसकी, पाकिस्तान वीमेंस की मैं बात कर रहे हैं, और बात करेंगे किसकी, Aiman Anwer की। ये भी इकतीस वर्षीय हैं, right arm fast medium bowler हैं, तो आज के डेट में ये भी बहुत कुछ अच्छा कर सकती है। आपको क्या लगता है ये क्या कर सकती हैं आज के मैच में, बता सकते हैं जी हाँ, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमको बता दीजिएगा। इसके बाद में बात करूंगा Aliya Riaz की, तो Aliya Riaz तीस वर्षीय ऑलराउंडर पाकिस्तान की, ये भी बहुत तगड़ी ऑलराउंडर है। देखते हैं क्या होता है आज के मैच में। बात करेंगे साथ ही साथ किसकी, आ, मैं बात करूंगा अगली खिलाड़ी की, तो अगली खिलाड़ी हैं Ayesha Naseem. Ayesha Naseem अठारह वर्षीय बड़ी ही यंग और एनर्जेटिक प्लेयर हैं पाकिस्तान वीमेंस की, और राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं। देखते हैं आज के मैच में ये क्या कमाल धमाल दिखाएंगी। अगर इनके करियर की बात की जाए तो भैया तीन मैच ही खेले हैं इन्होंने, तीन इनिंग खेली हैं जिसमें तिरासी रन इन्होंने लगाए हैं और पंद्रह का इनका हाई स्कोर रहा है। देखते हैं क्या करती हैं ये आज के मैच में, कहना कुछ भी मुश्किल है। नए नए खिलाड़ी जितने आ रहे हैं टीम में ये बहुत कुछ अच्छा कर भी जाते हैं, और जैसे हमारे इंडिया में है कि नए नए खिलाड़ियों ने मतलब मज़े ही लगा रखे हैं कि नहीं। इसके बाद बात करेंगे अगली खिलाड़ी की, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करती हैं। मैं बात कर रहा हूँ जी हाँ Fatima Sana की। ये भी बहुत अच्छी प्लेयर है पाकिस्तान वीमेंस की। देखते हैं आज के मैच में क्या होता है क्या नहीं होता है। बार बार हमको कह रहे हैं आयरलैंड टॉस जीत गया है और जी हाँ बैटिंग ली है पहले आयरलैंड ने, लेकिन हमको यहाँ पर लाइव की अगर मैं बात करूँ तो शानू भी हमारे साथ अभी वापस आ ही रहे हैं और फिर से मुझसे एक मिनट मांग रहे हैं। कोई बात नहीं, एक मिनट इनको बिल्कुल मिलेगी। बात करेंगे अभी जी हाँ इन्फो की, तो इन्फो में बता दूँ आपको पाकिस्तान की बात चल रही है और बात चल रही है किसकी, Javeria Khan की। जी हाँ, चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन है। देखते हैं क्या कमाल धमाल करती हैं आज के मैच में। साथ ही साथ बात करेंगे जी हाँ आयरलैंड की, तो आयरलैंड की मैं बात कर रहा हूँ सोफी मैकमोहन की, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। देखते हैं आज के मैच में ये क्या करती हैं, क्योंकि नौ मैच खेले हैं इन्होंने, इक्यानवे रन लगाए हैं, छः बार इन्हें खेलने का मौका मिला है, हाई स्कोर रहा है इनका बयालीस का। तो आज के मैच में देखते हैं ये क्या करती हैं क्या नहीं करती हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे अगर अगली खिलाड़ी की, जी हाँ किसकी, अगर कमेंट्स की बात करूँ तो कमेंट्स भी हमारे पास लगातार आ रहे हैं। बरसात रुकी कि नहीं भैया? बरसात अभी नहीं रुकी। शानू भी हमारे साथ अभी जुड़ चुके हैं वापस। शानू, मैं मुझे बड़ी प्यास लगी है, मैं चाहूँगा एक बार मैं पानी पी के आऊँ हल्का सा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, प्यास बुझा के ही।
जी हाँ।
<laughs> इसी के साथ साथ बात की जाए तो रोहित कुमार, रोहित वर्मा कह रहे हैं कि बरसात रुकी कि नहीं? हैं, नहीं रुकी, बरसात तो नहीं रुकी। अब गाना भी याद आ रहा है, बरसात के मौसम में, वो वाला गाना तो सुना ही होगा आप सबने, कहीं से भी हो आप, सुना तो होगा ही हैं। इसी के साथ साथ अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि उनके सर क्या था, आ, कल पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल मैच आ जाता, लेकिन पाकिस्तान तुम जीतो या हारो, हमें तुमसे प्यार है, I love you Imran Khan, Pakistan जिंदाबाद। ओके, ये कह रहे हैं ब्रोनी स्पोर्ट्स कह रहे थे ये बात। और शौकित चौधरी कह रहे हैं मौसम साफ है। जी बिल्कुल, मौसम अगर साफ़ होगा तो शुरू भी जल्दी हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ बात की जाए तो आपको बता दूं कि मोहम्मद इमरान कह रहे हैं अपडेटेड इन्फॉर्मेशन दे दो सर, लव फ्रॉम कश्मीर। अरे यार कश्मीर से हो, अपडेटेड तो यही है, अभी बारिश आ, जो है वो थोड़ी हल्की हो चुकी है, लेकिन मैच अभी शुरू, ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन आई नहीं है कि शुरू होगा या नहीं होगा, क्योंकि अभी तक सभी बैठे हुए हैं, सभी इंतज़ार कर रहे हैं कि मैच शुरू होगा या नहीं होगा। गोस्वामी अमित कह रहे हैं आ, मैच जोग जोगा होगा, मैच होगा। अच्छा आप बता रहे हैं। राजेश प्रसा प्रस्ते पारस्ते कह रहे हैं हेलो हाय, क्या हाल है आपके। गोस्वामी अमित कह रहे हैं, आ गई आप।
जी।
गोस्वामी अमित कह रहे हैं कहाँ गए, हे होगा, बिल्कुल हो सकता है। मुश्ताक अहमद कह रहे हैं ए एस, ये समझ में नहीं आया, फिर से बोल लीजिए। मनोज कुमार कह रहे हैं सर मेरी शादी करा दो अफसाना से। अच्छा कर लो यार प्रपोज वगैरह करो, स्टेडियम में स्टूडियो में जाके बहुत कुछ चल रहा है।
अच्छा, आप पंडित बन गए क्या?
शौकित चौधरी कह रहे हैं भाई जम्मू कश्मीर से, ओए मेरी जान शौकित भाई क्या हाल है, बहुत बढ़िया। कश्मीर का क्या हाल है, मौसम मौसम कैसा हो रहा है बताओ एक बार। ध्यानंदा कह रहे हैं आ, पाकिस्तान से हो क्या सर आप? नहीं जी पाकिस्तान से नहीं, हम इंडिया से ही हैं। राजेश कह रहे हैं कि हाय हाय क्या हाल है। रोहित वर्मा कह रहे हैं मैच आ, सर मैच होने के चांस है कि नहीं? सर अभी अभी तो चांसेस पूरे हैं। शौकित कह रहे हैं बहुत से आ, समझा नहीं। इसी के साथ साथ आनंद कह रहे हैं अरे यार आराम से कमेंट करो, सबके पढ़ेंगे कमेंट फिर भी, ठीक है।
किस हाँ, किस कंट्री से?
गोस्वामी अमित कह रहे हैं, इसके साथ साथ आ, दया आनंद कह रहे हैं कि किस कंट्री से हो आ, क्या? मैं इंडिया से हूँ भाई। मुश्ताक अहमद कह रहे हैं, पता नहीं क्या कह रहे हैं, इन्होंने तो एक स्टिकर भेजा है, हाई भेजा है, ये स्टॉप भेजा है।
हाय। वो हाय है।
राजेश कह रहे हैं हे क्या हाल है राजेश जी।
तो आपकी आवाज़ अच्छी नहीं लग रही उन्हें?
कुंदल कह रहे हैं रे टॉस का क्या होगा?
बहुत अच्छी लग रही है।
टॉस यार होगा अभी जल्दी है ना, उम्मीद तो है क्योंकि मौसम तो थोड़ा सही सा दिखाई दे रहा है। इसी के साथ साथ मुदित गुप्ता कह रहे हैं यार ये नहीं समझ में आया मेरे, ठीक है। गिरिधर, गिरिधर कह रहे हैं आ, कद होगा, होगा जल्द होगा भाई, थोड़ा आराम तो कर लो यार। अनमोल कह रहे हैं कि आप कहाँ से हैं? मैं यूपी से हूँ, मुजफ्
मुजफ्फरनगर से है,
मुजफ्फरनगर से हैं, इंडिया से। और आ,
वैसे धरती से भी है।
अनमोल कह रहे हैं, अनमोल सत्ताईस सौ पाँच कह रहे हैं कि आप कहाँ से हैं, ये आपको बता दिया मैंने। पेमा राम मली कह रहे हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ टीम इंडिया खेलने गई है, इसमें कप्तान किसको बनाया है? हार्दिक पांड्या है। बता रहे हैं, पूछ रहे हैं एक बार तो ये बताइए आप। इसी के साथ देसी बॉय कह रहे हैं हाय हाय देसी जी, मतलब देसी बॉय जी, यार यूनिक नाम रखते हो एकदम तुम्हें।
हाय,
इसके साथ साथ शंकर कुमार कह रहे हैं कि हाय, क्या हाल है, हाय। मैम का परिचय, मैम रिया है और यहाँ पर हमारे यहाँ पर आरजे हैं, इनका शो भी आता है हमारे RADIO SD 90.8 FM पर। इसी के साथ साथ वीके भैया कह रहे हैं कौन मैच जीत सकता है, जो फर्स्ट बैटिंग करेगा उसके चांसेस ज़्यादा हैं जी वीके जी। गोला विष्णु कह रहे हैं कि हे भाई हेलो। एमओ अनवर कह रहे हैं कि हे सर कैसे हो आप, हमारा सिस्टम मत बंद कर देना भाई साहब। और आपने कर दिया एक काम, हमारा कैमरा वापस से सही कर दो आप वहाँ देख के। आपने हमारी जो मुंडी है कैमरे के नीचे की है, ये आपने गलत किया हमारे साथ।
बहुत गलत। इसका परमिश
उत्पादी हम, हमारे यहाँ पर कुछ दंगाई लोग आए थे <laughs> जिन्होंने ये काम कर दिया। और विपिन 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 कह रहे हैं बेकरार दिनों का धड़कन बढ़ा रही है ये मैच।
पनिशमेंट मिलेगा आपको इसका।
हाँ, बेकरार दिलों की धड़कन बढ़ा रही है। <laughs> अच्छा <coughs> माफ़ कीजिएगा, तबीयत थोड़ी ख़राब है।
होगा टॉस हो।
क्रिकेट न्यूज़ कहाँ गया भाई? कमेंट हमारे तो कमेंट ही भागते जा रहे हैं यार। आराम से आराम से आराम से करते रहिए, सबके कमेंट पढ़ेंगे। एक कमेंट से मिस हो गया, पता नहीं कहाँ गया वो, कोई बात नहीं। आ, सुमन कुमार कह रहे हैं, सुमन कुमार कह रहे हैं कुदरत का निज़ाम काम करेगा। अच्छा, और राम जी गुप्ता कह रहे हैं कि रेन का कुछ बताइयो। रेन का तो भाई यही है कि रेनी हो रही है फ़िलहाल तो, रेनी रेनी डे है, थोड़ा थोड़ा सा बना लो। और इसी के साथ भागेश्वर धाम महाराज जी कह रहे हैं हाय हाय बागेश्वर जी। राजेश या बागेश्वर, अच्छा समझ गया समझ गया, ठीक है ठीक है ठीक है।
हाय
हाँ,
इसी के साथ तो रोशन कुमार कह रहे हैं बिहार आना है सर।
शैतान है हम बीच में।
आयरलैंड आयरलैंड ए आर तो वही हो गया ना, I R. चलिए जो भी कह रहे हैं एक बार फिर से बोलिएगा। अर्जन अर्जन शर्मा कह रहे हैं कैप्टन कैसे बनाए आज, कैप्टन किसे बनाए या कैसे बनाए, एक बार ये भी बताइए। बागेश्वर जी कह रहे हैं हे फिर से है आपको। धन धन यादव कह रहे हैं लव you, मैं आप बहुत क्यूट हो। Ma'am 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 लिखा मैं है, मैं अबे अपने आप को कह रहे हो या फिर इनको कह रहे हो?
thank you thank you. मैं नहीं, मेरे को बोल रहे हैं वो।
ठीक है। साहिल चौधरी कहाँ गए साहिल चौधरी? आ,
क्या अपडेट है?
इसी के साथ साथ और आगे बढ़ते हैं। राजेश जी कह रहे हैं मैच कब आ, कम ओवर का होगा जी, उम्मीद तो अब अब तो यही सोच रहे हैं, हमें भी ऐसा ही लग रहा है। आ, इसी के साथ प्लेटिनम आइज कह रहे हैं भैया Ireland won the toss and decided to. अच्छा
अजय अजय सिंह बोल रहे हैं राम राम सर और मैडम जी को राम राम जी।
भाई साहब आपका कौन सी कहाँ देख रहे हो आप ऐसा इतनी जल्दी जल्दी आपको अपडेट मिल रही है, हमें भी बताइए यार, हमारे पास अभी कोई अपडेट ऐसी नहीं है। भाई अदरक वाली चाय क्यों नहीं ली यार, तुम लेके नहीं आए, हिटमैन कह रहे हैं। बिल्कुल आप लेके आओ, हम ज़रूर पियेंगे। इसी के साथ साथ लवकुश लवकश लवकेश लवकेश चौहान कह रहे हैं कि जीएल टीम बताओ सर जी। मोहम्मद आसिफ कह रहे हैं टॉस का होगा, टॉस का होगा, टॉस का होगा, बिल्कुल टॉस का तो कुछ ना कुछ होगा ही। इसी के साथ साथ अजय सिंह कह रहे हैं राम राम जी, राम राम जी, आपको भी राम राम। फिटनेस आकाश कह रहे हैं कि I love you भाई, जीएल कैप्टन किसको रख सक रखे प्लीज़ बताइए। अभी बिल्कुल मैं आपको अपडेट दे देता हूँ। देखो कैप्टन के हिसाब से देखा जाए जिसकी अच्छी परफॉर्मेंस इस टाइम पे चल रही है, आप Javeria Khan को बना सकते हैं कैप्टन। और वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए तो मैं दूसरी टीम से बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आप बहुत तसल्ली से यहाँ पे एमी को बना सकते हैं, Amy Hunter को, सत्रह साल के खिलाड़ी हैं और एक नया चांस है, तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। चेतन कह रहे हैं आ, सर अपुन जोलोर राजस्थान से हूँ, नेम तो लो यार। चेतन पुरोहित, पुरोहित, चेतन पुरोहित। कन्हा साहू कह रहे हैं रिप्लाई दीज, दी, दीजिए भाई। बिल्कुल भाई साहू जी आपको रिप्लाई आ गया है। लड़की खूबसूरत है नवाब शेख कह रहे हैं। और बेनुधर बेनुधर भाव, ये रात की जो डोज मिली है मैं उसका थोड़ा सा फल दिखाई दे रहा है। <laughs> सर कह रहे हैं एनर्जी है। <laughs> इसी के साथ लड़की, अच्छा ये तो पढ़ दिया आपका। टीम इंडिया के बारे में आपका क्या कहना है, राहुल रोहित को घर भेजे? भाई मैं तो ये कहूँगा घर भेजो ना भेजो, बस इतना पता है मुझे, मेंटोर वगैरह बना के रख लो। लेकिन आप है ना नया जो इस टाइम पर नए लोग जो आ रहे हैं ना, नया टैलेंट आ रहा है भाई, उसको थोड़ा सा इस टाइम पर देना ज़रूरी है, उनको चांस दो। उम्मीद मुझे उन्हीं से है अब जो भी है। इसी के साथ साथ लवकेश कह रहे हैं जीएल टीम, माफ़ कीजिएगा आराम से कीजिए थोड़ा सा कमेंट। फाइव जी गेमिंग कह रहे हैं राम, बिल्कुल जी राम राम। बेनुधर ब्लू कह रहे हैं एस कर रहे हो, एस कर रहे हो कह रहे हो क्या ये ऐसे?
गर्मी लग रही है, एसी ऑन कर लो यार तुम, एसी ऑन करना जल्दी से, जल्दी से करो।
नहीं नहीं नहीं।
ये बहुत ज़्यादा धूप अब हमारे ऊपर है ना, सूरज पूरे है ना, सूरज 2000 वॉट का जो सूरज पड़ रहा है इसको कम करें। राकेश कुमार कह रहे हैं सर मैम से एक गाना गवा दो। मैम गाना नहीं गाती, मैम बोलती हैं, आरजे हैं। हितेश कह रहे हैं कि सर टॉर्च कितने बजे होगा? टॉर्च नहीं होता भाई, टॉस होता है, टॉस, ठीक है भाई। देखो आपको बता दूँ टॉस का टाइम तो निकल चुका है, बारिश की वजह से रुका हुआ था, अब टॉस कभी भी हो सकता है, ठीक है। हितेश यहाँ पर कह रहे हैं पानी आ रहा है, थोड़ा सा एसी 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 दिखवा लो, हमका गर्मी लग रही है। बुलाया क्या उसको? चलिए बुलाया है एसी वाले को भी, हमारी हालत जल्दी सही हो जाएगी।
हाँ हाँ।
इसी के साथ साथ बारिश बंद हुआ नहीं, बारिश हल्की हो गई है, बंद तो नहीं हुई है। मोहित कुमार कह रहे हैं मैम सुंदर है। मैम तो नाम लो ना इनके बेचारे जो इतने प्यार से आपको कह रहे हैं।
Thank you so much Mohit Kumar.
एक मिनट आप कमेंट पढ़ो, मैं एक मिनट आ गया,
<clears throat> Mohit Kumar, अच्छा।
कमेंट पढ़ते रहो।
और राकेश कुमार क्या है उधर पूछा दिया आपने। अच्छा अच्छा। हाँ, Ayush Raj ma'am you are married. बारिश रुकी नहीं। वहाँ ने कहा है सुपर से भी ऊपर है। ओहो। अजय सिंह ने बोला है आप लोग की हो। Crazy I love you ma'am. Oh <laughs> I love you too so much. कोई नाम ही है। अजय सिंह मैम जी आपका नाम, अजय सिंह ने बोला मैम जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम है रिया, और आपका? <laughs> और राकेश कुमार मैम आप कहाँ से हो? मैं मुजफ्फरनगर से ही हूँ। हर्षल गोयल सर मैम का नाम क्या है? मेरा नाम प्रिया है, रिया। मैम मेरी शादी।
हाँ जी, और बिल्कुल अब फिर से आगे बढ़ते हैं। अभी की अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि यहाँ पर हमारे पास लगा तो कमेंट आ रहे हैं भाई, थोड़ा सा आराम से करो। ध्रुव जी कह रहे हैं इतनी भी सुंदर नहीं हो, एवरेज हो, सब बेटर लग रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल सर, सांप सांप बेटर लग रहे हैं, सांप बोल रहे हो तुम्हें। इसी के साथ साथ बहुत अफसोस है पाकिस्तान हार गया। अरे यार कोई बात नहीं, इंडिया भी तो हार रहा है यार, दोनों का ही अफसोस हो रहा है हमें तो।
भाई छोड़ो छोड़ो छोड़ो।
अच्छा पाकिस्तान जीत भी जाता हमें खुशी होती, दोनों ही हार गए, दोनों की एक ही सिचुएशन है। अकबर शेख कह रहे हैं कि बहुत अच्छा, ठीक है ये आपको बोल दिया है।
इसी के साथ साथ और भी आगे हम बढ़ते हैं। मनोज कुमार कह रहे हैं राम मेरी शादी करा दो मैम, अब मेरी शादी करा दो फटाफट।
किससे कराऊं?
Fatima Sana से, जी हाँ Fatima Sana की अगर बात की जाए तो आप उनको प्रपोज करो, ज़रूर होगी आपकी शादी।
ओ
<laughs> इसी के साथ साथ अगर बात की जाए तो लगातार हमारे पास कमेंट आ ही रहे हैं, 500 लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन शिकायत आपसे एक कि आप वीडियो लाइक नहीं कर रहे हो। जितने भी लोग हैं वीडियो ज़रूर लाइक करो यार, अभी पहले है ना वीडियो ही लाइक करो, उसके बाद आगे की हम बात करेंगे।
लाइक
जल्दी से जल्दी से, अभी 128 लाइक है मेरे पास, 200 लाइक कर दो, 500 लोग देख रहे हैं इस टाइम पर, 200 लाइक पूरे कर दो फटाफट जल्दी से।
लाइक तो बनता है। Happy children's day, love you too.
इंतज़ार कर रहा हूँ। Love you ma'am, ma'am को लव you बोलना बेटा, लव you to जब मिलेगा जब तुम क्या नाम है लाइक कर दोगे।
Like करोगे?
लाइक कर दो। 32 हो गए, 132 हो गए, 200 करवा दो जल्दी से जल्दी से। 500 वैसे तो मुझे 500 कहना चाहिए, 143 हो गए, लाइक कर दो फटाफट।
लाइक लाइक
वीडियो पे लाइक चाहिए, लाइक मैम बोलो। एक सौ अट्ठावन हो गए, एक सौ अट्ठावन हो गए, जल्दी से 200 लाइक, और एक सौ पैंसठ हो गए लाइक, 511 लोग देख रहे हैं इस टाइम पर, जल्दी से जल्दी जल्दी।
हाँ जी लाइक चाहिए, लाइक लाइक चाहिए।
एक सौ अट्ठा अड़सठ हो गए इस टाइम पे, जल्दी से 200 पूरे करा दो। एक सौ छिहत्तर हो गए, जल्दी जल्दी 200।
सत्तर हो गए। लाइक
सर प्लीज़ मेरा कमेंट पढ़ो, ए सी ए सी ई धर्म कह रहे हैं कि प्लीज़ मेरा कमेंट पढ़ो। बिल्कुल बिल्कुल, और एक सौ इक्यानवे हो गए, जल्दी से 200 लाइक करा दो पूरे पूरे फटाफट।
वन नाइन्टी वन जल्दी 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 जल्दी।
एक सौ निन्यानवे हो गए वहीं पर, जल्दी से करा दो जल्दी से।
निन्यानवे। एक लाइक, एक लाइक, एक लाइक।
दो सौ, दो सौ होने वाले हैं, दो सौ बारह हो गए, अब तो 500 पे रुकूंगा मैं, 500 ही कराओ अब तो, 500 लाइक चाहिए वीडियो पे, बोलो जब भी मिलेगा लव you to.
दो सौ बारह। चलो हाँ लाइक।
वहीं पर आयुष राज कह रहे हैं हस्बैंड वाइफ हो गया, नहीं नहीं जी, दोस्त है दोस्त है, ये हमारे कलीग हैं, एक दूसरे के कलीग हैं, गलीग गलीग हैं।
नहीं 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 मुझे नहीं चाहिए।
वहीं पर अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि कमेंट हमारे पास लगातार आ रहे हैं, 300 लाइक करा दो जल्दी, ए दो सौ तिरसठ हो गए, 300 लाइक करा दो जल्दी, बोली लग रही है, बोली जल्दी लगाओ।
जल्दी जल्दी
मेरा मेरा नाम लो तो भाई छोटे लाल, छोटे लाल सिंह आपका नाम ले दिया, आप लाइक मारो जल्दी से, 300 लाइक कराओ जल्दी, 300 लाइक जल्दी फटाफट।
लाइक दो, नाम बोल, लाइक करो।
500, 550 लोग देख रहे हैं, 300 लाइक करा दो। आज ऐसा लग रहा है जैसे टीवी में नहीं आता था वो फोन बेचने के लिए, अरे भाई बस बिक गया बिक गया, लास्ट ही बचा, लास्ट ही बचा, जल्दी से कर दो।
हाँ वही।
इसी के साथ साथ छोटी सी अपडेट आपको मैं आ, देना चाहूँगा कि इस टाइम पर अगर बात की जाए तो टॉस का यहाँ पर बारिश थोड़ा सा रुकती हुई नजर आई है, हल्का मौसम हो चुका है और शायद यहाँ पर या तो मैच ये अब होगा तो या, या तो या तो मैच कैंसिल हो जाएगा या फिर मैच ये अब होना ही है, टॉस हो जाएगा, ठीक है।
हम्म या टॉस हो गया।
इसी के साथ साथ बात की जाए 278 लाइक हो गए हैं, 300 लाइक पूरे कर दो यार जल्दी से, 300 लाइक पूरे कर दो और कमेंट करते रहो। मैम I love you बोल दो, अभी नहीं बोलेंगे, 300 पे कहा था तुम्हें, 200 कहा था, अभी बोलेंगे बस 200 पे, 300 पे बोल देंगे यार, पक्का बोल देंगे।
हाँ हाँ तीन सौ पे।
मैम जो कहेंगी वो करेंगी, तुम बोल, बोल।
वो आप लाइक दो।
<laughs> देखा मैम खुद कह रही है कि लाइक दो, जैसे वो है ना, मुझे लाइक दो, मुझे लाइक दो, मुझे लाइक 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 दो।
लाइक दो।
512 लोग देख रहे हैं, लव you रिया। बिल्कुल अभी टू भी मिलेगा, 300 लाइक पूरे करा तो दो लाइक, दो लाइक रह गए। जल्दी जल्दी जितने भी लोग हमें देख रहे हैं सबका धन्यवाद कि आप इतना प्यार दे रहे हैं। इसी के साथ साथ आपको बता दूं कि आज टीम में आपके लिए हमने बताया है कि कौन कौन रहने वाला है। मुनीबा जो यहाँ पर, Muneeba Ali हैं जो विकेट कीपर हैं, वहीं पर अगर बात की जाए तो कैप्टन हैं Bismah Maroof, और इसी के साथ साथ आयरलैंड की अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि यहाँ पर कैप्टन लोरा आपको दिखाई देंगी। इसी के साथ साथ विकेट कीपर मैरी है यहाँ पर, तो आपको अपडेट भी मिलती रहेगी। 300 लाइक हो गए भाई, लव you to तो बनता है अब।
ये देखो <clears throat> चौहान यादव क्या कह रहा है, आप दोनों शादी कर लो।
नहीं नहीं जी, आपसे कराएंगे हम, आपको भी तो चाहिए आप दोनों।
<laughs>
अच्छा ये हो गया, बहुत हमारे पास कमेंट आ रहे हैं लगातार। मैम आई लव यू बोल दो, आई लव यू बोल दो भाई। अब तो
नो फिफ्टी वो पाँच सौ पे।
पाँच, भाई ये लड़की है, ध्यान रखना। अब 500 लाइक ही पूरे करो, ये अब 500 पे बोलना पड़ेगा, फिर 500 पे बोलना पड़ेगा।
या पक्का।
500 लाइक, 325 लाइक हो गए हैं, 500 कर दो, ज़रूर बोलेंगे। भाई मेरा भी नाम लो भाई तो अमृत हो जाएगा। तो रो, रॉयल आरजे, रॉयल आरजे आपका नाम ले दिया हमने। रिया जी क्या आपकी बहन खाली, बहन खाली है है क्या?
<laughs> मेरी कोई बहन नहीं है।
लो बहन ही नहीं है, ठीक है। 326 लाइक हो रखे हैं, 328 हो गए हैं भाई, 500 लाइक पूरे करा दो यार। ऐसा करोगे क्या तुम भाई? मतलब इतना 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 ही प्यार है क्या बस? और यहाँ पर उदय सिंह, उदय सिंह कह रहे हैं कि ठकोर आई लव यू कह रहे हैं। ओके, किसको कह दिया तुमने हैं? <laughs> कार्तिक कह रहे हैं कि लव you Riya.
<laughs>
Okay, जरूरी जरूरी यू, पता नहीं भाई क्या कह रहे हो यार, इस धर्म कुछ थोड़ा सा सही से लिखो।
okay
मिस्टर बाबा एच एच के बी कह रहे हैं कि आप दोनों के पीछे कौन बैठा है?
भाई ऐसे बढ़ा दो क्योंकि
हम दोनों के पीछे?
कोई भी नहीं है।
भाई ऐसे मत बोलो, हालत खराब करोगे क्या हमारी?
<laughs>
पीछे कौन बैठा है, ऐसे मत बोलो यार।
आई लव यू यार, बहुत क्यूट हो।
और इसी के साथ साथ बात की जाए तो हमारे पास लगातार कमेंट आ रहे हैं। परवेश कह रहे हैं नाइस Commentary. अभी Commentary तो करेंगे नहीं, मैच शुरू होने तो फिर Commentary आपको दिखाएंगे। परवेश के बाद हमारे पास बी बी डी स्पोर्ट्स कह रहे हैं कोटो ओवर केला। भाई ये लैंग्वेज नहीं, हिंदी में बताओ, हिंदी इंग्लिश दोनों चलेगी, ठीक है।
हिंदी।
कार्तिक कह रहे हैं मिस you, miss you, अबे अभी तो यही है हम।
miss you. हम हम कहीं नहीं गए, यहीं पे।
अविरल शुक्ला कह रहे हैं कि भाई कब आ, कब मैच शुरू होगा? भाई देखिए अभी तो टॉस अभी तो कुछ हुआ नहीं है, अभी तो बारिश की वजह से रुका ही हुआ है। अविरल शुक्ला कह रहे हैं भाई कब होगा मैच शुरू होगा? यार देखना पड़ेगा अभी तो मैच का, अभी ऐसी स्थिति कुछ लग नहीं रही है, अभी देखते हैं कि मैच कब शुरू होगा। इसके साथ साथ आयुष राज कह रहे हैं आप लिया लिए हो इनको, आप लिए उनको, समझा नहीं। डेस्टिनी डेस्टिनी इंग्लिश अच्छा <laughs> अच्छा, इसके साथ छोटू कुमार कह रहे हैं सलमान भाई के बुला दो भाई। सलमान भाई को भी बुलाएंगे यार, काट ले अभी थोड़ी देर में।
अभी आ रहे हैं। और
नौसद कह रहे हैं कि और कुछ करिए, करा, करिए, करिए। अच्छा, इसी के साथ साथ देखो लोग जा रहे हैं, तुमने 300 बोला, 200 बोला जब भी उन्होंने रुक गए, 300 बोला तब भी उन्होंने क्या नाम है 300 पूरे किए।
हम्म यार
अब आप आई लव यू टू बनता है सबको,
नहीं, पाँच सौ पे।
500 पे नहीं अभी बनता है, अभी वो प्यार है आप लोगों का भाई।
नहीं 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 नहीं, मैं देखती हूँ ना कितना प्यार करते हैं, तभी तो, तभी तो ना।
मेरी तरफ से तो यार तुम्हें लव you सबको। अर्श गिल कह रहे हैं कि मैम आई लव यू बोल दो। बिल्कुल यार, ये नहीं बोलेंगे तो हम अभी इनको हटा के फिर दोबारा से लेके आएंगे हमारे तेज भाई को, सलमान भाई को, क्योंकि दिल तोड़ने वाला कोई नहीं चाहिए।
हाय।
बॉर्नी I am from Pakistan ma'am, Riya मेरे बेटे आयान आपसे बहुत प्यार करते हैं, एज 9 साल, प्लीज़ लव यू बोल दीजिएगा आयान को, I am from Pakistan.
ओहो
ठीक है, ब्रोनी स्पोर्ट्स, तो नाम याद रखिए क्या, आयान है, आपका मन करे तो आप बोलिएगा ज़रूर।
ओहो आयान। ओके.
पाक वॉन यहाँ पर कह रहे हैं,
What your favourite dish ma'am?
Kaif Khan कह रहे हैं कि व्हाट्स योर फेवरेट डिश,
<clears throat> मैं डिश राजमा चावल।
कौन सी है?
<laughs>
कार्टून इन हिंदी कह रहे हैं टॉस हो गया, देखो टॉस हो गया, बिल्कुल आपके अलावा हम तो किसी को देख नहीं रहे। जी हाँ बिल्कुल, पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बॉलिंग का फैसला लिया है। पता नहीं क्यों लिया यार, बैटिंग वाला यहाँ पर ज़्यादा जीतता है, लेकिन देखते हैं कि भाई क्या होता है और क्या, क्या चेंजेस आएंगे आज पिच के हिसाब में।
ये
टॉस हो गया है, आप सभी को बता दूं कि इस टाइम पर टॉस हो गया है, टॉस हो गया है,
हो गया है।
टॉस तो हो गया है। लेकिन इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर पर जाकर RADIO SD 90.8 FM search करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी के साथ साथ आप हमारे रेडियो को लाइव भी सुन सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, RADIO SD 90.8 FM के नाम से आपको मिल जाएगी। इसी के साथ साथ आगे बढ़ते हैं, लगातार हमारे पास इमोजी डिसीजन है, हम लिया है Roni sports,
Anil Kumar good morning, morning very morning.
Copy paste चल रहे हैं।
हाँ,
और कितने ओवर का होगा? जी बिल्कुल, अभी आपको मैं ये भी बता रहा हूँ कितने ओवर का होगा, उसकी टेंशन मत लो, सारी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे।
सत्तर ओवर का मैच होगा। ओए
जी हाँ, वहीं पर अगर बात की जाए तो फ़िलहाल आपको बता दूँ कि <clears throat> पाकिस्तान ने यहाँ पर टॉस जीत लिया है और बॉलिंग का फैसला लिया है। ये जो एक अगर बात की जाए तो मतलब जो डिसीज़न यहाँ पर लिया गया है, कहीं ना कहीं ये थोड़ा नुकसान भी हो सकता है आज पाकिस्तान को, क्योंकि ये पिच ऐसी है जहाँ पर 22 मैच हुए हैं, 12 बार वो टीम जीती है जिसने बैटिंग पहले की है और 10 बार वो टीम जीती है जिसने दूसरी बार बैटिंग की है। तो इसके हिसाब से आप लगा सकते हो हिसाब कि कैसा आज की परफॉर्मेंस हो सकती है और किस तरह से मैच पलट सकता है। अब क्या अच्छा ये डिसीजन है, आप एक बार बताइएगा ज़रूर कमेंट करके।
सर मैच मैच कितने ओवर का है?
प्रमोद साहानी कह रहे हैं टॉस हो गया सर। जी बिल्कुल टॉस हो गया, आपको अपडेट भी दे दिया हमने। और इसके अलावा क्या सुमित राजपूत कह रहे हैं मैच कितने ओवर का होगा। अभी तो यार देखिए कोई भी आ, कटिंग यहाँ पर नहीं दिखाई दी है किसी भी आ, ओवर में, तो अभी मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि 20 ओवर का ही आज मैच ये पूरा का पूरा खेला जाएगा, क्योंकि एक बैकअप के लिए एक घंटे का हमेशा बैकअप रहता है।
हाँ।
अच्छा समझ में नहीं आया क्या है।
मुझे
मैम तो जा रहा हूँ <coughs> चले जाओ यार तुम, इस ये कुछ नहीं बोलेगी।
बोलूँगी, वेट करो।
बिंदास फैक्ट कह रहे हैं कि मैच रिपोर्ट, बिल्कुल मैच रिपोर्ट हम आपको दे चुके हैं। बिंदास फैक्ट वन मिलियन वन एम है। मैच है, मैदान पे आते हुए दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। इंतज़ार बस थोड़ा और आपको, उसके बाद मैच यहाँ पर शुरू होने वाला है। इसी के साथ साथ अगर बात की जाए तो आपको बता दूँ शर्मा कह रहे हैं कि मैच शुरू कब होगा। बस कुछ ही देर में मैच शुरू होने वाला है, टीम एंटर कर रही है, तो उसका इंतज़ार बस थोड़ा सा इंतज़ार और करना पड़ेगा आपको। मॉर्निंग सर, रिया जी से बोल दीजिए लव you बोलने के लिए। भाई हम क्यों होते हैं लड़कियों को कुछ बोलने वाले, उनका मन होगा तो बोलेंगे। व्यूवर्स को अगर रोक के रखना है तो आपको बोलना पड़ेगा, नहीं तो कोई बात नहीं।
हाँ।
और इसके साथ साथ मुन्ना भाई कह रहे हैं कि भाई टॉस कौन जीता जीता है,
बोलूँगी बोलूँगी जरूर बोलूँगी।
मैच शुरू हो गया है। जी बिल्कुल मैच शुरू होने वाला है कुछ ही देर में। पसीने आ गए हमका सर्दियों में।
हाय हवा करिए ठंडी ठंडी।
इसी के साथ साथ अगर बात की जाए तो प्लेयर एंटर अभी कर रहे हैं।
मैम को चिढ़ाओ। ओहो आ रही है।
एजरम कह रहे हैं love you bro, love you too bro.
ओहो।
Parvez Khan कह रहे हैं कितने ओवर का है वाइड बॉल, मैच की शुरुआत। जी हाँ, यहाँ पर मैदान पर उतरे हैं Amy Hunter और साइड में ऑपोजिट क्रीज पर यहाँ पर गोबी दिखाई देंगे, गैबी दिखाई दे रही है, माफ़ कीजिएगा लेविस। और इस टाइम पे Fatima Sana, जो भी कह रहे थे ना Fatima Sana से शादी करा दो, देख लो बेटा कितनी भारी बॉल है उनके हाथ में। वाइड प्लस फोर और पहली ही गेंद पर यहाँ पर डबल डबल नुकसान होते हुए नजर आ गया है। भाई साहब ऐसे कैसे चलेगा।
सलमान भाई को बुला दो भाई, भाई सलमान भाई को बुलाओ पहले तो।
बुलाओ।
हाँ हमारे सलमान भाई हैं वो। 377 लाइक हो रखे हैं यार, देखो 400 तो पूरे करने पड़ेंगे आपको।
पाँच सौ, चार सौ नहीं,
इसी के अलावा हिटमैन कहने Pakistan toss win will bat first. जी बिल्कुल, वो तो अपडेट आपने काफ़ी देर पहले दे दिया है यार। क्या कहाँ रहते हो तुम हैं? इसी के साथ साथ अगर बात की जाए तो हमारे पास देखिए जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं thank you so much, लेकिन लाइक तो पूरे करने पड़ेंगे आपको। जल्दी से वीडियो पर 400 लाइक पूरे करा दो।
करा दो, करा दो, चलो चार सौ आपको डिस्काउंट दे दिया।
बिल्कुल 22।
Cut and paste and copy चल रहा है। Wow, matching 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 matching.
हाँ जी भाई, जैसे बात हो रही थी मैं भी विल, और मैं बता दूं मैच हो रहा है आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान वुमेन्स का मैच चल रहा है, ठीक है, और मैच पाकिस्तान में ही हो रहा है और पाकिस्तान ने बॉलिंग करने का फैसला लिया है टॉस जीत कर।
तेरह ओवर का मैच है।
तेरह ओवर का मैच है, हाँ बिल्कुल। अच्छा ये ये एक अलग ये एक अलग ही बात आती है
अच्छा ये मैच शुरू हो गया, आप कहाँ देख रहे हो?
भाई, तुम्हारी तरफ देख, तुम्हें ही देख रहे क्योंकि तुम्हारे कमेंट आने चाहिए ना हमारे पास।
हम नहीं देख रहे, तुम ही देख रहे हैं हम।
एग्जैक्टली, दूसरे ओवर की पहली बॉल डल चुकी है, ग्यारह रन हो चुका है, नौ दशमलव चार तीन का uh, जो वो है करंट रन रेट अभी चल रहा है। और Gaby Lewis ने चार गेंदों पर दो रन बनाए हैं और Amy Hunter ने तीन गेंदों पर दो रन बनाए हैं। वहीं बात करें कि अभी किस किस के बीच में मैच है, अभी एक और रन आते हुए। अच्छा आप लोग क्या लग रहा है कि कौन जीतने वाला है?
बताइए हमें कमेंट करके कौन जीतने वाला है।
जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको आप किसकी साइड है।
ऑनली एंजॉय एटीन।
अगर बात करें तो ओवरऑल इस टाइम के आ, पाकिस्तान के जीतने के चांसेस काफ़ी सारे दिखा रखे हैं। वहीं बात करें तो आयरलैंड के भी का पाकिस्तान के जीतने के चांसेस हैं वो समवेयर अराउंड साठ प्रतिशत हैं और चालीस प्रतिशत लोग कह रहे हैं कि आयरलैंड जीत सकती है।
मैं
अब ये देखना होगा कि आ, क्या है।
नहीं, आज पाकिस्तान जीतेगा।
तो Amy Hunter की हम जैसे बात कर रहे थे, Amy Hunter अभी फ़िलहाल इस पे हैं और सत्रह वर्षीय खिलाड़ी हैं। और इनकी अगर मैं टी ट्वेंटी के ओवरऑल स्कोर की और मैचेस की वगैरह की बात करूँ तो इन्होंने अब तक ग्यारह मैच खेले, नौ इनिंग्स में नौ खेली हैं और एक सौ चालीस रन बनाए हैं, जिसमें इन्होंने तिरालीस का हाईएस्ट स्कोर है। तो स्ट्राइक रेट जो इनका बनता है छियासी दशमलव नौ छः का बनता है और वहीं एवरेज जो है सत्रह दशमलव पाँच शून्य का बनता है। वहीं अगर बात करें दूसरे खिलाड़ी जो इनके साथ है वो है Gaby Lewis की बात करें तो Gaby Lewis की ने अभी तक टी ट्वेंटी में बासठ मैचेस खेले हैं, यानी कि बासठ इनिंग्स होगी, एक हज़ार तीन सौ छियासठ रन बनाए हैं। पता है भाई साहब कि एक ओवर भी हो चुका है, इनफैक्ट दूसरे ओवर की चार गेंद पड़ चुके हैं, तेरह रन हो चुका है।
ठीक है, बात अगर वहीं करें तो आ, मैच आ, देखना होगा कि मैच में क्या होने वाला है। भाई पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है और और डॉक्टर संदीप कह रहे हैं कि today Pakistan lose the match. Let's see कि ये तो खैर संदीप सर, संदीप जी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि कौन जीतने वाला है। देखो क्रिकेट एक ऐसा गेम है, you can not say until the last ball bowled, exactly that's the thing. और अगर मैं ओवरऑल अभी बात करूँ तो 25 गेंदें पड़ चुकी हैं। तो बात करें वहीं की भाई दो ओवर की समाप्ति के बाद आयरलैंड तेरह के स्कोर पर है, छः दशमलव पाँच शून्य का एक स्कोर हो चुका है। और मैं वैसे बात कर रहा था कि Amy Hunter और Gaby Lewis के लिविस के बारे में, तो और मिसफील्ड हुई है एक और रन है। Gaby Lewis की अगर जैसे बात कर रहे थे तो तेरह हज़ार छः एक हज़ार तीन सौ छियासठ इनका हाईएस्ट स्कोर रह चुका है अभी तक इतने सारे मैचेस में। तो आ, मतलब अब तक टोटल ओवरऑल बना चुकी है। तो एक जो इनका दशमलव बन रहा है, जो इनका वो बनता है, क्या बोलते हैं कि स्ट्राइक एवरेज जो बनता है। अच्छा आप जा रहे हैं, क्या बात है। तो भाई अगर वहीं बात करें तो आ, मैच की, पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है, ठीक है,
हम्म आज क्या बताएं कितने ओवर का मैच होगा भाई, बताइए भैया कितने।
बिल्कुल बिल्कुल आपको बता देंगे कितने ओवर का मैच है। मैच ज़्यादा ओवर का तो रह नहीं गया है खैर, <laughs> ज़्यादा ओवर का सत्रह ओवर का मैच है।
हाँ हाँ।
अब ये देखना होगा बारिश के चलते मैच सत्रह ओवर का ही रह गया है, तो अब ये देखना होगा कि क्या आ, आ, संतोष, हमारी पूरी कोशिश रहती है कि लाइव दिखा दें हम आपको, आ, मगर लाइव में देखो आप लोग भी देख सकते हो चीज़ें।
लाइव दिखा वीडियो।
और रामजी गुप्ता ने पूछा है कितने ओवर का, सत्रह ओवर का मैच है और जिसमें से तीसरे ओवर की पहली गेंद पड़ चुकी है, चौदह रन बना चुकी है अभी तक आयरलैंड।
हम्म
पाकिस्तान ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला जो लिया है,
वो बहुत अच्छा फैसला था।
Let's see कि अभी देखते हैं क्योंकि अभी तक कोई विकेट नहीं गिरा है। मैं अगर बात करूं तो कोई विकेट नहीं गिरा है। विकेट एक अगर नहीं गिरा है तो फिर ये थोड़ी सी एक तकलीफ वाली बात हो रही थी, क्योंकि विकेट गिरना, विकेट हाथ में आना, कहीं ना कहीं दूसरी टीम का जो मनोबल है, जो एक स्ट्रैटेजी जो इनकी है वो अलग हो जानी चाहिए।
हम्म हम्म
मगर आयरलैंड को भी हल्की टीम में हम नहीं लेते क्योंकि भाई दोनों टीम में बहुत अच्छी हैं। आयरलैंड अभी हाल फिलहाल में उभर रही है और काफ़ी अच्छे तरीके से उभर रही है। आ, अभी तक पार्टनरशिप जो है चौदह गेंदों में चौदह रनों की पार्टनरशिप हो, हो सकती है।
पाकिस्तान वॉन the match या पाकिस्तानी जीतेगी।
आ, भाई सलमान कौन है यार?
लव you Salman भाई, उनको बोल रहे हैं,
अच्छा मतलब हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए नहीं है, नहीं तुम्हारे लिए तो आ रखी है, मेरे लिए नहीं है मैं कहूँ।
हमारे लिए नहीं है। नो नहीं यार।
<laughs> अच्छा, और संतोष कह रहे हैं कि आज पाकिस्तान मैच जीतेगी।
हाँ
Let's see, यही यही
या जीतेगी, जीतेगी भाई, जीतेगी, पाकिस्तान जीतेगी।
ये एक चीज है कि हाँ ये कह सकते हो। और जिस तरीके की जो मैं बात कर रहा था विकेट की, पहला विकेट चटक चुका है आयरलैंड का। Fatima Sana ने बॉलिंग करी और विकेट लिया है। दूसरे तीसरे ओवर की दूसरी ही गेंद और तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर विकेट आ गया है। ओके let's see कि अब क्या होने वाला है।
देखते हैं।
कैच आउट हुई,
Amy Hunter और कोई बात नहीं, पाँच गेंदों पे तीन रन बनाए हैं।
हम्म।
वहीं Gaby Lewis ने दस गेंदों पे चार रन बनाए हैं, एक विकेट चौदह रन हो चुके हैं, एक विकेट गिर चुका है आयरलैंड का। और Fatima Sana, जैसे मैं इनके बारे में बात भी कर रहा था कि ये एक बहुत ही उम्दा बॉलर हैं। इनकी देखो, इनका अगर टी ट्वेंटी के लिए मैं बात करूँ तो सोलह मैच खेले हैं, जिसमें से इन्होंने आठ इनिंग्स खेली हैं, सतहत्तर रन दिए हैं और बनाया है, और स्ट्राइक रेट जो है इनका एक सौ सोलह का है। वहीं अगर मैं इनकी बॉलिंग की बात करूं तो अभी तक इनका जो हाईएस्ट रह चुका है,
आपकी वॉइस सलमान जैसी है भाई, ब्रदर।
थैंक यू यार, बट
आशु कुमार। हाँ।
कौन आउट हुआ है? बिल्कुल लो जी, हम आपको बताएं, Amy Hunter आउट हुई हैं, Amy Hunter आउट हो गई हैं और ज़्यादा कुछ स्कोर खड़ा नहीं कर पाई थी Amy Hunter. ओ सॉरी, Amy Hunter कह रहा हूँ, मेरी गलती, मेरी गलती, Gaby Lewis out हुई हैं, नौ गेंदों पर चार रन बनाए थे उन्होंने।
Sorry sorry sorry. ओ या अपनी
और अगले खिलाड़ी जो आई हैं वो हैं Orla Prendergast आए हैं। अब इनकी अगर मैं बात करूं तो ये बीस वर्षीय खिलाड़ी हैं। वहीं अगर मैं इनकी टी ट्वेंटी की बात करूं तो अट्ठाईस मैच खेल चुके हैं।
ओ यस, ये अपनी टीम से बाहर थी।
<laughs> अच्छा जी, अलग ही खुशी में हैं आप, सही है।
हाँ।
अगर चले, मैं जैसे बात कर रहा था Orla Prendergast उसकी बात कर रहा था, तो अट्ठाईस मैच खेल चुके, छब्बीस इनिंग खेल चुके, जिसमें चार सौ तेईस रन बना चुके हैं, दो बार पचास, और इनका जो हाईएस्ट है वो है पिचहत्तर रनों का इनका हाईएस्ट है। तो वहीं स्ट्राइक रेट जो इनका बनता है वो बनता है एक सौ बीस का। वहीं अगर मैं इनकी बॉलिंग वगैरह की बात करूँ तो बॉलिंग में भी काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, बैट्समैन रहे हैं और बॉलर भी काफ़ी अच्छे हैं अगर जब बॉलिंग करती है तो। मगर वहीं आप जैसे बात करते हैं कि आज के मैच की, तो पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है। तीसरे ओवर की पांचवी गेंद पड़ चुकी है, चौदह रन बना चुकी है अभी तक आयरलैंड एक विकेट के नुकसान पर। यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं।
और लाइक तो बनता है ना।
और सुपर चैट के लिए भाई देखो क्या करना है आपको, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, डीएम करना है, बस वहाँ पे हम आप लोगों के साथ बैठेंगे, मैच के बारे में, स्टेडियम के बारे में, इंडिविजुअल प्लेयर्स के बारे में, उनकी नेट प्रैक्टिस से लेकर उनकी टीम तक में क्या सफ़र के बारे में बात करते हैं।
हम्म। कब सब करेंगे।
और तेरह तीन ओवर की समाप्ति के बाद आयरलैंड चौदह रन बनाकर एक विकेट के नुकसान पर। पिछले ओवर की बात करें तो मेडन विकेट आया है, एक भी रन नहीं गया है Fatima Sana के लास्ट ओवर में, जिन्होंने जो भी ओवर समाप्त हुआ है, तीसरा ओवर जो समाप्त हुआ है, एक भी विकेट नहीं, एक भी रन नहीं दिया और एक विकेट चटकाया था।
Gaby Lewis का जो विकेट गिरा था। अब ये देखना आप लोग क्या लगता है कि टीम में मतलब क्या चीज़ें चल रही हैं और क्या नहीं चल रहा, जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाकर कमेंट करके बताइए, क्योंकि सत्रह ओवर का मैच है मात्र।
आप कमेंट नहीं कर रहे हो, मैं देख रही हूँ ना, लाइक कर रहे हो।
अच्छा जी चलो अपील कर दो एक छोटी सी।
कर दो ना यार, तभी तो आई लव you to मिलेगा आपको।
अच्छा जी यहाँ ऐसे भी चल रहा है क्या? सही है सही है सही है, अच्छा अच्छा <laughs> अच्छा है अच्छा है। <laughs> देखिए यार यही चीज़ है कि साथ ही साथ आप हमारे F M radio S D ninety point F M का लाइव भी सुन सकते हैं वेबसाइट पर जाके। आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर, radio S D ninety point eight F M Muzaffarnagar. आप हमारे को ऐप को भी डाउनलोड करके हमारे शोज़ सुन सकते हैं और वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करते हैं। शोज़ में तो बातें करते हैं, देखो मैच के बारे में बात करते हैं, देश दुनिया के बारे में बात करते हैं। अच्छा वैसे तुम्हें आज पता है आज जब इस, इस बार पर्यटन दिवस पे क्या हो रहा है कि अब उन्नीस नवंबर से लेके पच्चीस नवंबर तक जितने पर्यटन स्थल हैं, जैसे रेड फोर्ट हो गया, आगरा का तुम्हारा ताजमहल हो गया, ये जितने भी हैं यहाँ पे अब इस बार कोई टिकट के चार्जेस नहीं लगेंगे, सिर्फ उन्नीस से पच्चीस।
हम्म। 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 फ्री।
हाँ ये बिल्कुल फ्री है, ये बिल्कुल फ्री।
वाह, तो फिर आप हमें घुमा के ला रहे हो ना।
बस खर्चे की बात, मैं खर्चे के नाम पे मैं थोड़ा सा खर्च, मेरी जेब खाली हो जाती है।
<laughs>
नहीं नहीं बिल्कुल लेके चलेंगे, कोई दिक्कत थोड़ी है, बस इतने सारों को परमिशन मिलेगी नहीं तो एक काम करते तुम और मैं ही चलते हैं, ये बाकी चिल्लड़ों का क्या करना है।
या <laughs> चलो, क्या कुछ नहीं करना।
<laughs> चलिए फिलहाल मैच की ओर वापस बढ़ते हुए चौथे ओवर की तीन गेंद पड़ चुके हैं, सोलह रन बना चुके हैं आयरलैंड एक विकेट के नुकसान पर। इनफैक्ट चार गेंद पड़ चुके हैं और करंट रन रेट जो चल रहा है और इनकी अगर बात करें तो चार दशमलव तीन छः का हो रखा है। सूरज देखो आ, ये चीज़ है कि एक अपडेट मेरे पास आई थी लेटेस्ट और मैं चाहता था कि आप लोगों तक पहुंचे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि जो हमें अक्सर एकदम हैंड टू हैंड जो पता चलती है वो रहता है कि मैं आप लोगों तक पहुंचाऊँ, क्योंकि हम लोग रेडियो पे ही नहीं बल्कि हर जगह पे हम लोग थोड़ा उतना एक्टिव होना ज़रूरी बनता है। और मैच की ही अगर मैं बात करूँ तो आपको क्या लगता है?
या
और मदन रावत कह रहे हैं कि मेरे साथ चलो, बिल्कुल जब कहो कहाँ बताओ कहाँ चलने को कह रहे हैं।
बताओ बताओ कहाँ पे चलना है।
अच्छा जी ठंड लगनी शुरू हो गई है, ठंडा मौसम हो रहा है, मगर यहाँ तो गर्मी का माहौल है, गर्मी है। खैर मैच की बात वापस करता है। Ireland versus Pakistan women squad का मैच चल रहा है और पाकिस्तान ने पहले टॉस जीतकर बॉलिंग करने का जो फैसला लिया है उसमें कहीं ना कहीं अब वो कारगर होते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि एक विकेट गिरा चुकी है पाकिस्तान आयरलैंड का।
बट
अब वहीं बात करें तो सत्रह ओवर रन दे बन चुके हैं और ठीक है, अगर मैं वहीं बात करूं तो सत्रह रन बना चुके हैं एक विकेट के नुकसान पर और करंट रन रेट जो चल रहा है चार दशमलव दो पाँच का चल रहा है। Amy Hunter के साथ Orla Prendergast Prendergast हैं, पाँच गेंदों में एक रन बना चुका है। Amy Hunter नौ गेंदों में पाँच रन बना चुकी हैं। भाई आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आप लोगों को क्या लगता है कौन जीतने वाला है, आयरलैंड की पाकिस्तान, जो भी आप लोगों को लगता है कि ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और बाकी की बात अगर करें तो आप हमारे को सुपर चैट के लिए आप हमारे को radio S D ninety point eight F M के लाइव यूट्यूब चैनल को साथ साथ और
ऑरेंज लाइट में गर्मी तो होती होगी ब्रो, I can understand.
<laughs> क्या आ, सूरज कह रहे हैं कि अच्छा सूरज बेश कह रहे हैं कि हेलोजन लाइट में गर्मी तो होगी bro, I can understand, yes exactly you can understand that thing but it's okay यार, when it's come about the entertainment.
या
और बेहतरीन चौका Amy Hunter के बल्ले से एक और चौका निकला है, आ, पहला चौका निकला है, इक्कीस रन बना चुके हैं अब आयरलैंड, बेहतरीन शॉट खेला है। और अगर बात करें तो मैच काफ़ी, मतलब मैच तो आज देखो हो ही रहा है, बढ़िया सा मैच है ही क्योंकि पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है। और मैच में अगर मैं बात करूँ तो अभी तक इन्होंने जो Amy Hunter ने जो शॉट मारा है वो सिर्फ पॉइंट से आगे मैच मारा है, काफ़ी अच्छा एक शॉट लिया है। और Fatima Sana बॉलिंग करती हुई पाँचवें ओवर की दोनों गेंद पड़ चुकी है, इक्कीस रन हो चुका है। अच्छा, और मदन रावत कह रहे हैं मैं दिल्ली से हूँ, मुझे बुला लो या तो आप आ जाओ।
मुझे बुला लो या आप
भाई देखो मैं खुद दिल्ली से हूँ, अगर मैं कहूँ तो मैं खुद दिल्ली वाला हूँ, तो मैं ये चीज़ अच्छे से समझ सकता हूँ। मगर वहाँ का अच्छा, आप लोग अगर बाहर निकल तो मास्क पहन लेना प्लीज़, मेक श्योर। सूरज आपको तो चीज़ अच्छे से पता होगा क्योंकि ए ए क्यू आई लेवल जो है दिल्ली का इस टाइम बहुत ज़्यादा चल रहा है और बहुत शहरों में ए क्यू आई लेवल बहुत ऊपर है, तो मेक श्योर कि आप लोग मास्क पहने और बेफिजूल में बाहर ना निकले। वापस मैच की बात करते हैं, आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान का मैच हो रहा है और इक्कीस रन बना चुके हैं आयरलैंड, चार दशमलव दो ओवर यानी कि पाँच ओवर की दो गेंद पड़ चुके हैं, एक विकेट के नुकसान पर आयरलैंड इक्कीस रन। Fatima Sana साथ में बॉलिंग करती हुई, जिन्होंने अभी तक तीसरे ओवर की दूसरी बॉल डाली है, चौदह रन दे चुके हैं और एक विकेट भी ले चुकी हैं। मैं कहूँगा कि अगर ये चल रहा है तो बाहर जाकर प्लीज़, स्टूडियो पर नहीं अलाउड हैं ये चीज़ें। वहीं मैं बात करूँ तो आयरलैंड अब तक बाईस रन बना चुके हैं, एक रन और आया है तीसरी गेंद पर पांचवें ओवर की, और बहुत ही और एक बेहतरीन चौका।
ग्रीन चौका
देखो बात करते करते मुझे लग रहा है कि मैं आयरलैंड के लिए थोड़ा लकी हूँ, आते ही एक तो चलो विकेट गए ठीक है, और उसके बाद बैक टू बैक दो चौके भी आए हैं।
नहीं,
ये वाला चौका जो मारा है एली प्रेनगेट्स ने मारा है और काफ़ी अच्छा मारा है, काफ़ी अच्छा स्ट्रोक था। छः गेंदों पर पांच रन बना चुकी हैं।
ये वाला हुआ।
वहीं बात करें तो 26 रन हो चुके हैं आयरलैंड के। पाकिस्तान ने बॉलिंग करने का जो फैसला लिया है, अब थोड़ा सा वो हो रहा है कि कहीं ऊपर और कहीं नीचे। अब वहीं बात करें तो 26 रन बना चुके हैं पाकिस्तान अभी तक। प्लीज़ अगर आप जाके इनको थोड़ा समझाएं कि अलाउड यहाँ नहीं है। आपको पानी पीना था ना, जाओ पियो, इतना पानी पियो।
Okay. Yeah.
और आयरलैंड ने 26 रन बना लिए हैं एक विकेट के नुकसान पर। पांचवें ओवर की पांचवी गेंद पड़ चुकी है और आखिरी आखिरी गेंद पड़नी बाकी रह गई है। वहीं बात करें तो पाकिस्तान एक बेहतरीन बॉलिंग कर रही है, मगर कुछ रन्स अगली कुछ बॉलों में, गेंदों में जो रन आ रहे हैं, मतलब इस ओवर में अभी तक 9 रन आ चुके हैं, तो वो एक थोड़ा सा एक थोड़ा सा ये रहता है कि क्या ये चीज़ हो। आखिरी गेंद पड़ी है, let's see कि क्या है डल रही है, क्या ये एक एक रन आया है, बेहतरीन सा एक और एक रन आया है और 27 रन हो चुके हैं आयरलैंड के एक विकेट के नुकसान पे। 5 ओवर की समाप्ति के बाद आयरलैंड 27 पर एक। करंट रन रेट जो चल रहा है 5.40 का चल रहा है। अब मात्र सिर्फ आ, ओवर रह गए, कम ओवर रह गए क्योंकि 17 ओवर का ही मैच है। और प्लीज़ आप लोग हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को वीडियो दिख रही है। और यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और वहीं मैं बात करूँ तो आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान का मैच चल रहा है और 27 गेंदों पर और 27 रनों पर एक विकेट नुकसान हो चुका है आयरलैंड का 5 ओवर की समाप्ति के बाद। करंट रन रेट जो चल रहा है 5.40 का चल रहा है। Fatima Sana के लास्ट ओवर में जो पड़े हैं वो टोटल 10 रन आए थे, 2 चौके और 2 सिंगल आए। तो अब ये एक था कि अब अगली जो खिलाड़ी आए, बॉलर जो आ रही हैं वो है नादिया दर। नादिया दर के बारे में मैं अगर बात करूं तो एक बड़ी उम्दा खिलाड़ी हैं। इन्होंने अभी तक आयरलैंड के खिलाफ ही 43 रन दिए हैं, बनाए हैं। वहीं अगर मैं इनकी बैटिंग की, बॉलिंग कैरियर की बात करूं नादिया दर की, तो टी ट्वेंटी में उन्होंने अब तक 122 मैचेस खेले हैं, 115 इनिंग्स जिसमें खेल चुके हैं और 115 विकेट ले चुकी हैं। काफ़ी वो मतलब आ, एक जिसे कहते हैं ना कि एक होना चाहिए कि जिस तरीके से ये खेल बॉलिंग करती हैं उसी के हिसाब से। तो वही वापस मैच की ओर बढ़ते हुए मैच में अभी रन जो हो रहा गए हैं 27 रन हो चुके हैं। नादिया दर स्टार्टिंग कर रही हैं छठे ओवर से, इनका ये ओवर देखना होगा। पिछले ओवर में टोटल जो Fatima Sana ने अब तक 3 ओवर डाले हैं जिसमें उन्होंने 20 रन दे दिए थे और एक विकेट लिया है। तो अब ये देखना होगा कि क्या नादिया दर कोई विकेट ले पाती हैं या फिर या फिर चौके छक्कों की बरसात होती है। ये तो वक्त आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या होने वाला है। जो भी है, जैसे भी हम आप लोगों के साथ बने रहेंगे, तब तक आपको करना क्या है, radio S D ninety point eight F M के चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। यदि आपने आपको कुछ और मैच की अपडेट्स जाननी है, सारी तमाम तरीन बातें करनी है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, radio S D ninety point eight F M के इंस्टाग्राम चैनल पेज को जाके फॉलो कीजिए और साथ ही साथ आप हमें वहाँ पर कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाकर डीएम भी कर सकते हैं। वहीं मैं बात करूँ तो छठे ओवर की पहली गेंद पड़ चुकी है और 28 रन, एक रन और आया है, एक रन और आया है। 5.3 गेंदें पड़ चुकी हैं, यानी कि छठे ओवर की 4 गेंदें पड़ चुके हैं, एक रन और आया है। 29 रन हो चुके हैं आयरलैंड के अभी तक। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का जो फैसला लिया था, बॉलिंग करने का जो फैसला लिया है, वो कहीं ना कहीं अब थोड़ा सा ऐसा लगने लगा है कि क्या आ, मैच में वो चीज़ें, और एक बेहतरीन चौका, आयरलैंड ने 33 रन बना लिए हैं। एक बेहतरीन से चौके के बाद आयरलैंड अब 33 रन पर है। छठे ओवर की आखिरी गेंद पड़ने वाली है। अब क्या आखिरी गेंद पर पड़ने वाला है? इस ओवर में अब तक 7 रन आ चुके हैं, 3 सिंगल और एक चौका। क्या आखिरी गेंद पर क्या होने वाला है? जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में। बॉल पड़ भी गई, 2 रन आ भी गए। जितने मैं पूछता इतनी देर में बड़ी फास्ट हैं लोग। अच्छा, thank you छोटू कुमार ने कहा कि सर आपकी वॉइस सलमान जैसी है। भाई मैं आप लोगों ने इतने सारे कमेंट करे हैं कि लिटरली एक अच्छा लग रहा है कि आप लोग इतना जो प्यार देते हैं। अगर यदि आप लोगों को ये प्यार बनाए रखना है तो इस बार का हमने जो टारगेट रखा था सब्सक्राइबर्स का, वो रखा था 10 का, कि 10,000 सब्सक्राइबर्स हो जाएं और आप हमें साथ ही साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो करते हैं। तो देखो यार, मैंने जब जब मैं बैठा था इस Commentary करने स्टार्टिंग में, तब आप लोगों ने 6000 बड़ी जल्दी से करवाए थे। अब 10,000 का टारगेट करा है तो देखो उससे भी जल्दी से कर दो। मैच वहीं बात करें तो आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान का मैच चल रहा है। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बॉलिंग करने का फैसला लिया है और एक विकेट ले चुके हैं 6 ओवर की समाप्ति के बाद। सातवें ओवर की पहली बॉल पड़ चुकी है जिसपे एक रन आया है। Nashra Sandhu आई हैं। Nashra Sandhu की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही उम्दा खिलाड़ियों में से एक है। वहीं इनकी अगर मैं बॉलिंग कैरियर की बात करूं तो 52 मैचेस खेले हैं जिसमें इन्होंने 70 विकेट लिए हैं। जो इनका बेस्ट है वो है 28 रन पर 4 विकेट का। तो वहीं 3 विकेट बैक टू बैक जो 3 विकेट का जो एक स्कोर होता है वो अब तक ये एक बार ले चुके हैं। स्ट्राइक रेट इनका जो है 38.50 का चल रहा है। Let's see कि आज ये क्या करती हैं, क्योंकि जैसे अभी हमने देखा था पहले आ, लगा था कि जिनसे पिछले बॉलर थी Nida Dar, उनके ओवर में लग रहा था कि कुछ होगा, कुछ विकेट आएगा, मगर उन्होंने नौ रन दिए। अब तक इस ओवर में दो तीन गेंदें पड़ चुके हैं और दो सिंगल आ चुके हैं। Let's see कि अब देखना होगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं। वहीं मैं बात करूं कि मैच की, तो मैच बड़ा इंटरेस्टिंग चल रहा है। आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान का मैच चल रहा है। आयरलैंड ने आयरलैंड बैटिंग पर उतरी है पहले और अड़तीस रन बना चुकी है एक विकेट के नुकसान पर, और सातवें ओवर की चौथी गेंद पड़ चुकी है और करंट रन रेट जो चल रहा है पाँच दशमलव सात शून्य का चल रहा है। वहीं क्रीज पर कौन कौन है, Amy Hunter और Orla Prendergast हैं। इनकी अगर मैं बात करूं तो स्ट्राइक रेट जो इनका अभी तक है वो है एक सौ आठ दशमलव तीन तीन का। वहीं Amy Hunter का जो है सतहत्तर दशमलव सात आठ का। दो चौके लगा चुकी हैं ओला अभी तक मैच में, और Amy Hunter अट्ठारह गेंदों पर चौदह रन बना चुकी हैं, मगर एक ही चौका। चार रन बना आ चुके हैं इस ओवर में अब तक। पाँच गेंदों में चार रन आ चुके हैं, उनतालीस रन बन चुके हैं आयरलैंड के। आप लोगों को क्या लगता है कि कौन जीतने वाला है? जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट कर कर बताइए। आप हमें RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। पाँच दशमलव पाँच सात का करंट रन रेट चलता हुआ पाकिस्तान ने पहले बॉलिंग करने के फैसला लिया और उनतालीस रन अभी तक हो चुके हैं आयरलैंड के, मगर पाकिस्तान ने एक विकेट भी लिया है। अब क्या दूसरा विकेट जल्दी लेना होगा, क्योंकि जिस हिसाब से पाकिस्तान अभी खेल रही है, सात ओवर के बाद चालीस रन होने की उस पर हैं, तो लगता है कि मैच थोड़ा सा ये टक्कर का हो सकता है। लेट्स, आप लोगों को क्या लगता है जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट कर कर बताइए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर जिस हिसाब से अभी खेल रही है तो मुझे लगता है कि दसवें ओवर तक ये पचपन एक रन बना लेंगी और सत्रह ओवर तक मेरे हिसाब से आज का जो स्कोर मुझे जो मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूँ वो जाएगा समवेयर अराउंड
अराउंड
सौ दस एक सौ बीस का, क्योंकि अब ज़्यादा ओवर का तो मैच है नहीं, सत्रह ओवर का मैच है।
हम्म
आ, रिया दो मिनट के लिए करो तुम पब्लिक को एंटरटेन, में पानी का सब लेके आया।
या ये बॉल गई थी बट रन नहीं है, कुछ भी रन नहीं है। तो आज मुझे लग रहा है कि जहाँ तक लग रहा है, मेरे को लग रहा है पाकिस्तान ही जीतेगी। आपका क्या कहना है दोस्तों?
बताइए आपको क्या लग रहा है, कमेंट करके बताइए। मुझे लग रहा है आप कमेंट नहीं कर रहे हो, कमेंट करिए ना, लाइक भी करिए, तभी तो मैं आपको आपके क्वेश्चंस का आंसर दूंगी। आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हो, कुछ भी ए टू जेड जो आपके मन में है, कुछ भी कमेंट करिए दोस्तों, करियो। और ये एक रन तो लग रहा है मेरे को कि आज मैं ही सही हूँ, क्योंकि आज पाकिस्तान जीतने वाला है।
क्या लगता है कौन जीतने वाला है? जल्द से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट कर कर हमें बताइए। देखिए मेरी आवाज
देखिए, हाँ हाय, क्या ये बॉल डलते हुए, ये फोर।
और एक आते ही चौका, मतलब मेरे आते एक और चौका आ गया।
हाँ
आयरलैंड पैंतालीस,
आज आप लक्की हो इनके लिए शायद,
पता नहीं, अच्छी बात है।
बट पाकिस्तान जीतेगा, आप चाहे कितने भी लक्की बन जाओ।
नहीं नहीं कोई जीते, देखो मुझे तो एंटरटेनमेंट से मतलब है, मुझे और व्यूअर्स को।
हाँ।
एंड ऑफ द डे में स्टोरी क्या बनती है भाई, एंटरटेनमेंट होना चाहिए और एंटरटेनमेंट ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है।
ये तो
आयरलैंड इस टाइम पैंता छियालीस रन बना चुके हैं एक विकेट के नुकसान पर। आठवें ओवर की आखिरी गेंद पड़ने वाली है। Ghulam Fatima बॉलिंग करती हुई, इन्होंने अभी तक सात रन दिए, आठ रन दे, सात रन दे चुकी हैं पांच गेंदों में।
हम्म
क्या आखिरी गेंद पर कोई रन आने वाला है या फिर चौका?
बॉल
Let's see.
छः एक रन।
एक रन और आता है, सैंतालीस पर आठ, सैंतालीस रन बन चुके हैं एक विकेट के नुकसान पर। आ, और किसकी शायद बंगाली में आ, कोई नाम आया है तो सर मैं आपका नाम तो नहीं पढ़ पाऊंगा।
ये आप कमेंट ये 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 नहीं, आपको पंजाब पंजाबी आती है तो आप पढ़ के बताइए क्या है ये।
ये वाला, ये पंजाबी में नहीं है, ये बंगाली है।
तो बताइए, आप बंगाली भी बोलते हो ना।
আমি একটু একটু বেঙ্গলি জানি, আমি জানো না তুমি কি লিখছো না, আমি জানো না, इतनी आती थी बस।
<laughs>
वैसे हाय कहा उन्होंने, तो हाय how are you, कैसे हो आप लोग?
hi हेलो
आ, भाई thank you हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत welcome है आप लोगों को हमारे साथ जुड़ने के लिए।
welcome.
और अच्छा, जैसे बात हो रही थी कि ना मैच की, देखो तुम, मैं ठीक है तुम पाकिस्तान की साइड हो ठीक है, मगर आयरलैंड को भी देख रहे हो इस टाइम सैंतालीस रन बना चुकी है आठ ओवर में, पाँच के रन रेट से खेल रही है।
हम्म या हम्म अच्छा खेल रहे हो।
तो ये मैच टक्कर का ज़रूर होगा मेरे हिसाब से, मुझे जो लगता है ये मैच टक्कर का ज़रूर होने वाला है, क्योंकि आयरलैंड भी एक अच्छी टीमों में काउंट हो रही है। जिस हिसाब से Amy Hunter खेल रही हैं, बाईस गेंदों में सोलह रन बना चुके हैं, एक चौक सत्रह रन बना चुके हैं इनफैक्ट, और एक एक चौका लगा चुकी हैं। वहीं ओला की अगर मैं बात करूँ तो सोलह गेंदों में बीस रन बना चुकी हैं, तीन चौके लगा चुकी हैं उन्होंने अपनी ओपनिंग में ही एक रन।
हम्म
और
वे विकेट, हाँ हाँ हाँ,
जैसे बात हो रही थी कि क्या हो सकता है, वहीं पाकिस्तान की स्टम्प आउट हुई हैं, यानी कि पीछे से कॉट हो गई।
एक विकेट
अब ये तो देखना होगा कि क्या होगा, लेट्स सी. मैच के तो हो गए,
हो गई।
और Orla Prendergast अभी जिनके बारे में बात कर ही रहा था, उनका विकेट जाता हुआ सत्रह गेंदों में बीस रन बनाए और तीन विकेट के नुकसान पर।
आप बहुत सुंदर हो रमेश जी। कौन सुंदर है, भैया या मैं?
Let's see, आप ही को कहेंगे।
हाँ हाँ, देखा, समझ रहे हो।
सब सुन, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो भाई। अच्छा, आ, आ, सूरज, आपको क्या लगता है कि आप मतलब आपको क्या लगता है कि आज मैच में क्या होने वाला है? जैसे आप लोग भी आ, रमेश आप बताइए, और मदन रावत, सूरज और छोटू, संतोष, आप लोग प्लीज़ बताइए कि आप लोग को क्या लगता है कि कौन आ, जीतने वाला है, क्योंकि वो बेहद एक ज़रूरी होगा हमारे लिए भी जानना कि आप लोग क्या लगता है। जल्दी से आप हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट कर कर बताइए, और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं।
फॉलो कर करिए और लाइक भी और कमेंट भी करते रहिए।
अच्छा,
करिए ना।
अच्छा, ये बड़ा, ये सही था गुरु,
हाँ हाँ।
मुन्ना भैया के मेरे अंदर आ गए, ये सही था गुरु।
हम्म।
वहीं बात करें तो अभी Laura Delany क्रीज पर आ चुकी हैं, और इनके बारे में बात करूं तो इन्होंने अब तक तिरासी मैच खेले हैं, जिसमें 69 इनिंग्स खेल चुके हैं, 939 रन, नौ सौ उनतालीस रन बना चुके हैं। इनका जो हाईएस्ट है वो है 61 का, एक बार अर्धशतक लगा चुके हैं। स्ट्राइक रेट की अगर मैं बात करूं तो सात सेवेंटी नाइन दशमलव शून्य चार का है, तो ये देखना होगा।
Pakistan should win, strong team है।
देखिए सूरज, आप कह रहे हो कि Pakistan should win, strong team है, no upset, no upset, hope so.
वो तो है ही ना।
Yes, uh, you cannot be sure. It can be, we can hope about that, that India, uh, Pakistan can win. Let's do in the commentary in the English a bit one, but I'll try. Today's match is between Ireland versus Pakistan, and the, uh, the Pakistan has won the toss and they have elected to do the ball first, and they have uh, taken another two wickets on the run of forty-nine. Ireland is right now on forty-nine by two, which is on a ninth over. Third ball is balled up, and the bowler is uh, Nashra Sandhu, and the players who's uh, on the batting side, that is uh, on the crease right now, that is Amy Hunter and uh, Laura Delany. L- Amy Hunter is on twenty-four balls, not by seventeen runs, on the by the help of on a one four one boundary. And if I talk about the Laura Delany, it's, she has been played a one ball till the one run. Let's see. Uh, in the last, in this or till yet in this over, we have uh, they got a wicket by the help with the three runs.
हाँ या
वापस हिंदी में आते हुए, because, because sometimes sometimes we would like to uh, give them entertainment in, in English as well.
आते हुए, पधारते हुए।
That we uh, first of all, if you haven't uh, uh, go and subscribe the YouTube live channel, please go and do it.
हाँ, या
And as well as
please आप हिंदी में बताएंगे ये बात।
बिल्कुल। <laughs> यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो। और अच्छा, जैसे बात हो रही थी कि हमने एक टारगेट रखा था दस हज़ार फॉलोअर्स का, बस वो जल्दी से पूरा करो, फिर उसके बाद आप लोगों के लिए एक सरप्राइज लेके आऊँगा।
बट मेरे लाइक होने चाहिए चार सौ लाइक।
हैं? पाँच सौ कहाँ चार सौ, पाँच सौ
चार सौ नहीं, मैंने उन्हें डिस्काउंट दे दिया ना।
सौ का।
हाँ। या।
अच्छा, ये खतरनाक, ये सही था गुरु। <laughs> चलिए अब बात करते हैं, बॉलिंग साइड पर है Nashra Sandhu इस टाइम पाकिस्तान की साइड से, और इन्होंने अब तक दो ओवर फेंके हैं, सात रन दिए हैं और एक विकेट लिया है।
<laughs>
वहीं Laura Delany की बात करें, जो आयरलैंड की जो प्लेयर है, उन्होंने अब तक दो गेंदें खेली है, मात्र एक रन लिया है। वहीं Amy Hunter की बात करूँ तो पच्चीस गेंदें खेल चुकी हैं, जिसमें से अट्ठारह रन बना चुके हैं, एक चौका लगाया है। तो ये देखना होगा कि क्या होने वाला है। अब मुझे जो लग रहा है, देखो जैसे मैं कह रहा था ना कि दसवें ओवर तक ये
हम्म।
पचपन साठ के बीच में बनाएंगे, तो देखो अब आखिरी ओवर है, इस ओवर में तुम्हें क्या लगता है रिया कि कितने बन जाएंगे?
पाँच।
पाँच छः रन, वही छप्पन एक तक।
पचपन।
तो let's see कि आ, मगर दो विकेट भी गिर चुके हैं, तो एक कहीं ना कहीं आयरलैंड पे इस टाइम थोड़ा सा प्रेशर भी है, क्योंकि बॉल हवा में और ये बेहतरीन चौका दसवें ओवर की दूसरी गेंद पर चौका आता हुआ।
फोकस। हवा में और ये फोर।
Amy Hunter के बारे में जैसे हम बात कर रहे थे कि भाई यही था कि जो चीज़ अभी चलने वाली थी, मैं जो आप लोगों से बात करने वाला था कि भाई आ, कि क्या हो रहा है अभी मैच की बात करें तो
काचे ही कट रहे हैं कतई।
क्या हो रहा है
काचे कट रहे हैं।
भाई, बड़ पता नहीं, मुझे नहीं समझ आता है क्या बोला है।
हाँ हाँ, आपको हमें इंग्लिश समझ में नहीं आती, बट अब आप हिंदी को नहीं समझ पाएंगे।
नहीं नहीं, इतनी खतरनाक भी नहीं आती ना समझ में मुझे।
हाय। आप।
नहीं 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 नहीं
हाय।
सूरज, मुझे why should I been hurt that thing, मैं किसी चीज़ से हर्ट नहीं होता। बॉल हवा में, क्या हो रहा है, दो रन, दो रन आए हैं।
और टू।
देखो सूरज, एग्जैक्टली सबका अपना अपना ओपिनियन है। मुझे जो लग रहा है कि ठीक है, मैं कह रहा हूँ कि टीम कोई भी जीते, एंटरटेनमेंट होना चाहिए मैच में, इंटरेस्टिंग हो, मैच इंटरेस्टिंग होना चाहिए, एक इंटरेस्ट के साथ मैच उतना बना रहना चाहिए। मैं किसी की बात से कभी हर्ट नहीं होता।
होना भी नहीं चाहिए।
हर्ट होकर आप लोगों से हर्ट होकर कहाँ जाऊँगा, यही तो आप लोगों का प्यार है कि आप लोग लिटरली एक चीज़ के लिए।
कहाँ ही जाएंगे, कहाँ ही जाएंगे।
तो मैं आपकी पूरी जो आपने जो भी बात कही है, मैं उनका बिल्कुल तहे दिल से स्वागत करता हूँ, और साथ ही साथ मैं इस चीज़ का एक आभार व्यक्त करता हूँ कि आप लोग जिस तरीके से इतना प्यार आप लोग हम लोगों को दिखाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। वापस मैच की ओर बढ़ते हुए दसवें ओवर की चार गेंद हो चुकी है, छप्पन रन बन चुका है। अब तुम्हें क्या लग रहा है आखिरी की जो गेंद है इसमें क्या रन आएगा, एक या दो या कुछ नहीं?
सिक्स।
सीधा ही छक्का,
छक्का।
62 रन बनवाओगे तुम।
हम्म।
अब let's see देखते हैं।
देख लो, देखते रहो।
Ghulam Fatima बॉल डाल चुकी हैं और बॉल हवा में और एक रन, सत्तावन।
बॉल और एक हवा में और एक एक हाँ।
देखा मैंने जो कहा था कि पचपन छप्पन का वही रहा है। तो अब अगर बात करें दस ओवर में सत्तावन रन मात्र, अब बयालीस बॉलें बची हैं क्योंकि सत्रह ओवर का मैच है। तो अगली सात बॉलों में, ओ बयालीस बॉलों में तुम्हें क्या लगता है कितना जाएगा स्कोर? तुम्हारी भी जानेंगे, मगर पहले आप लोग भी जल्दी से बताओ कि आप लोगों के आने वाले अगले सात ओवर में यानी कि फोर्टी टू बॉल्स में कितना रन स्कोर करेगी आयरलैंड।
हंड्रेड।
जल्दी से कमेंट करके बताओ। सूरज, रमेश, बंगाली नेम वाले, मदन रावत और छोटू कुमार, संतोष कुमार, प्लीज़ जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कर कर बताइए कि अगले सात ओवर में आप लोग क्या लगता है कि आयरलैंड कितना स्कोर कर लेगी।
होस कुमार।
<coughs> लास्ट विकेट जो गिरा है ऑर्ला का, सत्रह गेंदों में बीस रन, काफ़ी अच्छा खेल रही थी, तीन चौके लगा चुकी थी।
हम्म।
मुझे लग रहा था कि एक अच्छे स्कोर को पहुंचेगा।
ये एक रन और आते हुए।
और ग्यारहवें ओवर की पहली बॉल पड़ चुकी है, अट्ठावन रन बन चुके हैं। अब ये देखना होगा कि क्या, अच्छा तुम्हें क्या लग रहा है कि कितना एक ये कहाँ तक जा सकता है स्कोर?
हंड्रेड।
हंड्रेड,
या
मतलब अगले सात ओवर में तुम कह रहे हो कि सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा सौ बनेंगे।
या
let's see के देखते हैं। और मैं बाकी एक का, काली सफ़ेद नीली पीली हरी डायरी वालों से कहना तो आप भी कमेंट करके बताइए कि आप लोग क्या लगता है कि आयरलैंड कितना बना लेगी। ग्यारह ओवर की दो गेंद पड़ चुकी हैं, उनसठ रन बना चुके हैं, तीन गेंद पड़ चुके हैं, उनसठ पर दो।
हम्म।
Let's see what's it's gonna be there. Uh, but if we talk about the voting, the people who said that uh, Pakistan have the chances to win the match by uh, 88% and 12% people are saying that Ireland can win the match.
hmm.
Still, there is a hope for Ireland. Let's see. Misfield हुई और दो रन खाते में और जुड़े आयरलैंड के, इकसठ पर दो। अच्छा, जैसे हम बात कर रहे थे खिलाड़ी की, Laura Delany के बारे में बात करें तो उनतीस वर्षीय खिलाड़ी है। मतलब इनकी अगर मैं बैटिंग बात करूँ, अब तक इन्होंने आठ सौ उनसठ रन बनाए हैं, ठीक है, उनतालीस मैचों में, जिसमें तीन बार अर्धशतक और एक बार शतक बना चुकी है।
हम्म।
और जो इनका हाईएस्ट है वो एक सौ नौ रन का है। स्ट्राइक रेट जो है सत्तावन का है, तो एवरेज वो जो बनता है बाईस दशमलव दो आठ समथिंग का कुछ बन जाता है। Let's see कि क्या होता है। तुम्हें क्या लगता है कि आज Laura Delany कितना एक स्कोर कर लेगी, क्योंकि अभी तक तीन गेंदों में दो रन बनाए हैं। क्या आज ये अपना अर्धशतक बना पाएंगे?
शायद छः सात।
यही कह दो ना कि अभी आउट हो जाए, छः सात बस।
नहीं, बस, क्योंकि आज पाकिस्तान जीतेगा ना।
नहीं यार,
हाँ।
अच्छा नहीं, देखो कोई भी जीते एंटरटेनमेंट होना चाहिए मेन तो, क्योंकि आयरलैंड भी इस टाइम जब देखा जाए ग्यारह ओवर में बासठ रन, समर अराउंड साढ़े पाँच सौ ऊपर का करंट रन रेट चल रहा है।
हम्म।
और Amy Hunter बहुत अच्छी फॉर्म में पैंतीस गेंदों में उनतीस रन बना चुके हैं, दो चौके लगा चुकी हैं। तो एक साइड थोड़े से एग्रेसिव प्लेयर हैं, एक साइड थोड़ी सी काम प्लेयर है। Laura Delany की बात करें तो बहुत कूल एंड काम होकर खेलती है। Amy Hunter भी उनमें से है, मगर Amy Hunter जिस फॉर्म में भी चल रही हैं, मुझे लगता है कि ये कम से कम आज अपना शतक तो बनाएंगी।
हम्म।
और आयरलैंड सम अराउंड एक सौ दस एक सौ बीस का स्कोर शायद खड़ा कर ले। Let's see,
ठीक है।
एक सौ दस तक कह सकता हूँ मैं, एक सौ दस एक सौ बीस, हाँ इसके बीच में।
हम्म।
Let's see क्या होता है। सत्रह ओवर, क्योंकि मात्र सत्रह ओवर का मैच है जिसमें से ग्यारह ओवर समाप्त हो चुके हैं। बारहवें ओवर की पहली गेंद पड़ चुकी है, तिरसठ रन बन चुके हैं दो विकेट के नुकसान पर। ये भी एक चीज़ है, अगर अच्छा विकेट ना गिरा होता ना तो पाकिस्तान पर कहीं ना कहीं वो प्रेशर बना रहता, मगर इस टाइम आयरलैंड पे भी थोड़ा प्रेशर है क्योंकि उनके ओपनिंग दो बेहतरीन बैट्समैन जो हैं वो आउट हो चुके हैं। तो जल्दी से आप लोग हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या लगता है कि आज आयरलैंड कितना एक स्कोर खड़ा करेगी। अब ये देखना होगा, तुम्हें क्या लग रहा है कि कितना होगा?
हम्म। वही hundred, hundred, five, ten, fifteen, thirty, fifty.
ऐसे करके तो इतनी तो बॉलें भी नहीं है।
<laughs>
खैर मजाक मजाक कर, होप देने में क्या जा रहा है, ठीक है ना, सही बात है। बॉल हवा में, क्या एक रन आते हुए आयरलैंड के खाते में, चौसठ पर दो आयरलैंड इस समय। आ, सूरज कह रहे हैं कि अंडर हंड्रेड। Let's see सूरज, क्योंकि हाँ हम ये कह सकते हैं बारह ओवर हो चुके, बारह ओवर की चार गेंद पड़ चुके हैं, तो कुछ ज़्यादा ओवर बचे भी नहीं हैं। और बॉल फिर से हवा में,
और ये वन रन।
एक और रन। मैं एक मिनट में आया,
कितने चले आप?
पानी का सेवन
ओहो, आपकी तबीयत खराब हो रही है लगता है मेरे को, पर इतनी इतनी, हाँ।
नहीं नहीं
तो देखते हैं आज कौन जीतता है। ये बॉल फिर से गिरती हुई और बारहवीं ओवर की पांचवी बॉल डलती हुई, देखते हैं क्या होता है इस बॉल में। ये आए हैं तीन रन। क्या शॉट है यार। बताइए यार कमेंट करके इस बार कौन जीतने वाला है, पाकिस्तान या फिर बताइए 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 आयरलैंड बताइए। और आपने लाइक नहीं किए कंप्लीट, लाइक करिए, आप लाइक करिए। या और आयरलैंड के होते हैं सिक्सटी एट रन, जिसमें टू विकेट ये गवा चुके हैं। और तेरहवीं ओवर की स्टार्ट होता हुआ।
जी हाँ, वहीं बात करें, हाँ वापस मैं आ गया।
हाँ हाँ, तुमने मारी एंट्रियाँ पर दिल में न बजी घंटियाँ। <laughs>
अच्छा, अगर बात करें तो अभी फ़िलहाल आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान के मैच में आयरलैंड अड़सठ रनों पे खेल रही है, दो विकेट के नुकसानों पे।
हाय हाय,
बारह ओवर हो चुके हैं और ये तीसरा विकेट आते हुए Laura Delany का।
वो लड़ाओ वो लड़ाओ।
तुम सही कह रहे थे, छह सात, ये तो छह पे ही चले गए।
हाँ, क्या हुआ?
अच्छे, तो सच में तुमने सही कह दिया कि Laura Delany आउट होगी ज़्यादा, कितना बनाएंगी तुमने छः सात का, तो, तो सही में छः पे चले गए। अच्छे जी, कभी कभी प्रेडिक्शन ठीक हो जाता है, कभी कभी।
अच्छा अच्छा अच्छा, काफी काफी।
अब मुझे जो लगता है कि मात्र अब पाँच ओवर बचे हैं, पाँचवें भी नहीं बल्कि चार ही बचे, क्योंकि पाँच ओवर चल ही रहा है, तेरहवा ओवर चल रहा है, सत्रह ओवर का मैच है और बारिश के कारण मैच स्कोर ओवर्स कम हुए हैं। पाँच दशमलव पाँच नौ का चल रहा है और जो बोल्ड मारा है Nashra Sandhu ने।
हम्म,
अगली खिलाड़ी मैदान में आ चुकी हैं Eimear Richardson. Eimear Richardson की अगर मैं बात करूँ तो अच्छी खिलाड़ी हैं, तैंतीस मैच खेल चुकी हैं, सॉरी टी ट्वेंटी में साठ मैच खेल चुके हैं, पैंतालीस इनिंग खेल चुके हैं, जिसमें इन्होंने पाँच सौ चौरानवे रन बनाए हैं, दो बार अर्धशतक बनाया, हाईएस्ट इनका तिरसठ का है।
बहुत अच्छी है। बनाए
स्ट्राइक रेट की अगर मैं बात करूँ तो तिरानवे है और एवरेज जो चलता है इनका वो है, बनता है सोलह दशमलव पाँच का।
तो नाइनटी वो है सिक्सटी।
अब let's see की देखना होगा क्योंकि जो पिछले खिलाड़ी आउट हुए हैं Laura Delany के, उनका भी हाईएस्ट स्कोर एक सौ बारह का था और एवरेज काफ़ी अच्छा था। अब ये देख रहा हूँ ये अभी तक
हम्म,
इस ओवर में
क्या होता है?
एक विकेट आया है, कोई रन नहीं आया है, अड़सठ रन हो रखे हैं।
हम्म,
तो ये देखना होगा भाई। सूरज बिष्ट कह रहे हैं कि उनके हिसाब से आते ही Eimear Richardson ने एक चौका जड़ा है पहली ही गेंद पे, opening with the four, opening with the four, क्या बात है।
एंड वो छक्का जड़ते हुए चौका।
अब अब लग रहा है बहत्तर रन हो चुके हैं आयरलैंड के,
हम्म,
मगर Eimear Richardson को बहुत ध्यान से खिलाऊं कि Nashra Sandhu ने अभी अभी एक विकेट लिया है और बोल्ड वो भी।
Let's see. और इनके साथ स्पेल करती हुई Nida Dar, जिन्होंने दो ओवर फेंके हैं, पंद्रह रन दिए हैं, कोई विकेट नहीं लिया है। यही Nashra Sandhu की बात करें तो इनका चौथा ओवर चल रहा है, सोलह रन दे चुकी हैं और दो विकेट ले चुकी हैं, दो अहम विकेट ले चुकी हैं। Laura Delany का भी इन्होंने ही लिया और उससे पिछला विकेट भी इनके ही नाम था। तो अब ये देखना होगा लेग बाय का सिंगल आते हुए, और इस टाइम आयरलैंड तिहत्तर रन तीन विकेट के नुकसान पर।
बॉल। ओ ये ग्रीन चौका।
तेरहवें ओवर की तीन बॉल डल चुके हैं और एक और बेहतरीन चौका, देखो जिससे भी बात हो रही थी, बेहतरीन चौका लगा दिया। सतहत्तर रन हो चुके हैं आयरलैंड के। अब
हाँ हाँ।
अब भी मेरा जो प्रिडिक्शन था एक सौ दस एक सौ बीस का, अभी उसके बीच में मुझे जाता दिख रहा है कि आज आयरलैंड शायद इतना तो बना ही लेगी
हम्म शायद।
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 देखो कह नहीं सकते। सूरज, अब आपको क्या लगता है, क्योंकि कहाँ अभी तक सिर्फ पचास साठ रन थे, मगर आ, अगर मैं बात करूं इमरान रिचर्डसन की, दूसरी Eimear Richardson की, तो दो गेंदों में चार रन आते ही चौके से ओपनिंग करी। वहीं Amy Hunter उनतालीस गेंदों में छत्तीस रन बना चुके हैं, तीन चौके भी जड़ चुकी हैं। तो लगता है मुझे कि आप लोग क्या लगता है जल्दी बताओ, क्योंकि अब मैच में थोड़ा सा एक आया है। आ,
हम्म
सूरज ने कहा कि अंडर हैंडेड, let's see कि देखते हैं कितना है। चार ओवर शेष बचे हैं। अब
कितने होते हैं देखते हैं।
तुम्हें क्या लग रहा है, तुम भी सौ कह रही हो या अब थोड़ा सा स्कोर सौ, एक सौ पाँच या एग्जैक्ट सौ?
सौ नहीं, सौ। नहीं, एक सौ पाँच और सौ के बीच में। एक सौ तीन, एक सौ दो, एक सौ एक।
Let's see कि देखना होगा कि क्या होता है। अभी मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूँ सत्रह ओवर तक मैं जिस हिसाब से भी चल रहे हैं तो एक सौ दस, मैं भी इतना ही कहूँगा, एक सौ दस के करीब का है। तेरह ओवर की समाप्ति के बाद आयरलैंड अठहत्तर पर तीन। करंट रन रेट जो चल रहा है छः का चल रहा है, एग्जैक्ट छः का चल रहा है। स्टूडियो में गर्मी बढ़ गई। अच्छा, पीछे से बैकग्राउंड म्यूजिक भी आया है।
हाँ हाँ। विकेट गए तो hundred under, otherwise
सूरज कह रहे हैं अगर विकेट गया तो under handed, otherwise it's one hundred five और hundred and ten.
ten.
Wide plus wicket,
White. Oh Hunter.
Amy Hunter. Suraj कहते ही वही हुआ, वाइड भी हुई और विकेट भी हुआ।
और विकेट भी गए।
स्टंप आउट हुई है।
ये थोड़ा सा अब लग रहा है, अब सूरज मैं कह सकता हूँ कि हाँ, अब मुझे लगता है कि अब जिस हिसाब से अब चार विकेट गिर चुके हैं तो उनहत्तर रन। डायरी वाले भाई साहब सेवेंटी नाइन उनहत्तर हो गए है ना, सेवेंटी नाइन उनहत्तर हो गए ना। <laughs> देख रहे हो, सेवेंटी नाइन या उनहत्तर को देख लो, सॉरी उनासी, माय बैड माय बैड यार, वो एक हिंदी थोड़ी सी ख़राब हो जाती है मेरी कभी कभी, क्योंकि जिस हिसाब से विकेट गिर रहे हैं तो मेरी हिंदी भी उस हिसाब से गिर जाती है यार। नहीं ऐसा ना करो, please do not do that thing कि you can not play, at least score some uh, handsome score should be there, uh, around uh, 110 and 115 should be there. So that then it's going to be a chasing match between Ireland versus Pakistan, because Pakistan is one of the very good team, whether it's a men's team or whether it's a women's team. It's they both in the both places they have played a very uh, बुलाया था तुम्हें?
हम्म,
अच्छा ना,
कुछ बातें लड़के के बीच में रहनी चाहिए,
ओह बातें कुछ अनकही सी।
कुछ अनसुनी सी।
खैर चार विकेट हो गए।
आहा,
अगले खिलाड़ी जो आई हैं रेबे, Rebecca Stokell.
स्टैम्प आउट।
Rebecca Stokell की अगर मैं बात करूं तो टी ट्वेंटी में इन्होंने एक, जैसे अभी इनका और 28 मैच खेले हैं जिसमें से उन्होंने 26 इनिंग्स खेले हैं, 378 रन बनाए हैं।
हम्म
हाईएस्ट स्कोर जो रह गया इनका 48 का है और स्ट्राइक रेट पचानवे का।
हम्म,
तो वहीं करंट एवरेज जो बनता है वो सत्रह दशमलव एक आठ का बनता है। तुम्हें क्या लगता है रिया कि क्या ये खड़ा कर पाएंगे एक अच्छा स्कोर?
शायद लगता है मुझे,
क्योंकि दो गेंदें ये भी खेल चुके हैं, एक भी रन नहीं आया है अभी तक।
देखते हैं शायद।
वाइड बॉल आई है,
ये भी वाइट बॉल।
Omaima Sohail बॉलिंग करती हुई।
हम्म,
पहली गेंद पर इनके वाइड हुई, वो विकेट भी वो स्टंप आउट हुई। दूसरी गेंद पे कोई रन नहीं आया है। तीसरी गेंद पर वाइड फेंकी है। अस्सी रन हो चुके हैं, तेरह ओवर की समाप्ति हो चुकी है।
ये भी वाइट।
चौथ फोर्टीन ओवर की पहली गेंद, मात्र अब तीन ओवर बचे हैं।
हम्म
अगर स्कोर अंडर हंड्रेड रहता है तो मेरे हिसाब से पाकिस्तान फिर स्टार्टिंग के दस ओवर में ही दस ओवर में ही आ, मैच को अपने नाम कर लेंगे। Let's see, देखना होगा। अभी तक इस ओवर में एक दो तीन चार, एक another wide. Omaima Sohail back to back wides देती हुई इस ओवर की चौथी वाइड है ये।
विकेट ज़रूर लिया है, गेंदें दो ही पड़ी हैं मगर चौथी वाइड है, यानी कि अब तक चार गेंदें, छः गेंदें पड़, पाँच सात गेंदें पड़ चुकी थी। अनादर तीसरी गेंद फेंकी इन्होंने और आठ रन दे चुके, सात रन दे चुके हैं, एक विकेट के नुकसान, एक विकेट का नुकसान भी दे चुके हैं आयरलैंड को। और आयरलैंड इस टाइम पिचासी पर चार। एग्जैक्टली इस वक्त मैं भी वही देख रहा हूँ कितनी वाइड, एक दो तीन चार पाँच, चार वाइड आई हैं इस ओवर में अब तक। चार रन तो ये, दो वैसे डबल लिए, दो रन जो है और एक सिंगल, सात रन दे चुके हैं अब तक पहले ही ओवर में। तीन, अगर पहला ओवर ही चल रहा है जिसमें सिर्फ तीन गेंदों में सात रन दे चुके हैं। Omaima Sohail का ये घातक साबित हो सकती हैं और एक और रन दिया है। अब तो बस ये है कि बस बॉल डल जाए। आयरलैंड छियासी रन हो चुके हैं, आठ रन आ चुके हैं इस ओवर में। मुझे लगता है कि ये अब अगली बॉल भी, मैं कहने वाला था अनदर वाइड बॉल, ओवर की पांचवी वाइड बॉल। Omaima Sohail शायद किसी दबाव में आते हुए कि किस तरीके का, मतलब जिस तरीके से, मगर पहले ओवर में किस तरह का दबाव, प्रेशर ठीक है, प्रेशर तो आयरलैंड पे इस टाइम क्योंकि उनके चार विकेट गिरे हैं, सत्तासी रन हो चुके हैं और क्या ही कहें। मगर एडिलेड वाले मैच में देखिए, उस मैच के बारे में भी बात करें तो वो भी मैं अपडेट आप लोगों के साथ अभी शेयर कर लेता हूँ। देखता हूँ let's see कि उस मैच में भी क्या हुआ है, वो भी एक इम्पोर्टेंट मैच था। अब देखते हैं,
कितना वाइट।
Let's see कि उस मैच के बारे में भी थोड़ी देर में देखते हैं कि वहाँ कुछ खास नहीं हो रहा है, अभी हार ही गए। मगर यहाँ बात करें कि भाई एक और चौका, Omaima Sohail ने इस ओवर पांच गेंदों में चौदह रन दे दिए हैं एक विकेट के नुकसान पर। तो लग रहा है बानवे। आखिरी गेंद फेंकी, दो रन इस ओवर में, भतेरे रन आ गए, भतेरे रन आ गए। लग नहीं रहा था कि Omaima Sohail ऐसा भी कुछ करेंगी, मगर अभी तक मैं बात करूँ तो इस ओवर में सोलह रन दिए उन्होंने, हाईएस्ट स्कोर दिया है, रन दिए हैं अभी तक।
Rebecca Stokell अब क्रीज पर अब बॉलर को फेस करती हुई Eimear Richardson. Eimear Richardson की एग्जैक्टली सूरज बहुत गंदा ओवर गया है, सोलह रन आया है, बहुत ज़्यादा गंदा ओवर चला गया। एक, एक लग रहा था कि सौ शायद बना है, मगर सोलह रन काफ़ी बड़ा एक, एक ये घातक साबित होगा ओवर। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर एक और ऐसा और आ गया तो आयरलैंड वापस मैच के अंदर हो सकती है, मगर अभी तक देखा जाए तो अब सिर्फ मात्र तीन ओवर बचे हैं, अट्ठारह गेंदें बची हैं। अगले अट्ठारह गेंदों में मुझे नहीं लगता।
जीतेगा भाई, जीतेगा पाकिस्तान, जीतेगा।
चलो ये भी सही है, ये भी ठीक है, मगर अभी तक आयरलैंड पिछले ओवर में
इतना गंदा। हम्म।
Omaima Sohail ने सोलह रन दिए हैं, एक पहले ही ओवर में सोलह रन।
हम्म। नो। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि कैप्टन अब दोबारा इन्हें कोई एक। आमिर अनवर ने अपने तीसरे ओवर की पहली ही गेंद पर चौका दे दिया, अट्ठानवे रन हो चुके हैं। पाकिस्तान प्रेशर लेती हुई,
अच्छा,
एग्जैक्टली प्रेशर ले रही है पाकिस्तान अब थोड़ा सा
लेना भी चाहिए, तभी तो जीतेगी।
रन दे रही है। अनदर फोर, अनदर फोर, एक सौ दो रन हो चुके हैं आयरलैंड के।
हाँ तो।
मात्र पिछले ओवर में सोलह, इस ओवर में चौ दो आठ रन आ चुके हैं, तो यानी कि समवेयर अराउंड चौबीस रन दे आ चुके हैं मात्र आठ गेंदों में।
हम्म। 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 देखते हैं।
क्या लगता है आप लोगों की ये तीसरा चौका आएगा या फिर कोई रन नहीं? क्योंकि Eimear Richardson छह गेंदों में तेरह रन बचा बना चुकी हैं और बैक टू बैक तीन चौके लगाए।
कोई रन नहीं आएगा शायद। शायद शायद नहीं आएगा।
अपील करती हुई और एक रन आया है।
ए,
गर्मी बढ़ गई स्टूडियो में हमारे,
यहाँ पर नींद वाले बंदे कुछ।
आ जाती है सबको भैया। देखो जिस हिसाब से बोरिंग हो गया कि बैक टू बैक आप देख सकते हो, पिछले ओवर में सोलह रन, इस ओवर में नौ रन, अभी तक पच्चीस रन।
हम्म।
आयरलैंड एक सौ तीन पर चार विकेट के नुकसान पर।
कोई यहाँ पर अपना होठ चबाते हुए, तो सर्दी हो रही है ना, ऐसे चबाना नहीं चाहिए। <laughs>
तो कैसे सीधा ऐसे करके ऐसे
ऐसे ऐसे नाक में।
हम्म हमारे कुछ वाले कुछ अलग ही हो जाते हैं। एक रन और आते हुए चार गेंदों में दस रन आ गए इस ओवर में भी।
हाय।
सत्ताईस रन
हम्म। ये बॉल
बॉल पड़ी है, अब क्या ये रन देगी या कोई रन नहीं। एक रन,
एक रन एक सौ पाँच।
करंट रेट छह से कूदकर सात दशमलव शून्य आठ पर जाता हुआ आयरलैंड का। पंद्रह ओवर की पांचवी गेंद पड़ चुकी, पांच गेंद पड़ चुकी हैं, आखिरी गेंद है। अब देखना होगा कि क्या आयरलैंड कितना एक स्कोर खड़ा करती है।
क्या होता है। हाँ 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 हाँ। ये बॉल पड़ते हुए और एक रन
एक रन और
एक सौ छः।
बारह रन आए इस ओवर के अंदर। पिछले ओवर में सोलह, इसमें exactly yes Pakistan is unpredictable, कर दिया इन्होंने काम। पिछले ओवर में सोलह, इस ओवर में बारह रन, अट्ठाईस रन बारह गेंदों में। ये तो बड़े लास्ट दो ओवर बहुत ही घातक साबित हो गए पाकिस्तान के लिए। कहाँ लग रहा था कि हंड्रेड के अंदर ही रहेगी, मगर अब मुझे मेरा प्रेडिक्शन होता ठीक दिख रहा है, क्योंकि अभी भी दो ओवर बाकी हैं और जो मैंने कहा था एक सौ दस एक सौ बीस का, मुझे लग रहा है कि वो हो सकता है।
हम्म।
आप लोगों को क्या लगता है कि अब पाकिस्तान अब आयरलैंड कितना बनाएगी? तुम्हें क्या लगता है? अब
एक सौ बारह।
एक सौ बारह, मतलब दो बारह गेंदों में सिर्फ छः रन की उम्मीद करते हो तुम। पिछले ओवरों की अगर देखे जाए तो अट्ठाईस रन भी दिए,
कोई बात नहीं, देखते हैं।
बैक टू बैक दो ओवर ऐसे आना। सोलह ओवर की पहली बॉल एक सौ सात, एक रन और ऐड हुआ, एक सौ सात रन हो गया आयरलैंड का।
एक रन। बॉल पड़ते हुए ऑन एयर, हवा में, और ये ये
बॉल हवा में, विकेट।
विकेट।
Eimear Richardson अपना विकेट गवा बैठी, हवा में
और यहाँ पर पैर गिरता हुआ विकेट के साथ।
शॉट उठाया, एक ऊंचे शॉट उछालने के चक्कर में आ, अपना विकेट गवा बैठी, कैच आउट का हो बैठी Eimear Richardson. Nida Dar इस टाइम थोड़ा सा सुकून की सांस लेते हुए कि तीसरे ओवर की आ, दो गेंदें पड़ चुकी हैं इनके, नादिया दर की, और इन्होंने एक विकेट लिया है सोलह रन के नुकसान पर। पाकिस्तान अब थोड़ी सी खुश होगी।
हम्म।
जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप लोग क्या लग रहा है कि अब आयरलैंड कितना स्कोर खड़ा कर लेगी। यदि आपने और RADIO SD 90.8 FM के चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लो।
लाइक करिए और लाइक भी कर दो।
साथ ही साथ हमें फेस फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे भी फॉलो कर लो। सुपर चैट के लिए आप हमें कहाँ कर सकते हैं?
या ये
इंस्टाग्राम के पेज पे जाके <laughs> शेयर डीएम। लड़की की हमारी एनर्जी खत्म हो गई थी, थोड़ी देर में लेट ही जाते तुम। तो मैंने कहा तो मैंने कहा क्यों नहीं एनर्जी लाई जाए। अब 120 से 121 बनने के चांसेस दिख रहे हैं। तुमको क्या लगता है कि कितना स्कोर खड़ा करेगी आज आयरलैंड? 112, मात्र 9 गेंदें बाकी और 108 रन अभी तक है बाकी।
चार
रात बाकी, बात बाकी,
हम करते हैं आपसे बात बाकी
बची हुई बाकी, बाकी बातें एक मैच के बाद
करते हैं हम आपसे ये बात।
आपके साथ आपके साथ only on radio S D 90.8 FM के लाइव यूट्यूब चैनल पे। यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। बॉल हवा में और एक और विकेट, एक और विकेट आ गया।
वाह में और विकेट कैच आउट
109 रन। कह रहा था ना मैं, Nida Dar अपनी फॉर्म में वापस आती हुई।
कैच आउट
तीसरे ओवर की आखिरी गेंद है, 18 रन दे चुके हैं अब तक तीन ओवर में और तीन विकेट, ओ, दो विकेट ले चुकी हैं।
हम्म क्या हो
सूरज देखो बड़ी सी अनप्रिडिक्टेबल हो ही गई है सच में पाकिस्तान। कहाँ एक इससे पहले वाले ओवर में आ, इतने दिए, आयरलैंड क्या ले आई थी, दो गेंदों में एक ही रन बना पाई। अब आई है Louise Little. अब let's see Louise Little क्या लिटिल रन पे आउट हो जाती कि ये लिटिल छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। Let's see Rebecca Stokell अभी नौ गेंदों में तेरह रन बना चुके हैं एक चौके की मदद से।
हम्म
तुम्हें क्या लग रहा है कि मतलब आ, कितना हो जाएगा?
हम्म बारह ज़्यादा से ज़्यादा होगा ही नहीं।
मतलब तीन रन और
हम्म एक रन आ चुका है। <clears throat> दो रन और चाहिए।
मेरे हिसाब से जाएगा स्कोर
हाँ
एक सौ पंद्रह से एक सौ अट्ठारह के बीच में,
नहीं जाएगा देखना।
क्योंकि एक भी चौका इस टाइम आयरलैंड को एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट दे सकता है।
हम्म
मगर अब आयरलैंड को ये भी पता चलेगा कहाँ पे पिच स्लो है।
मे बी वन सिक्सटी
सूरज कहते हुए कि मे बी वन सिक्सटीन, एक सौ सोलह बना सकती है। तो जो मेरा प्रेडिक्शन था वो तो ठीक हो गया पहला कि एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ दस वाला तो ठीक हो चुका। अब आखिरी ओवर बचा है और नादिया ने तीन ओवर में उन्नीस रन दिए अपने और दो विकेट भी लिए, दो महत्वपूर्ण विकेट भी लिए, बैक टू बैक विकेट, जिनमें एक अपने आप में
हम्म। एक रन आता हुआ। एक सौ ग्यारह।
मेरे हिसाब से भी ये एक सौ पंद्रह से एक सौ अट्ठारह के बीच का मुझे लगता है कि आयरलैंड कर सकती है। सात एक रन भी और आने के चांसेस आते हुए दिख रहे हैं। Let's see
देखते हैं।
ये क्या हुंग हुंग हो रही थी। Fatima Sana एक और रन खाते में जुड़ता आयरलैंड के।
एक सौ बारह। लेट भी सिंगल।
लेग बाय का आया है सिंगल, लेग बाय से सिंगल का रन आया है। बॉल पड़ी है तीसरी, सत्रहवें ओवर की तीन गेंद पर तीसरी गेंद एक और रन।
एक रन।
अब तक तीन गेंद फेंकी है, नहीं ये रन लेने की कोशिश हुई मगर अपील करी और ये विकेट रन आउट हो गई और आयरलैंड का सातवां विकेट भी चटकता।
विकेट। ये रन आउट।
अब मुझे नहीं लगता कि एक सौ पंद्रह भी शायद बने।
नहीं होगा, नहीं बनेगा।
Louise Little जैसे बात करते कि लिटिल टाइम के लिए टिकेंगी, लिटिल छोटा विकेट बड़ा धमाका है तो लिटिल टाइम के लिए ही टिकी, सिर्फ तीन गेंद खेल पाई और दो विकेट उड़ गए।
हम्म। हम्म।
एक सौ बारह रन आयरलैंड के, एक रन और आ गया, एक सौ तेरह रन हो गए। तीन गेंदे शेष बाकी। Nida Dar ने अब तक तीन ओवर डाले हैं, उन्नीस रन दिए हैं मगर दो विकेट लिए थे।
हम्म। हम्म।
अब यही Fatima Sana की बात करें तो चौथे ओवर की चौथी गेंद डालेंगी
हम्म।
और Mary Waldron आते हुए
बॉल जीरो।
एक बॉल और डली और एक रन और।
नहीं,
कोई रन नहीं। फील्डर को लगा कि वो रन हो गया, मगर उन्होंने उससे पहले ही रोक लिया।
एक बॉल और पड़ी। और ये ये ये
रेबेका ने अपने हाथ में लिया स्ट्राइक। अब इस ओवर में भी चार रन आ चुके हैं,
जीरो
एक विकेट लिया मगर उस पर एक रन भी चुराया। पांच गेंदों के सत्रह ओवर की पांच गेंदें पड़ चुके हैं। आयरलैंड एक सौ चौदह पर सात। सूरज जितना सोच रहे थे तो उतना भी नहीं। आखिरी गेंद पर अगर कोई चौका घुमा दे तो एक बात अलग हो सकती है। एग्जैक्टली जैसे मैंने कहा, कहते ही आखिरी गेंद पे चौका आ गया और एक सौ अट्ठारह, तो मतलब मेरा प्रेडिक्शन टिक रहा है, एक सौ दस एक सौ बीस के बीच में रहेगा स्कोर। सत्रहवें ओवर की समाप्ति के बाद आयरलैंड एक सौ अट्ठारह। ड्रिंक्स ब्रेक होने वाला है थोड़ी देर में। फर्स्ट हाफ ख़त्म होते हुए पाकिस्तान और आयरलैंड के बीच में मैच चल रहा है। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर आ, पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया।
बैट
आयरलैंड ने एक सौ अट्ठारह रन बनाए सात विकेट के नुकसान पर। बाकी हम आप लोगों के साथ पुनः जुड़ेंगे, तब तक आप लोग भी जाके अपना जलपान सेवन कर लीजिए। आप फिर आके करेंगे खूब सारे बात
आपके साथ,
only on radio S D ninety point eight F M के लाइव यूट्यूब चैनल पर। फिर आगे करते बैठते बात करेंगे।
जो करता है आपके दिल की बात,
क्या बात।
यही बात।
बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में 92 पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में 53 पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, बीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई में ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात अगली प्लेयर की यानी एमिर की अगर हम बात करें, 36 वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ। टी ट्वेंटी में 85 पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, 22 वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन टी ट्वेंटी में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड भी करती है। बहुत ज़्यादा एक तरीके से जैसे बोल सकते हैं कि अलग प्रदर्शन इनका हमेशा से देखने को मिलता है। Louise Little की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है और जिस तरीके से खेलती है तो वो ज़्यादातर चौंकाने वाला गेम होता है। आर्ले कैली की अगर हम बात करें, 28 वर्षीय खिलाड़ी है, ऑकलैंड में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर है और 47 पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी में, तो वहीं 67 पोजीशन ओडीआई में होल्ड करती है अपनी बॉलिंग के लिए। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आज मैच खेला जा रहा है, क्या हो सकता है, कौन सी टीम ज़्यादा आगे जा सकती है? जान, जाने की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और किसी ना किसी तरीके से एक विकेट तो हमेशा अपने हाथों पे ले ही लेती है। सोफिया की अगर हम बात करें, 25 वर्षीय खिलाड़ी है और बॉलर अपनी टीम के टी ट्वेंटी में अभी तक पोजीशन होल्ड नहीं करती है, लेकिन ओडीआई में नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वही बात की जाए अगले प्लेयर यानी लेह पॉल की अगर हम बात करें, 23 वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में एट्टी सेवन पोजीशन होल्ड करती है बॉलिंग के लिए और ओडीआई में सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अब अगले खिलाड़ी की यानी साउना की अगर हम बात करें, एक मुस्कान जो है इनकी हमेशा से अलग तरीके से देखने को मिलती है। जिस तरीके से बैटिंग करती हैं तो हमेशा मुस्कुराते हुए नज़र आती है। 30 वर्षीय खिलाड़ी है, लेकिन जो फुर्ती शरीर में देखने को मिलती है बैटिंग करते टाइम, फील्डिंग करते टाइम, तो वो एक युवा से कम नहीं। बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि आखिर आपको हमारी Commentary कैसी लग रही है। जैसे कि मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आज का जो मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो दोनों टीम्स हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वेल प्रिपेयर्ड है। जी हाँ, Pakistan Women Squad के सामने आज आयरलैंड वुमेन की टीम उतर रही है और काफ़ी ज़्यादा सुनहरा ये मैच आज होने वाला है। और ख़ास बात करें इस स्टेडियम की, यानी ये मैच जो आज खेला जा रहा है Gaddafi Stadium, जो कि Lahore में यहाँ पर ये स्टेडियम है। 1959 में स्टेडियम ओपन हो चुका था और 27,000 की इसकी कैपेसिटी है। Lahore में स्टेडियम है और मैं आपको खास बात इसकी एक और ये बता दूं कि यहाँ पर अभी तक 22 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं और जिनमें से 12 मैचेस बैटिंग टीम ने जीते हैं टॉस जीतने के बाद। जी हाँ, और वही 10 मैच वो टीम जीती है जिसने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग चूज़ की। फर्स्ट इनिंग का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो रहता है वो 161 तक जाता है और सेकंड इनिंग का 147 तक। तो वहीं अगर हम बात करें इस स्टेडियम के बाद आज के स्क्वाड की, तो स्क्वाड की अगर हम बात करें पहले पाकिस्तान की, मुबीना Muneeba Ali जो कि विकेट कीपर है पाकिस्तान की टीम में, काफ़ी शानदार प्लेयर है, 25 वर्षीय है, कराची में इनका जन्म हुआ और एटी फर्स्ट रैंक टी ट्वेंटी में होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए, तो थर्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए। ज़्यादा मैचेस अभी तक नहीं खेले हैं, लेकिन शानदार एक प्रदर्शन जो है इनका देखने को हमेशा से मिलता है। Bismah Maroof की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ, बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक टी ट्वेंटी में अपनी होल्ड करती है, तो वहीं बैटिंग में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बट और साथ में आपको बता दूं, राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल भी है। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर यानी Javeria Khan की, जो कि चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी है और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी है, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए, तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है, तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है। Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती हैं तो नज़र आती हैं। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore और पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की, यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए मैरी वाइल्ड रॉक की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर अब हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में एक अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में 53 पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और आज के मैच में जिस तरीके से खेलेंगी ये भी काफ़ी अलग होगा। Gaby Lewis की अगर हम बात करें, इक्कीस वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में थर्टी पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और ओडीआई में थर्टी फोर्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बहुत सारे युवाओं को आज हमें आयरलैंड की टीम में भी देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी बोल सकते हैं या फिर एक प्रेशर बन जाता है ऑटोमेटिक सामने वाली टीम में, क्योंकि नहीं पता होता कि आगे वाले प्लेयर का कौन सा वीक पॉइंट है और ख़ासकर जब वो युवा हो तो युवा को पढ़ना थोड़ा और ज़्यादा कठिन हो जाता है। ओरला की अगर हम बात करें, बीस वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है। राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। टी ट्वेंटी में सेवेंटी टू पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए और ओडीआई में ओडीआई में सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर की, यानी इमीर की अगर हम बात करें, छत्तीस वर्षीय खिलाड़ी है, डबलिन में इनका जन्म हुआ, टी ट्वेंटी में एटी फाइव पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और सेवेंटी थर्ड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में बैटिंग के लिए नाइन्टी फोर्थ तो बॉलिंग के लिए फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है। तो काफ़ी ज़्यादा अलग है तो ये दिखती है पहले से, क्योंकि जिस तरीके से मैच को बदलती है वो ज़्यादा उत्सुकता वाला रहता है। रिबिका की अगर हम बात करें, बाईस वर्षीय खिलाड़ी है और राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम उनका बॉलिंग स्टाइल है। नाइन्टी फोर्थ पोजीशन टी ट्वेंटी में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड भी करती है।
बहुत ज़्यादा एक तरीके से जैसे बोल सकते हैं कि अलग प्रदर्शन इनका हमेशा से देखने को मिलता है। Louise Little की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है और जिस तरीके से खेलती है तो वो ज़्यादातर चौंकाने वाला गेम होता है। आर्ले कैली की अगर हम बात करें, 28 वर्षीय खिलाड़ी है, ऑकलैंड में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर है और 47 पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी में, तो वहीं 67 पोजीशन ओडीआई में होल्ड करती है अपनी बॉलिंग के लिए। आपको क्या लगता है जिस तरीके से आज मैच खेला जा रहा है, क्या हो सकता है, कौन सी टीम ज़्यादा आगे जा सकती है? जान जाने की अगर हम बात करें, 19 वर्षीय खिलाड़ी है, बैटिंग ऑलराउंडर है और किसी ना किसी तरीके से एक विकेट तो हमेशा अपने हाथों पे ले ही लेती है। सोफिया की अगर हम बात करें, 25 वर्षीय खिलाड़ी है और बॉलर अपनी टीम के टी ट्वेंटी में अभी तक पोजीशन होल्ड नहीं करती है, लेकिन ओडीआई में नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वही बात की जाए अगले प्लेयर यानी लेह पॉल की अगर हम बात करें, 23 वर्षीय खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में एट्टी सेवन पोजीशन होल्ड करती है बॉलिंग के लिए और ओडीआई में सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए। तो वहीं बात की जाए अब अगले खिलाड़ी की यानी साउना की अगर हम बात करें, एक मुस्कान जो है इनकी हमेशा से अलग तरीके से देखने को मिलती है, जिस तरीके से बैटिंग करती हैं तो हमेशा मुस्कुराते हुए नज़र आती है। 30 वर्षीय खिलाड़ी है, लेकिन जो फुर्ती शरीर में देखने को मिलती है बैटिंग करते टाइम, फील्डिंग करते टाइम, तो वो एक युवा से कम नहीं। बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि आखिर आपको हमारी Commentary कैसी लग रही है। जैसे कि मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, आज का जो मैच है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो दोनों टीम्स हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वेल प्रिपेयर्ड है। जी हाँ, Pakistan Women Squad के सामने आज आयरलैंड वुमेन की टीम उतर रही है और काफ़ी ज़्यादा सुनहरा ये मैच आज होने वाला है। और ख़ास बात करें इस स्टेडियम की, यानी ये मैच जो आज खेला जा रहा है Gaddafi Stadium, जो कि Lahore में यहाँ पर ये स्टेडियम है। 1959 में स्टेडियम ओपन हो चुका था और 27,000 की इसकी कैपेसिटी है। Lahore में स्टेडियम है और मैं आपको खास बात इसकी एक और ये बता दूं कि यहाँ पर अभी तक 22 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं और जिनमें से 12 मैचेस बैटिंग टीम ने जीते हैं टॉस जीतने के बाद। जी हाँ, और वही 10 मैच वो टीम जीती है जिसने टॉस जीतने के बाद बॉलिंग चूज़ की। फर्स्ट इनिंग का यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो रहता है वो 161 तक जाता है और सेकंड इनिंग का 147 तक। तो वहीं अगर हम बात करें इस स्टेडियम के बाद आज के स्क्वाड की, तो स्क्वाड की अगर हम बात करें पहले पाकिस्तान की, मुबीना Muneeba Ali जो कि विकेट कीपर है पाकिस्तान की टीम में, काफ़ी शानदार प्लेयर है, 25 वर्षीय है, कराची में इनका जन्म हुआ और एटी फर्स्ट रैंक के टी ट्वेंटी में होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए, तो थर्टी नाइन्थ पोजीशन होल्ड करती है ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए। ज़्यादा मैचेस अभी तक नहीं खेले हैं, लेकिन शानदार एक प्रदर्शन जो है इनका देखने को हमेशा से मिलता है। Bismah Maroof की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore पंजाब में इनका जन्म हुआ, बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक टी ट्वेंटी में अपनी होल्ड करती है। तो वहीं बैटिंग में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। बट और साथ में आपको बता दूं, राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल भी है।
तो वहीं बात की जाए अगली प्लेयर यानी Javeria Khan की, जो कि चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं और कराची की है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी हैं। टी ट्वेंटी में फोर्टी थर्ड पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और फिफ्टीथ पोजीशन ओडीआई में अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। Nida Dar की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, पंजाब में इनका जन्म हुआ, पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी तक ले चुकी है इतने सारे मैचेस खेलकर। टी ट्वेंटी में थर्टी एट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए तो सिक्सटीन पोजीशन बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। तो वहीं ओडीआई में फोर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है और राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए अगले प्लेयर की यानी Omaima Sohail की अगर हम बात करें, पच्चीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन अपनी टी ट्वेंटी में बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं और ओडीआई में फोर्टी सेवन्थ पोजीशन और बॉलिंग में होल्ड करती हैं एटी फोर्थ पोजीशन। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आज हमें देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर का। Aliya Riaz की अगर हम बात करें, तीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी में फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन होल्ड करती हैं अपनी बैटिंग के लिए, तो वहीं ओडीआई में थर्टी सेकेंड पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं। Ayesha Naseem की अगर हम बात करें, काफ़ी शानदार ये भी खिलाड़ी अट्ठारह वर्षीय है, काफ़ी ज़्यादा युवा है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है और बैटिंग स्टाइल है राइट हैंडेड। जी हाँ, कई ज़्यादा युवा आज हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन युवाओं के साथ कई सारे अलग अलग चेहरे भी आज हमें देखने मिलेंगे। कई ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज आज हमें देखने को मिल रहे हैं और साथ साथ में कई ज़्यादा युवाओं को आज मौका भी दिया जा रहा है। Aiman Anwer की अगर हम बात करें, इकतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है, तो राइट हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है। सेवेंटी फर्स्ट पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है टी ट्वेंटी करियर में। Nashra Sandhu की अगर बात की जाए, चौबीस वर्षीय खिलाड़ी, टी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन, तो वहीं ओडीआई में फिफ्टींथ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती है। राइट आर्म हैंडेड बैटिंग इनका बैटिंग स्टाइल है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनका बॉलिंग स्टाइल है। एक मुस्कान के साथ जब भी मैदान में उतरती है तो नज़र आती है। Ghulam Fatima की अगर हम बात करें, सत्ताईस वर्षीय खिलाड़ी है, बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और कई सारे मैचेस अभी तक खेले हैं। ओडीआई में सिक्सटी फिफ्थ पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए होल्ड करती हैं, राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं, अपनी बैटिंग स्टाइल है और राइट आर्म लेग ब्रेक इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि पाकिस्तान की खिलाड़ी हैं, तीस वर्षीय है, पंजाब Lahore में इनका जन्म हुआ और बैटिंग ऑलराउंडर अपनी टीम की है। राइट हैंडेड बैटिंग करती हैं और राइट आर्म फास्ट मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। ओडीआई में नाइनटीन्थ पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के लिए। तो अभी तक कई सारे मैचेस तो खेले हैं, लेकिन जिस तरीके से मैचेस खेलती हैं तो कई ज़्यादा बदलाव करते हुए दिखती है। Sadaf Shamas की अगर हम बात करें, तेईस वर्षीय खिलाड़ी है, Lahore और पंजाब में इनका जन्म हुआ और बॉलिंग करवाती है अपनी टीम के लिए, राइट आर्म मीडियम इनका बॉलिंग स्टाइल है। तो वहीं बात की जाए Sidra Ameen की, जो कि कई युवाओं के साथ साथ कई बार हमें देखने को मिली है एक अलग अंदाज में जब भी ये खेलती है। नाइनटीन्थ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है। वहीं उसके बाद की जाए अब दूसरे स्क्वाड की यानी Ireland Women Squad की अगर हम बात करें, Laura Delany की अगर हम बात करें, कैप्टन है जो उनतीस वर्षीय है, एक मुस्कान इनके चेहरे पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। बॉलर अपनी टीम की काफ़ी शानदार और टी ट्वेंटी में सिक्सटीथ पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए होल्ड करती है और एटी सिक्स पोजीशन अपनी बॉलिंग के लिए। तो वहीं ओडीआई में थर्टी फर्स्ट पोजीशन अपनी बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए सिक्सटी फोर्थ पोजीशन होल्ड करती है। तो वहीं बात की जाए Mary Waldron की, जो कि कैप्टन के साथ विकेट कीपरिंग संभालती है, यानी विकेट कीपर बैट्समैन का रोल अदा करती है अपनी टीम के लिए। डबलिन में इनका जन्म हुआ, राइट हैंडेड बैटिंग करती है और टी ट्वेंटी में नाइन्टी टू पोजीशन होल्ड करती है बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए अभी तक कोई पोजीशन होल्ड नहीं की, क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा रुचि नहीं है। Amy Hunter की अगर हम, हम बात कर ले, सत्रह वर्षीय खिलाड़ी है, बहुत ज़्यादा युवा है, लेकिन ओडीआई में अपनी पहचान बनाई है। ओडीआई में फिफ्टी थ्री पोजीशन होल्ड करती है अपनी बैटिंग के साथ।
ये बहुत बढ़िया बेहतरीन चीज़ कर दिया आपने। अब मुझे लगता है कि राधा गरेवाल आप लोगों तक पहुंच चुके हैं। थोड़ा सा म्यूजिक का ऑप्शन दूर करके बताइए कि मेरे पीछे बैकग्राउंड में, बिल्कुल बेहतरीन सी चीज़। अरे ये पीछे से हमारा एक और बैकग्राउंड म्यूजिक आता हुआ आप लोगों तक।
मैं ज़रूर यही कहना चाहूँगा, पीछे जो अगर कुछ आप लोगों को थोड़ी अलग वॉइसेस आ रही हैं तो मैं उनके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। वो कुछ टेक्निकल ग्लिच आया हुआ है, उसको जल्दी से हम ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी चीज़। और यही बात करें तो अभी तक पाकिस्तान ने 26 रन बना लिए हैं तीन ओवर के बाद, और चौथे ओवर की पहली बॉल पड़ती, बॉल हवा में, और ये विकेट, पाकिस्तान ने अपना पहला विकेट खो दिया है Muneeba Ali के शक्ल में। बहुत ही अच्छे स्कोर कर रही थी, दस गेंदों में बारह रन बना लिए थे, दो विकेट भी ले लिए और दो चौके भी लगा दिए थे, मगर वहीं वहीं एरला कैली ने आते ही पहली ही गेंद पर विकेट ले लिया, चटका दिया पाकिस्तान का पहला विकेट। पाकिस्तान को पहला झटका लगते हुए Muneeba Ali की शक्ल में। भाई ये तो अब थोड़ा सा पाकिस्तान को आराम से खेलना होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं, अस्सी गेंदों में तिरानवे रनों की आवश्यकता है, कोई बहुत बड़ा एक स्कोर नहीं है, मगर बहुत ध्यान से खेलना होगा, क्योंकि अगर ज़्यादातर बैक टू बैक स्पीड से मैचेस वो गिरे, विकेट्स गिरे, तो वहाँ पे पाकिस्तान को ये लगेगा कि भाई थोड़ा सा मैच हाथ से जाता था, क्योंकि एक सौ उन्नीस रन का, एक सौ अट्ठारह रन का टारगेट दिया, एक सौ उन्नीस जीतने के लिए चाहिए हैं, एक सौ अठारह ड्रॉ करने के लिए चाहिए। तो आयरलैंड ने भी एक बहुत अच्छा, आखिरी के जो चंद ओवर पड़े हैं उनमें काफ़ी रन आए थे, काफ़ी रन आए थे, मगर मगर ऑर्ला की जैसे मैं बात करता कि एक बहुत अच्छी बॉलर भी हैं, जो इन्होंने पिछले ओवर में दो रन दो विकेट ओवर करे उन्होंने, जिसमें उन्होंने टोटल अब तक तेरह रन दिए। और वहीं आर्लेना कैली की बात करूँ, मैं इनके बारे में बता रहा था आप लोगों को कि एक बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हैं। इनकी अगर मैं बॉलिंग कैरियर की बात करूँ तो टी ट्वेंटी में अगर मैं इनके बॉलिंग कैरियर की बात करूँ तो चौदह मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें इन्होंने सत्रह विकेट लिए हैं और बारह रन पर बैक टू बैक दो विकेट लेने का इनका हाईएस्ट, मतलब इनका बेस्ट है। तीन जो स्ट्राइक रेट इनका बन जाता है वो बन जाता है सोलह दशमलव नौ चार का। इकोनॉमिक रेट जो बात कर रहे हो पाँच नौ शून्य का बनता है। तो ये देखना होगा कि क्या आज के मैच में क्या ये अभी जैसे उन्होंने पहली ही गेंद पर विकेट लिया है, दूसरी गेंद डाली है, कोई रन नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के कुछ ओवर्स मेडन भी गए थे। तो जो मुझे लगता है कि पाकिस्तान आज मैच शायद सत्रह ओवर से पहले समाप्त करने के इरादे से उतरी है। आप लोगों को क्या लगता है जल्दी कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया वहाँ करिए, क्योंकि वहाँ पे आप सुपर चैट भी कर सकते हैं। मैच के बारे में बात करते हैं, पिच रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं, वेदर से लेकर हर प्लेयर के इंडिविजुअल प्लेयर के बारे में बात करते हैं, डिटेलिंग में बात करते हैं, वहाँ ये बेहद ज़रूरी है। वहीं मैं बात करूँ तो अभी तक जो हमने टारगेट रखा था कि भाई आप पाँच सौ लाइक्स का तीन सौ सतासी हो चुके हैं, जल्दी से लाइक करिए प्लीज़, जल्दी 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 इसे चार सौ तो टिप्स कराओ यार, जल्दी करो, बाकी तो चलता ही रहेगा। बाकी मैं अगर बात करूँ तो अभी तक जिन जिन के कमेंट आए हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और आप लोग ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए। आप I hope आप लोग वापस आ चुके होंगे, अपना आप लोगों का भी लंच हो चुका होगा, तो आप लोग यहाँ अगर आकर बैठ गए हैं तो भैया प्लीज़ मैं आप लोगों से यही उम्मीद करूँगा कि आ, जल्दी से लाइक कीजिए।
और मुझे लगता है कि पाकिस्तान ये मैच सोलह पंद्रहवें ओवर तक समाप्त करने की कोशिश करेगा, क्योंकि 28 वो हो चुके हैं, 28 रन बन चुके हैं, एक विकेट के नुकसान भी हो चुका है पाकिस्तान को। चौथे ओवर की 4 बॉल डल चुके हैं और बॉल डली है। अब let's see कि क्या है रन। वाइड बॉल आई है, खाते में पाकिस्तान के एक रन और जुड़ा है एक्स्ट्रा का, वाइड बॉल। तो अभी तक आयरलैंड ने 2 एक्स्ट्रा रन दिए हैं, एक लेग बाय का और एक वाइड का। तो let's see कि क्योंकि मैं वहाँ बात करूँ पिछले ओवर जो पाकिस्तान जब बॉलिंग कर रही थी तो उन्होंने 16 में से 14 रन तो सिर्फ बैक सॉरी 8 रन तो वाइड के थे। अब ये देखना होगा कि क्या आयरलैंड की जो बॉलिंग स्ट्रैटेजी है वो किस तरीके की है, क्योंकि अभी तक रन रेट जो चाहिए वो चले 6 का, और अभी जो चल रहा है करंट रन रेट जो चल रहा है वो चल रहा है 7.57 का। तो रिक्वायर्ड तो 6.84 का है, मगर अभी जिस हिसाब से पाकिस्तान ने अपनी स्टार्टिंग ओपनिंग करी है तो 7.57 का कर रखा है और 29 रन बना चुके हैं। भले ही एक विकेट गिरा है मगर पाकिस्तान टीम पर कोई प्रेशर दिखता नहीं रहा है। वहीं जवे Javeria Khan की बात करें तो 9 गेंदों में 12 रन बना चुके हैं और ओह, हमें भी गर्मी लग जाती है कभी कभी, स्टूडियो का माहौल गर्म हो जाता है ना। ये एक और विकेट आ गया, Bismah Maroof का एक और विकेट। Bismah Maroof पवेलियन की ओर लौटती हुई। मैं जिस तरीके से बात करता कि आयरलैंड की टीम अब थोड़ा सा अपना बदला जरूर लेगी कि जिस हिसाब से आखिरी की ओवरों में उनके विकेट गिरे, मुझे ये उम्मीद थी कि आज आयरलैंड स्टार्टिंग में ज़रूर बदला लेगी और वही होना शुरू हो गया। Bismah Maroof आउट होती हुई, पाकिस्तान 29 रन पर है, 2 विकेट। अच्छा, इस ओवर की पहले ही गेंद पर विकेट आया, आखिरी गेंद पर विकेट आया। आर्ना कैले ने एक ओवर में सिर्फ 3 रन दिए और 2 विकेट लिए हैं, स्टंप आउट हुई हैं। थर्ड अंपायर की तरफ जब रिव्यू गया था तो देख रहे थे कि कैसे है, नहीं है, है नहीं, है नहीं, है नहीं, बट हाँ ये स्टंप आउट हुई, क्रीज पर पैर नहीं पहुंच पाया उनका। आप लोगों को क्या लगता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए हमें, आप लोगों को क्या लग रहा है जल्दी से। और साथ ही साथ में फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर लो जल्दी से। और 400 लाइक्स की ओर हम धीरे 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 बढ़ते हुए वहीं बात करें तो अभी तक आ, चार ओवर की समाप्ति के बाद पाकिस्तान उनतीस रन दो विकेट के नुकसान पर। करंट रन रेट जो चल रहा है सात दशमलव दो पाँच का चल रहा है, रिक्वायर्ड जो है छः दशमलव नौ दो का, यानी कि अठहत्तर गेंदों में नब्बे रन की अभी भी आवश्यकता है। देखो क्रिकेट में एक चीज़, जब ये ऐसे चेजिंग से रह रहे हैं तो बॉलें तो धीरे धीरे ही कम होंगी, रन एक दो चौका छक्का या फिर वाइड बॉल पड़ गई तो बॉल भी, बॉल तो वो सेफ हुई, रन भी आया और उस पर छक्का या चौका कुछ, तो फिर वो एक अलग चीज़ होती है, या फ्री हिट हो जाए, कुछ भी ऐसा हो जाए तो वो ना एक बड़ा सा अलग सा हो जाता है। फिलहाल बात अगर यहाँ करें कि आ, मैच की, तो पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है जिसमें पाकिस्तान ने उनतीस रन बना लिए हैं दो विकेट के नुकसान पर और आयरलैंड एक सौ अट्ठारह रन, एक आयरलैंड एक सौ अट्ठारह रन बनाए थे सात विकेट खोकर। वहीं बात करें तो Javeria Khan अपना विकेट बचा रखे और ग्यारह गेंदों पर बारह रन बना चुके हैं एक चौके की मदद से। और जिस हिसाब से देखा जा रहा है कि इन ओवरों में क्या चल रहा है, ये एक बड़ी आ, देखने की चीज़ होगी कि भाई कैसे होता है और कैसे नहीं होता। भाई फिलहाल अगर बात करें तो आ, पाकिस्तान रन नहीं बन रहे हैं इस ओवर में, अभी तक कोई भी रन नहीं बना है और दो विकेट खो चुकी है पाकिस्तान। लास्ट ओवर में दो विकेट आए तीन रन देकर। तो मैं वहीं अपनी टीम से भी उम्मीद करूंगा कि अगर यदि कोई खाना खाने जा रहा है या खाना खा के आ चुके तो वो लोग भी जल्दी से साथ में जुड़े। ओ हो हो, मेरा दिल दुख गया, तीसरी बॉल पर कोई रन नहीं, मेरा दिल दुख गया। पांच ओवर की तीन गेंद पड़ चुके हैं, उनतीस रन हो चुके हैं दो विकेट के नुकसान पर। क्या लगता है आप लोगों को? जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो करिएगा। हम वेट कर रहे हैं। नो बॉल पड़ी है और एक चौका भी आया है पाकिस्तान के खाते में। उनतीस से सीधा चौंतीस रन, पांच रन एक गेंद पर। नो बॉल हुई और उसी पर चौका भी लग गई, यानी कि अब फ्री हिट मिलेगी। फ्री हिट पर का ये रन बनाएंगे या टुकुर करके रह जाएंगे? फ्री हिट देखना होगा क्या करेंगे अपने फ्री हिट में।
फ्री हिट पे Javeria Khan बॉल को फेस करती हुई पवेलियन से Orla Prendergast भागती हुई आती हुई लड़की की क्या इस बार बॉल डाली है बड़ी ही खूबसूरती से और कोई रन नहीं। फ्री हिट का नुकसान हो गया है, नुकसान। फ्री हिट पर भी अगर एक दो रन ले लेते तो बढ़िया हो जाता, मगर फिर भी नो बॉल पे पांच रन तो आ ही गए, कोई दिक्कत नहीं, इतना तो चलता है। ओहो, ऐसे ज़्यादा खा लो ना तो यॉर्निंग बड़ी होती है ना। <laughs> लो जी, वाइड बॉल, ऑर्ला प्रेशर में आती हुई, स्टार्टिंग की तीन बॉल बहुत अच्छी डाली, फिर उसके बाद नो बॉल डाली, चार रन दिए, उसके बाद फ्री हिट पे कोई रन नहीं आया और अगली ही गेंद वाइड बॉल दे दी। यानी कि इस ओवर में अब तक छः रन आ चुके हैं, चार गेंदों में छः रन आ चुके हैं। करंट रन रेट धीरे धीरे और ऊपर जाता हुआ। आखिरी गेंद पर, पांचवी गेंद पर कोई रन नहीं, पाकिस्तान दो विकेट के नुकसान पर पैंतीस रन। अच्छा, बचपन में ऐसे ऐसे वो नहीं आया करते थे बचपन में भेलपूरी वाले स्कूलों में? ओहो ओहो, ये तो झटके से दे रही है भाई। तो भाई मैं आप लोगों से ज़रा ज़रूर उम्मीद करूँगा कि यदि आपने अभी तक radio S D nine point F M के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कीजिएगा। हम वेट करते हैं तो हार। साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करके डीएम में जाकर कमेंट सेक्शन बॉक्स और साथ ही साथ वहाँ पर आप हमसे डीएम भी कर सकते हैं, सुपर चैट भी कर सकते हैं, प्लेयर, मैच, हर चीज़ के बारे में, नेट प्रैक्टिस से लेकर प्लेयर के क्लब से लेकर टीम तक के बारे में सब बात करते हैं। वहीं बात करें वापस मैच की ओर बढ़ते, पाकिस्तान छत्तीस रन बना चुके हैं मगर दो विकेट गंवा चुके हैं पाँच ओवर की समाप्ति के बाद। आयरलैंड का सेकंड लास्ट ओवर बहुत अच्छा गया था, तीन रन हुए थे उसमें दो विकेट आए थे पहले और आखिरी गेंद पर, मगर इस ओवर में काफ़ी रन आए, सात रन आए। आ, एक नो बॉल पड़ी, चौका लगा, पांच वो हुए, फिर एक वाइड पड़ी, फिर एक रन और दिया आखिरी गेंद पर। सात रन आए इस ओवर में। पांच ओवर की समाप्ति के बाद पाकिस्तान छत्तीस रन दो विकेट के नुकसान भी हो चुका है।
आलन कैली को वापस उतारा गया है। क्या ये अपने पहले ही गेंद पर एक रन दिया? छठे ओवर की पहली गेंद पर एक रन आते हुए पाकिस्तान सेट्स बहुत ध्यान से खेल रही हैं नादिया दर, क्योंकि उनको पता है कि आलन केली ने पिछले ओवर में दो विकेट लिए थे, सिर्फ तीन रन देकर। वहीं Javeria Khan थोड़ा सा संभली है अब, क्योंकि उन्होंने दो चौके लगाए बैक टू बैक, उसमें सत्रह गेंदों में अट्ठारह रन बना चुकी हैं। स्ट्राइक रेट जो उनका चल रहा है एक सौ छह का चल रहा है। बॉल डाली है और एक रन और आया खाते में पाकिस्तान के। ओहो हो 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 ओ हो हो हो, अरे बाप रे, मैं तो डर गया, मैं तो डर गया। <laughs> कि अगर मैच की बात करें कि हाँ भाई मैं डर ही गया, देख रहा हूँ। छह ओवर हो चुके हैं, अड़तीस रन बन, छठे ओवर चल रहा है, सॉरी, अड़तीस रन बन चुके हैं, मगर दो विकेट जा चुके हैं। यहाँ आयरलैंड के स्टार्टिंग में दो विकेट जल्दी से नहीं आए थे, मगर जब आए तो बैक टू बैक आए। पचास के बाद ही आए, दस ओवर के बाद आने शुरू हुए थे विकेट, सॉरी आठवें ओवर के बाद। अब यहाँ अगर मैं बात करूँ तो पाकिस्तान को ये देखना होगा कि अब कोई विकेट ना गंवाए, स्कोर पर एक ध्यान दें, क्योंकि उनसठ बॉलों में इक्यासी रन की आवश्यकता है। एक और बॉल डली है और दो रन। आलन कैली इस टाइम चार गेंद फेंक चुके हैं, जिसमें चार गेंदों पर चार रन दे चुकी हैं। छठे ओवर की पांच गेंद समाप्त हो चुकी हैं और एक रन और आया खाते में, इकतालीस रन बना चुकी है पाकिस्तान दो विकेट के नुकसान पर। छठा ओवर की आखिरी गेंद है अब, क्या इस पर चौका, विकेट या कोई रन नहीं? क्योंकि सिंगल को तो काउंट करने में फ़ायदा ज़्यादा खास है नहीं, क्योंकि वो एक रन ही आना है, तो उसको देखते हैं अब इस गेंद पर क्या हुआ है। एक ही रन, बयालीस रन हो चुके हैं पाकिस्तान के, दो विकेट का नुकसान भी हो चुका है। नादिया दर दो बॉलों पर दो रन, वहीं Javeria Khan बीस बॉलों पर इक्कीस रन बना चुकी हैं अभी तक।
और अगर बात करें तो पिछले ओवर में छः रन, सात रन आए, सॉरी नहीं छः ही आए, सिर्फ छः रन आए हैं पिछले ओवर में। वहीं आयरलैंड काली को अब जो अगला अगर ओवर जब स्पेल पर शुरू करेगी तो उन्हें बहुत ध्यान से खेलेगा उनके साथ। अब जो बॉलर आ रही है, let's see कौन आ रहा है, आयरलैंड की कैप्टन किसको उतारती है मैदान में, अब ये देखना होगा। वहीं अगर मैं Nida Dar की बात करूं तो भाई इन्होंने टी ट्वेंटी में 122 मैचेस खेले हैं, जिसमें इन्होंने 107 इनिंग्स खेली हैं, एक हज़ार पाँच सौ उनचास रन बना चुकी हैं, सात बार अर्धशतक और इनका जो हाईएस्ट है वो 75 का है। स्ट्राइक रेट 101 के स्ट्राइक रेट से खेलती हैं। वहीं एवरेज जो है इनका 18.22 का, यानी कि एक सौ इकतालीस तो चौके और 24 छक्के जड़ चुकी हैं अब तक वो। पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चलते हुए सातवें ओवर की पहली गेंद पड़ चुकी है, 44 पर 2 पाकिस्तान। और बॉलर ऑर्ला फिर आई हैं, ऑर्ला को अब बहुत ध्यान से खेलना होगा, विकेट लेना होगा अगर मैच में अपना एक वापसी करनी है तो उस हिसाब से उन्हें बहुत ध्यान से खेलना होगा। और वहीं मैं बात करूं तो पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है। आयरलैंड ने 118 रन बनाए हैं, 118 रन बनाए हैं और पाकिस्तान को 119 रन जीतने की आवश्यकता है। The today's match is between Pakistan versus Ireland. The Pakistan have won the toss and they have elected to ball first and they have uh, played very well. They made uh, they took the 7 wickets on just in 17 overs. So let's right now, if I talk about the Pakistan batting right now, it's uh, 45 for 2. They have uh, scored 45 runs on the score of by the loss of two lose of loss of 2 wickets. The another four have been there from the Javeria Khan bat. Javeria Khan के बैट से एक और चौका आता हुआ और अब पाकिस्तान का स्कोर 49 का 2 विकेट के नुकसान पर। 7 ओवर की 3 गेंद पड़ चुकी हैं। मतलब लग रहा था कि जैसे पाकिस्तान अब थोड़ा सा अलग होकर खेलेगी। अच्छा चलिए, अगर Javeria Khan की बात करें तो भाई बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हैं। टी ट्वेंटी के अगर मैं इनकी उसकी बात करूं तो अभी तक इन्होंने 106 मैच खेले हैं और 100 इनिंग्स खेल चुके हैं, जिसमें इन्होंने 1899 रन बनाए हैं, 1899 रन बनाए हैं। तो बहुत ध्यान से खेलना होगा इन्हें। और 9 बार अर्धशतक और हाईएस्ट स्कोर जो है 74 का है।
अब वहीं बात करूँ स्ट्राइक रेट की तो तिरानवे दशमलव दो तीन का स्ट्राइक रेट है और एवरेज जो है इक्कीस दशमलव आठ तीन का है। पाँच बार पाँच छक्के और दो सौ ग्यारह चौकों की मदद से इन्होंने अट्ठारह सौ निन्यानवे रन बनाए हैं। चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी हैं, काफ़ी प्रॉमिसिंग बैट्समैन हैं, ठीक है, बॉलर तो ही अच्छी। वहीं अगर बात करें तो आ, इन्होंने अब तक तीन गेंदों में दो रन बनाए हैं। वहीं Javeria Khan ने बाईस गेंदों में छब्बीस रन बनाए हैं, तीन चौके लगाए हैं। क्या लगता है आप लोगों को कि पाकिस्तान आज आ, कितने ओवर तक मैच खत्म कर देगी? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर लीजिए और इसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके सुपर चैट भी कर सकते हैं, जहाँ पे हम मैच के बारे में, स्कोर, सब चीज़ों के बारे में आप लोगों के साथ बातें करते हैं। इस ओवर में चार आठ रन आ चुके हैं अभी तक। Orla Prendergast अभी तक आठ रन दे चुकी हैं सात ओवर की समाप्ति के बाद। मात्र अब सिर्फ दस ओवर बचे हैं, यानी कि साठ गेंदों में उनसठ रनों की आवश्यकता है पाकिस्तान को, उन्यासी रनों की सॉरी आवश्यकता है। कभी कभी गाने का मन करता है, क्या खूब लगती हो, बड़ी सुंदर दिखती हो, अगर ढंग से खेल ले टीम। मगर एक और वाइड बॉल दे दी, इक्यावन रन का बात है। मतलब दोनों टीमों ने लग रखा है कि इक्यावन वाइड बॉलों का पूरा हिसाब बना रखी है और कोरा मोरे बॉलिंग मोराई बॉलिंग पर है। वहीं इनकी टी ट्वेंटी कैरियर की अगर मैं बात करूं, बॉलिंग की अगर इनकी बात करूं तो सोलह मैच खेल चुकी हैं जिसमें पंद्रह इनिंग और बीस विकेट ले चुकी हैं और इन्होंने अब तक तीन विकेट एक ही बार लिए हैं और पांच विकेट चटकाने वाली भी ये पहली ही है। <coughs> माफ़ कीजिएगा। यही एक चीज़ है कि अगर मैं बात करूं तो भाई मैच बड़ा ही एक अलग उस पर चल रहा है। इंडिया पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है। पाकिस्तान ने बावन रन बना लिए हैं मगर दो विकेट भी खो दिए हैं अपने आठवें ओवर की पहली गेंद पड़ रही है। वहीं अगर करंट रन रेट की बात करें तो सात दशमलव दो छः का दो छः का करंट रन सात दशमलव सात नौ का करंट रन रेट चल रहा है। रिक्वायर्ड जो है छः दशमलव नौ तीन का। तो मैच पाकिस्तान के पलड़े में जाता दिखता हुआ दिख रहा है। अगर आयरलैंड को मैच में वापसी करनी है तो कम से कम दो से तीन विकेट अभी और चटकाने होंगे। क्या लगता है आपको कि क्या ये हो सकता है? जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। बॉलर फिर से रुक गए हैं, अब ये देखना होगा कि क्या होगा। क्या कोरामरी की ये कोई स्ट्रैटेजी है या क्या है, ये तो वक्त ही बताएगा, आने वाली गेंदें ही बताएंगी कि क्या है। पंद्रह गेंदों में अट्ठारह रन आ चुके हैं अब तक। लास्ट पंद्रह गेंदों की अगर मैं बात करूं तो दस ओवर तक मेरे हिसाब से पाकिस्तान जिस हिसाब से खेल रही है
वो मैं मैं बता दूंगा आपको।
सत्तर बहत्तर रन बना सकती है, क्योंकि काफ़ी अच्छे स्कोर खड़ा कर रही है पाकिस्तान। पर स्टार्टिंग में ही भले ही विकेट गए, मगर ओपनिंग जो शुरू करी थी वो बहुत अच्छी स्ट्रांगली ओपनिंग शुरू करी थी। तिरपन रन बना चुके हैं पाकिस्तान, दो विकेट भी हो चुके हैं। पाकिस्तान तिरपन पर दो, सात दशमलव चार यानी कि आठवें ओवर की चार गेंद पड़ चुके हैं, कोई रन नहीं आया है। पहले इस ओवर में पहली गेंद वाइड आई, फिर दो, फिर एक रन आया, फिर कोई रन नहीं, फिर एक रन, अब कोई रन नहीं। आखिरी की गेंद पड़ी है, इस पर भी रन आ गया है। पांचवी गेंद पर भी रन आया है आठवें ओवर की। पचपन गेंदों में पैंसठ रनों की आवश्यकता है पाकिस्तान को। अब रन रेट बढ़ गया है, रिक्वायर्ड रन रेट जो है वो चाहिए सात का, करंट जो चल रहा है छः दशमलव आठ नौ का। तो यही एक चीज़ है कि मैच में चीज़ें बहुत ऊपर नीचे होती रहती हैं। जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। और इसके अलावा आप हमारे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर कर डीएम में जाकर, कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाकर आप हमें डीएम भी कर सकते, डीएम कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें, क्योंकि वहाँ पर हम आपके साथ सुपर चैट में भी बात करेंगे। अब ये देखना होगा कि क्या मैच कितना इंटरेस्टिंग होने वाला है। पाकिस्तान ने चौवन रन बना लिए हैं दो विकेट के नुकसान पर। दो विकेट के नुकसान पर चौवन रन बना चुके हैं पाकिस्तान अभी तक।
और बस मैं यही कहूँगा कि आ, मुझे रिया आप लोगों के साथ फिर जुड़ के, रिया मुझे दो मिनट दो, मैं आया।
कि कि या क्या बताऊँ? अच्छा, पाकिस्तान के 54 मिनट <coughs> विकेट नहीं, रन रन सॉरी निकल गया था मेरे मुंह से, छूट गया था, मैं क्या करूं, कैसे करूं।
दो रन दो विकेट ज़्यादा है।
और ये बॉल, ये एक रन आता हुआ, तो पाकिस्तान के होते हैं 55 रन 2 विकेट्स। तो क्या लगता है दोस्तों, जीतेगी भाई जीतेगी, पाकिस्तान जीतेगी, यही होगा ना। और उनका करंट रेट है 6.73 और ये बॉल जाती हुई ये 0 रन, मे बी 160 हम्म पाकिस्तान के, अदरवाइज यार कमेंट करो, लाइक करो। देखो यार तुमने फोर चार सौ लाइक्स नहीं करे, मैं बोल रही थी ना मैं रिप्लाई दूंगी। तो ये एक रन जहाँ पाकिस्तान के होते हैं 56 रन 2 विकेट्स और <clears throat> उनका करंट रेट हो चुका है 6.59। ये बॉल पड़ती हुई और बॉलर स्टॉप। यार कमेंट करके बताइए कौन जीतेगा, क्या लग रहा है आप सबको। एक रन यहाँ होते हैं 57। <clears throat> देखते हैं क्या होता है, कौन जीतता है। ये बॉल जाती हुई फिर से और ये एक रन और, और ये होता है 58 रन 2 विकेट। मेरे को लग रहा है जीतेगी भाई जीतेगी, पाकिस्तान जीतेगी। यार आज मेरी बैट लगी हुई है भैया से, तो पाकिस्तान तुम्हें जीतना ही होगा, वरना ये 59 होते हुए एक रन। कमेंट करके बताइए दोस्तों कौन जीतेगा, आपको क्या लग रहा है, पाकिस्तान जीतेगी या ईरालैंड जीतेगी? ईरालैंड बताइए दोस्तों, बताइए। और देख रही हूँ मैं आप कमेंट नहीं कर रहे हो, हेलो तो बोल ही सकते हो।
ड्रिंक ब्रेक, ये होता है ड्रिंक ब्रेक। अभी हम आपको थोड़ी देर में बताएंगे, अब ड्रिंक ब्रेक चलता हुआ <clears throat> हो जानकारी देंगे आपको। ड्रिंक ब्रेक,
एक चेयर दे दो। इसकी तो काट दे।
यहाँ पर ड्रिंक ब्रेक चलता हुआ।
लगा।
लगा डाल लगा लिया और नो देता।
ग्यारह। ग्यारह। नौ। दस। नौ। दस। नौ।
ड्रिंक्स ब्रेक दो मिनट का, लेट्स सी, ढाई मिनट का, बल्कि ढाई मिनट का ड्रिंक ब्रेक है।
दस। नौ।
आ, पाकिस्तान ने 59 रन बनाए हैं दो विकेट पर खोकर अभी तक नौ ओवर की समाप्ति के बाद। मात्र अब ग्यारह ओवर्स हाथ में है।
दस।
क्या लगता है? लेट्स सी. ड्रिंक्स ब्रेक चलता हुआ।
नौ।
118 रन बना बनाए थे आयरलैंड ने।
कौन?
जल्दी से हमें कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को क्या लगता है कि आज क्या होने वाला है,
नौ नौ
पाकिस्तान किस ओर तक।
नौ नौ
जहाँ तक मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि पाकिस्तान अब,
तीन सोलह। नहीं नहीं गन में है ना हम्म?
और वापस मैच शुरू हो गया और दस ओवर की दो गेंद पड़ चुकी है।
हाँ
लेग बाय का एक और सिंगल आता हुआ, पहली बॉल पहली बॉल पर कुछ नहीं आया, दूसरी गेंद पर लेग बाय का सिंगल आया है।
नौ। पंद्रह।
नो बॉल भी हुई, प्लस लेग बाय का सिंगल भी आया है। इस बॉल को नो बॉल करार दिया गया है। फ्री हिट मिलेगी अब। Let's see free hit पर क्या करते हैं Nida Dar और Javeria Khan क्रीज पर। Nida Dar की अगर मैं बात करूँ तो 11 बॉल खेलकर 8 रन बना चुकी हैं और वहीं Javeria Khan 31 गेंदों पर 31 रन बना चुके हैं। ये फ्री हिट है। अब फ्री हिट कौरा मरई अब फ्री हिट के लिए बॉल डालेंगी और बॉल डाली है।
रात में है रात के नौ का। हाँ
कुछ
क्या है अभी तो वही रेट है।
खेलने की कोशिश करते हुए एक रन आया है। फ्री हिट पर सिर्फ एक रन आया है, यानी कि 2 रन आए थे पिछले बॉल पर। तो अब पाकिस्तान 62 रन 2 विकेट के नुकसान पर 9.2 यानी कि 10 ओवर की 2 बॉल डाल चुके हैं। अब ज़्यादा ओवर बचे नहीं हाथ में। 46 गेंदों में 57 रनों की आवश्यकता। करंट रन रेट जो चल रहा है 6.64 का चल रहा है। रिक्वायर्ड जो चाहिए वो है 7.43 का। तो पाकिस्तान को यहाँ थोड़ा सा अब ध्यान रखना होगा कि किस तरीके से मैच क्या से खेलना है।
वो है भाई जो इसके साथ आया था। अनुज की अनुज की।
मैं वहीं बात करूँ तो इस टाइम आयरलैंड 118 रन बना चुकी है, बनाए थे। 119 रनों का लक्ष्य दिया था पाकिस्तान को जीतने के लिए, जिसमें पाकिस्तान ने अब तक 63 रन बना ली हैं 2 विकेट के नुकसान पर।
सोनू आ गया अभी बैग चेंज पाल है।
आप लोगों को क्या लगता है जल्दी से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कीजिएगा। बॉल हवा में और ये बेहतरीन छक्का। Pakistan is now on 69 runs with the, by the loss of 2 wickets. मुझे लगता है 10 ओवर के समाप्ति तक पाकिस्तान 70-72 जो मैं कह रहा था वो हो सोच रहा था वो ही होता दिख रहा है। ओवरथ्रो का एक और रन ऐड हुआ।
पंद्रह सौ की प्लम्बिंग
11 रन आ गए इस ओवर में अभी तक। आयरलैंड थोड़ा सा प्रेशर में आती हुई, काफ़ी प्रेशर में, थोड़ा सा प्रेशर में आती हुई आयरलैंड।
और एक बार रेडियो में
कौरा मरे ने अभी तक 10 ओवर की समाप्ति के बाद पाकिस्तान 70 रन 2 विकेट के नुकसान पर। करंट रन रेट जो चाहिए चल रहा है वो सात का, और जो चाहिए वो भी सात का चाहिए, यानी कि बयालीस गेंदों में उनचास रनों की आवश्यकता है पाकिस्तान को।
तुझे चौबीस डैश के साथ देना है ना मुझे।
अब क्या लगता है आप लोगों को जल्दी से देख कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और जहाँ तक हमने एक रखा था कि यार लाइक पाँच सौ टच हो जाने चाहिए एटलीस्ट, वो तो कीजिएगा। बाकी आप हमें इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं सुपर चैट के लिए, वहाँ मैच से रिलेटेड लेकर सारी बातें करते हैं, चाहे पिच के बारे में बात हो, चाहे फिर वो आ, हम लोग मैच के बारे में कोई भी बात करनी हो, प्लेयर्स के बारे में, उनके क्लब्स के बारे में, उनके टीम के बारे में। आ, लगता है ज़ुकाम हो गया है, कोई बात नहीं, चलता इतना तो, मगर टेंशन लो, एंटरटेनमेंट में कमी नहीं आएगी।
एक हाँ। ठीक है।
वहीं बात करें तो दस दशमलव एक ओवर यानी कि ग्यारहवें ओवर की पहली बॉल पड़ चुकी है और एम आर रिचर्डसन आ चुकी हैं। एम आर रिचर्डसन एक बेहतरीन बैट्समैन भी हैं और साथ ही साथ एक बहुत उम्दा बॉलर है। वैसे मैं इनके बारे में अगर बात करूँ तो तैंतीस मैच खेल चुके हैं अब तक, अट्ठाईस, जिसमें से अट्ठाईस इनके लिए छब्बीस विकेट ले चुके हैं। जो इनका बेस्ट है वो तेरह रन देकर पाँच विकेट लिए हैं इन्होंने,
और सुधीर तेरह सौ।
तेरह रन देकर पाँच विकेट लिए हैं। तो ये थोड़ा सा एक पाकिस्तान के लिए घातक साबित हो सकती हैं। खैर वो तो वक्त बताएगा। पहले ही गेंद पड़ी है जिसमें इन्होंने अभी तक
सचित
एक रन दिया है और एम आर रिचर्डसन फिर से रुकी हैं।
इस पर भी ड्रेस ही है तेरह सौ।
बॉल डल गई है दूसरे दूसरी ग्यारहवें ओवर की दूसरी बॉल डल चुकी है, कोई रन नहीं। पाकिस्तान इकहत्तर पर दो, ग्यारहवें ओवर की दो गेंदों के बाद।
विकास बोला विकास।
अब यही देखना होगा करंट रन रेट जो चढ़ा छः दशमलव आठ सात का चल रहा है और रिक्वायर्ड जो चढ़ा है सात दशमलव दो शून्य का चल रहा है।
जो राजवंशी स्कूल देखा।
अब वहीं अगर मैं बात करूँ तो पिछले ओवर में काफ़ी सारे रन आए थे।
क्या नाम है राजवंश जहाँ टंकी है।
वहीं बात
देख लूँगा।
वहाँ राजवंशी स्कूल
वहीं बात करें तो इस ओवर में अब कॉर मुरे ने अब तक दो ओवर फेंके थे, पिछले जो बॉलर थी उनके बारे में बात कर रहा हूँ कि दो ओवर में चौदह रन फेंक, दो ओवर दिए उन्होंने करे और चौदह रन दिए साथ साथ।
बड़े पीछे जा रहा मेरे शॉप ना रहा जहाँ डीसी पब्लिक है।
वहीं मैं रिचर्डसन की बात करूँ तो ये उनका दूसरे ओवर की तीसरी गेंद है जिनमें अब तक इन्होंने मात्र अभी तक सात रन दिए हैं।
वहीं पे पहुँच गया डीसी राजवंशी स्कूल से टंकी क्या नाम है? परम बलीग।
बॉल हवा में,
इस पे तेरह सौ रुपये।
एक रन खाते में जुड़ता हुआ पाकिस्तान के। ग्यारहवें ओवर की चौथी बॉल डली है, पाकिस्तान तिहत्तर पर तीन, तिहत्तर पर दो, सॉरी मुझे ऐसा लगा तीसरा भी चला गया विकेट।
एक गजेंद्र।
खैर
भाई
देखते हैं क्या होता है।
कुर्ती पहन की सिद्धेश्वरी वालों की। हम्म।
सैंतीस गेंदों में छियालीस रन की आवश्यकता, रिक्वायर्ड सात दशमलव चार छः का और करंट जो चढ़ा छः दशमलव सात चार का।
एक पापा का।
तो पाकिस्तान को अब थोड़ा सा एक स्कोर में तब्दीली करनी पड़ेगी। अच्छे से दो चार चौके लगे, बॉल डली है ग्यारहवें ओवर की सेकंड आखिरी गेंद पड़ी और एक रन, पाकिस्तान चौहत्तर पर दो, ग्यारहवें ओवर की समाप्ति के बाद।
कितने हो गए?
तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह
एक लिख सनी का।
एक
सिद्दीक का।
एक
एक लिख ममता का।
जल्दी से आप हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को क्या लगता है कि आज पाकिस्तान का क्या होने वाला है, क्या वो मैच जीत पाएगी, क्योंकि जिस हिसाब से भी खेल रही है रिक्वायर्ड रन रेट जो चाहिए वो आठ के करीब का टच होने वाला है, हो ही गया एक तरीके से देखा जाए तो।
एक लिख
और करंट जो चल रहा है वो चल रहा है सिर्फ पौने सात का, तो ये थोड़ा सा एक
दीपक शर्मा हो गया ना, यहाँ से मैच कर इधर से।
थोड़ा सा एक ऐसा हो जाएगा कि क्या पाकिस्तान को, कि पाकिस्तान अब टुक टुक करके खेल रही है।
मोनू हो गया, विक्रांत हो गया, सागर
एक जो एक एग्रेशन था जो स्टार्टिंग में दिख रहा था कि कहाँ तीन ओवर में चौदह पच्चीस रन थे, अब वो दिख रहा है कि वो बड़ा एग्रेशन ख़त्म हो रखा है।
मोहन अजय हो गया।
Pakistan need at least two boundaries and one six to get in the match back. दो रन और खाते में जुड़े और सदिकल सदाक ने दिल भेजे हैं और गुलाब भेजे, धन्यवाद। और ये तीसरा विकेट गिरा है पाकिस्तान का, रन आउट हो गए Laura Delany के दूस, दूसरे ओवर की, पहले ओवर की दूसरी ही गेंद पर एक विकेट आया है।
नरेंद्र है ना,
आप लोगों को क्या लगता है जल्द से कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक रेडियो की जो ऐप है उसको डाउनलोड नहीं किया उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं आप प्ले स्टोर पर।
मोहन भी है, विनोद है, सागर है, नीता, साहिल,
साथ ही साथ आप हमारे को लाइव सुन सकते हैं radio S D ninety point eight F M Muzaffarnagar लिख कर गूगल पर आप हम लोगों को वहाँ पर भी लाइव सुन सकते हैं, हमारे शोज़, हमारी सब चीज़ें।
Aniket.
बाकी मैं वहीं बात करूँ तो अभी तक पाकिस्तान ने चौहत्तर रन बना लिए हैं तीन विकेट के नुकसान पर, जिसमें पाकिस्तान ने बारहवें ओवर, आयरलैंड ने बारहवें ओवर की दूसरी गेंद ही फेंकी थी Laura Delany के।
अनिकेत का भी लिख दे, अनिकेत भी है, अजय का मैंने लिखा, विकास हो गया, सुखीत हो गया, सुनील हो गया, सुनील एक लिख यशपाल, यशपाल लिख, यशपाल, हाँ यशपाल।
क्या नाम है?
ये वहाँ है संगल में। ये जी गुलबार, ये भी संगल में है। एक जी सोनू संगल में।
है
हाँ तो बस यही है।
ये तो ड्रेस में से गया हुआ।
सोनू से गया हटा।
हम्म।
अरे ये तो वो है जिसका सर ने हिसाब करा था, एक सोनू मैंने रखा था बाद में।
सर ने किसका हिसाब करा?
तीन विकेट गिर चुके हैं पाकिस्तान के।
जो ड्रेस मोहित ने उससे से लेके किसी और ने दे दी तो दे दी, जो दूसरा है नहीं इसमें नहीं तो मेरा ये।
Javeria Khan अपना विकेट गवा बैठे।
ये सोनू कौन है?
ये सोनू दूसरा है जो मैंने रखा। सोनू दो है, एक सोनू बालियान।
Javeria Khan से उम्मीदें थी कि वो थोड़ा सा एक स्कोर आ, खड़ा कर लेंगे, मगर
सोनू। सोनू था।
अरे इसमें था ना अक्टूबर में, इसका हिसाब करके भेज रखा था।
और बारहवें ओवर की तीसरी गेंद पड़ चुकी है।
ये तो सोनू संगत।
हम्म।
आयरलैंड वापस मैच में अपना एक बढ़त बनाती हुई, क्योंकि तैंतीस गेंदों में चवालीस रनों की आवश्यकता, एग्जैक्ट दस बॉलें ज़्यादा।
उसके बाद एक सोनू और है जो दिन में है। सोनू दो है संगल में इस बार। भाई मैं कह रहा एक तो हमने ड्रेस नहीं इसको दी थी यशपाल को, और इसके अलावा एक ड्रेस गुलबहार को दी थी तुमने, और एक सोनू को दी थी।
इसमें हमने कोई सोनू नहीं करा।
सोनू ये जो अरे तो गुलबहार से था मैं
अच्छा, अगर मैं बात करूँ Laura Delany की, तो भाई मैं इनके बारे में अगर जितनी भी बात करूँ तो देखो, इनकी अगर बॉलिंग के बारे में बात करूँ तो बॉलिंग की इनकी जो टी ट्वेंटी का जो इनका कैरियर है वो इन्होंने अब तक तिरासी मैच खेला जिसमें उनसठ इनिंग्स खेल चुके हैं, बावन विकेट ले चुकी हैं।
तो किसी और ने दे रखी थी तुमने वो। तो गुलबहार को तो मैंने दी थी ना।
जो इनका बेस्ट है वो पंद्रह गेंदों पंद्रह रन देकर तीन विकेट का, अब तक तीन विकेट का जो बैक टू बैक तीन विकेट का जो होता है ये उसे दो बार ले चुके हैं, तो थोड़ा ध्यान से खेलना होगा।
अच्छा उनकी है, ठीक है, जो हमने पहुंचाई थी, ठीक है। और अंशुल पे किसकी है? ठीक,
ये कौन सा सोनू जिसका हिसाब करा? इस पे मैंने कोई सितंबर में कोई हिसाब नहीं हुआ सोनू।
ये दूसरा है। ये है तो सोनू बालियान साथ आज रे, क्यों नहीं है यो?
ये तो बालिया में लगा। और और
वही है यो जिसका हिसाब करा। हेलो
तो इसके तो हमने पैसे नहीं काटे शायद।
मम्मी, अनुज आ रहा आपके पास, दो तीन मिनट में पहुंच जाएगा।
भैया अगर मैं बात करूं मैच की तो पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का मैच चल रहा है और मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है
हम्म, हाँ रेडियो में हूँ भाई। ये जो गुल
इस इस सोनू का हिसाब किसने करा?
और पाकिस्तान ने इस टाइम सतहत्तर रन बना लिए हैं तीन विकेट के नुकसान पर और बारह ओवर समाप्त हो चुके हैं।
ये संगल का है।
अब मात्र पाँच ओवर बचे हैं, यानी कि तीस गेंदों में बयालीस रनों की आवश्यकता है पाकिस्तान को आ, मैच अपने नाम कराने का।
वैसे पिछली बार हमने कितने की डैश
और मैं बता दूं आज पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का वुमेन स्क्वाड का मैच चल रहा है
इसके तो ऐसे काटे थे क्या?
हिसाब तुमने करा सोनू का हिसाब।
और
तो अपने पैसे मुझे बता दो।
अभी बताऊंगा। पूछ लिया क्या तूने
Nida Dar के साथ साथ Ayesha Naseem आई हैं।
नहीं बोला।
Ayesha Naseem के बारे में बात करें तो तीन गेंदें खेल चुके हैं, एक रन बना चुके हैं।
ये गनमैन की पिछली बार ड्रेस थी ना उसने गनमैन की ड्रेस का हिसाब करिए
Ayesha Naseem एक उम्दा बैट्समैन में से एक हैं। अगर मैं बात करूँ इनकी टी ट्वेंटी के स्कोर की तो चौबीस मैच खेल चुके हैं, इक्कीस रन, इक्कीस इनिंग बना चुकी हैं, खेल चुकी हैं, जिसमें दो सौ इकसठ रन बनाए।
पिछली बार।
इनका जो हाईएस्ट स्कोर है वो पैंतालीस का है।
ये इसने शकील ने अपनी ड्रेस गुलबाज को दे दी है पहनने के लिए।
अर्धशतक अब तक कोई नहीं बना है। स्ट्राइक रेट जो इनका वो एक सौ बीस तो सोलह के एवरेज से ये
गुलबाज ने काट
अच्छा ये गुलबार का भी
खेलती हैं। तो ये थोड़ा सा इन्हें आयरलैंड को अब थोड़ा सा संभाल कर खेलना होगा यहीं पर।
नहीं गुलबाज का काट दे, जब मैंने रखी तो गुलबाज का नाम काट दे उसमें जो ड्रेस बनवाई उसने। हाँ
वहीं मैं बात करूँ Laura Delany की तो तीन
गनमैन है। पिछली बार तो और कोई था ही नहीं वहाँ।
ओवर इन्होंने अपना एक ओवर डाला है जिसमें से तीन रन लिए हैं और तीन रन दिए हैं और एक विकेट भी लिया है।
गनमैन ही तो है, गनमैन को जो ड्रेस दी थी उसने गुलबाज को दे दी, गुलबाज का नाम काट दे यहाँ से।
चलो अच्छा सुशील ने कह रहा है तो
हम्म। अच्छा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस सत्रह अठारह उन्नीस बीस। अब चार ड्रेस का हिसाब देना तुझे ना।
हम्म, चार हुए हैं, दो एक बार चला गया।
बारह ओवर की समाप्ति के बाद पाकिस्तान सतहत्तर पर तीन विकेट के नुकसान के बाद से।
दो दो मेरा कोई
उसके बाद अभी और ड्रेस किसको दिया है रे? सुमंत लिख लिया?
नहीं।
सुमंत लिख, सुमंत लिख सीधे से।
किसने
अब कितनी हो गई
और यदि आपने अभी तक RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। Pakistan 77 for 3 in the thirteenth over the first ball has been done and they have not scored anything yet in the thirteenth over first ball. तो what you need to do is current run rate, if I'm gonna talk about the current run rate, it's 6.33 and required run rate is of 9. Now they need uh, 9 runs per over.
हिसाब गिनना जरा, हिसाब करो।
एक मयंक पे भाई मैंने कितनी वर्दी रखी है?
So 28 balls has been left and the 42 balls, uh, 42 runs is still there because बॉलें बड़ी स्पीड से कम हो रही हैं।
अरे वर्दी देख कितनी रखी है हमारे पास।
अब रन लग रहा है टुक टुक करके, जैसे एक बॉल ली, एक बॉल डली, एक रन, एक बॉल, एक रन। वो जिस तरीके से देखिए मैं बात करता, कैच ड्रॉप हुआ है, कैच आयरलैंड ने एक कैच ड्रॉप किया है अभी के अभी।
हैं?
हो सकता था कि ये थोड़ा सा आउट हो सकती थी, मगर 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 एक बेहतरीन वो चीज़ खोई उन्होंने।
पैंट शर्ट नहीं रखी क्या कोई वर्दी नहीं है पूरी? कितनी?
एक हो सकता था कि पाकिस्तान थोड़ा सा और नुकसानदेह हो सकता था मैच।
और शर्ट?
फिलहाल बात करें अगर इसकी आ, पाकिस्तान और आयरलैंड के मैच की, तो मैं यहाँ से कहूँगा कि दो मिनट के लिए बैठे।
ओके।
या कैच ड्रॉप, ये बॉल पड़ती हुई और देखते हैं इसमें कितने रन आते हैं। दो रन ये पाकिस्तान के होते हैं अस्सी रन और तीन विकेट पर उनके दो रन। ये तेरहवीं ओवर की चौथी बॉल, उनका सी आर रेट है सिक्स पॉइंट थर्टी टू।
हेलो। हाँ परम।
तो बताइए आपको आपको क्या लग रहा है, कौन जीतेगा, कैसे जीतेगा, कितने रन हो सकते हैं?
यार अभी तेरे अपने घर में कौन कौन है उधर आपके साथ? मेरी पे ड्रेस है नहीं।
ये बॉल ऑन एयर हवा में बॉल जाती हुई और देखते हैं सिक्स।
सोनू को भी मैंने दी थी, यशपाल को मैंने दी है, बाकी और एक ड्रेस मैंने मोनू को भी तो दी थी।
ये क्या ये ऐसे बॉल उठाई और हवा में और ये सिक्स, क्या बेस्ट सिक्सर लगाया।
ठीक है, और किस और कौन है?
यहीं पर रन होते हैं पाकिस्तान के एटी सिक्स, थ्री विकेट पर।
गुलबार को दी थी। और और ऐसा कोई जिस पे पैसे दिए हो?
और ये है मतलब तेरहवें ओवर की पांचवी बॉल
अच्छा, मोहित ने तुम्हें एक दिन आठ हजार रुपये दिए होंगे।
और इनके सी आर रेट होता हुआ है सिक्स पॉइंट सेवेंटी।
हाँ मुझे बता दे किस किस पे हैं तेरे पास आज तक जो भी पैसे आए हैं वो किस किस के हैं, कैसे हैं?
तो बताइए आज कौन जीतेगा? मेरे को तो लग रहा है आज पाकिस्तान ही जीतेगा। देखते हैं फिर ऑन एयर।
अब अभी बता दे, सारा हिसाब बना के भेज दे, और खाने वाने के भी जिसके हैं या जो भी पैसे आज तक तेरे पास गए हैं सब तेरे ही नाम लिखे हुए, मुझे बता दे कौन के किसके पास है
ओ एक रन हो रहा हुआ, ये होता है सिक्स एटी एटी सेवन रन और ये ओवर की समाप्ति होती हुई।
और तेरे पे कितने हैं इनमें से। भाई अभी बता दे, बिल भरना बिल यार।
तो बताइए आपको कौन जीतेगा, कैसे जीतेगा
बता।
आज?
चार हजार रुपये तो लिए थे मुझे वाली लाइन पे।
मेरे को तो लग रहा है
ठीक है। एक हजार रुपये सोनू पे।
ये ओवर
हम्म।
चौदह ओवर चलता हुआ।
एक हजार
तुम्हारी एनर्जी को क्या हुआ?
हाँ।
हटो, मुझे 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 मेरे मैच में जान दो वापस।
एक हजार
हाँ जी, welcome है आप सबका मुजफ्फरनगर के इकलौते सामुदायिक रेडियो स्टेशन नंबर आठ पर के लाइव यूट्यूब चैनल पर, और मैं हूं आपका अपना होस्ट दोस्त आरजे हर्षल।
मोनू को दे
और भाई मैच चल रहा है पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड का, तो तेरह ओवर समाप्त हो चुके हैं, मात्र अब सिर्फ चार ओवर बचे हैं, यानी कि चौबीस गेंदों में बत्तीस रनों
और
नहीं, उनने आठ
के।
जीतेगा जी जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा।
रुपये दिए थे क्या जो तुम्हारे पास से गए?
जिस हिसाब से लग रहा है कि चौबीस तेईस गेंदों में इकतीस रनों की आवश्यकता है।
अच्छा और
या।
उम्मीद थोड़ी सी डगमगाती हुई दिखती हुई पाकिस्तान की, क्योंकि अगर मैं बात करूँ तो
रुको, पंद्रह सौ परम पे ठीक है।
अभी भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान जीतेगा। Let's see कि जो क्या होता है, जो भी है, मैं जो भी जीते मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल बना रहूँगा, बातें करता रहूँ।
पंद्रह सौ लिखा है इसमें परमवीर। नहीं, ये तो मोनू है, पाँच सौ पंद्रह सौ परम।
तेईस गेंदों में इकतीस रन की आवश्यकता है पाकिस्तान को,
ये आठ हजार है हिसाब हो गया। उसके अलावा तीन हजार एक बार आपको और दिए थे,
तो ये देखना होगा कि क्या एक अलग ही
और तीन हजार प्लस कर परम पे। ठीक है, और एक हजार और
स्कोर बनने वाला है टीम का।
एक हजार और प्लस कर इस पे भाई। ठीक है, ये है। अब खाने का बताओ। ये कहाँ है वो तीन हजार? भाई।
तीन हजार दो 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 बार गए हैं तुम्हारे पे। इस स्कूल में से लेके आया हूँ ये दूसरे दुकान से।
वहीं मैं बात करूँ तो पाकिस्तान ने अब तक 89 रन बना लिए हैं,
ये तीन वो हैं जो हमने तुझे गूगल पे कराए थे।
89 रन बना लिए हैं तीन विकेट के नुकसान पर।
हाँ। एक हजार एक हजार भीषम ठीक है।
और चौथ फोर्टीन ओवर की तीन गेंद पड़ चुकी हैं अभी तक।
अरे तू लिख मैं बता रहा। एक हजार भीषम एक हजार मोहन और एक हजार किसे? मोनू को। एक हजार मोनू ये वाला मोनू। ठीक ठीक। खाने का बता।
और पाकिस्तान नब्बे रन बना चुके, बॉल हवा में, क्या होने वाला है, क्या ये चौका छक्का या कैच आउट?
क्या नाम है?
बॉल हवा में है और दो रन आए हैं इसी के साथ।
कि दो खाने कितने पैसे? अस्सी रुपए लिख मोहित के दो कार्ड। दो खाने भीषम के लिख। अस्सी ठीक। सोनू कौन सा?
बहुत सारी गर्मी होती हुई मैच में भी और स्टूडियो में भी।
अस्सी सोनू के। और दो लेडी गार्ड के। हम्म, ठीक है। दो अस्सी और दो अस्सी सोनू का सोनू। ठीक। बस ठीक है ठीक है।
बार बार तो आठ गए।
और और अगर मैं बात करूं
ठीक। कैसे गए आठ बता।
भाई उनतीस तारीख में तीन हजार एक गए इसमें, ठीक है।
हम्म, हम्म।
फिर एक हजार रुपये आठ तारीख में गए, तीस तारीख में
और अगर मैं बात करूं छियानवे रन बना चुकी है, चौका आया है अभी अभी के अभी चौका आया है,
हेलो। हाँ जी। हाँ क्या हुआ?
चौका आया है, छियानवे रन बना चुके हैं पाकिस्तान, यानी कि उन्नीस गेंदों में तेईस रन की आवश्यकता है।
नहीं बता ना क्या हुआ? रुको जरा। मुझे दस मिनट का टाइम दे दे मैं बार बार फ़ोन इसीलिए नहीं उठा रहा था कहीं बैठा हूँ कुछ अर्जेंट होगा मैं कर रहा फ़ोन अभी आपको। ठीक है। हाँ अनुज। हाँ भाई। मैं मैं देखिए स्कूल के सामने ही मैं फ़ोन कर रहा हूँ मम्मी को देखो हाँ।
तो मैं अब ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि सत्तानवे रन हो चुके हैं पाकिस्तान के, और जिस हिसाब से
भाई बता क्या कह रहा। अच्छा तुझे ही मिल गया क्या? भाई बता क्या कह रहा।
तीन हज़ार।
अरे वो तो है भी स्विमिंग दे रखी तुझे अलमारी के ऊपर रहने दिए।
आगे मैं बात करूँ तो भाई पाकिस्तान ने सत्तानवे रन बना लिए हैं तीन विकेट के नुकसान पर और फोर्टीन ओवर भी समाप्त हो गया है।
मम्मी वो बाहर ही खड़ा है, स्कूल को है, मैं ब्रेक में आया
अब मात्र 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 तीन ओवर बचे हैं, यानी कि अट्ठारह गेंदों में बाईस रनों की आवश्यकता।
बता भाई।
और ये एक और विकेट आता हुआ पाकिस्तान का रन आउट पंद्रह ओवर की पहली ही गेंद पर विकेट आया है, रन आउट हुए हैं Nida Dar.
आठ हज़ार रुपये दिए हुए मैंने परम ठीक है। अब आठ आठ वो निशानी में दे दिए।
मैच अब बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग मोड पर आ गया
आठ
आठ हमारे कौन से गए हुए?
है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग मोड पर आ गया है मैच की।
भाई तीन दिए तो
ये लगने लगा है कि क्या अब होने वाला है। सत्तानवे रन बना चुके हैं पाकिस्तान और चार विकेट के नुकसान पर और रन आउट हो गया है।
ये तो
वहीं मैं अगर बात करूँ तो अब Ayesha नसीम आई हैं साथ में, जिन्होंने अब तक एक आठ गेंदों में बारह रन बनाए हैं।
तीन हज़ार ज़्यादा दिए
Ayesha नसीम की अगर मैं बात करूँ तो एक काफ़ी अच्छी खिलाड़ी हैं। टी ट्वेंटी में उन्होंने चौबीस मैच खेले हैं जिसमें से दो सौ इकसठ रन बनाए हैं, पैंतालीस रन का हाईएस्ट स्कोर है। तो ये थोड़ा सा ध्यान से रख के खेलना पड़ेगा। अब
दस सौ तीन हज़ार ये मम्मी तीन हज़ार।
जो अगली खिलाड़ी आने वाली है, देखना होगा कि कौन आ रहे हैं और क्या एक स्कोर खड़ा कर पाएंगे, क्या टीम की हेल्प अप कर पाएंगे, ये तो देखना होगा कि
अरे यार मेरा मूड है खराब ही के कुछ का कुछ लिखा है। दस सौ तीन हजार इन्नू तो पूछ लो अब क्या नाम है। तीन हजार दिए किसने दस सौ ने?
ठीक है।
रुक जा देख भाई, तीन हजार जो ये तूने सौ को दिए ना इनने, उसका हिसाब आपको इनने दे तो दिया। ये तीन हजार, ये ये तीन हजार परम पे है।
चलो तीन का दिया नहीं। हाँ।
सत्रह गेंदों में बाईस रन की आवश्यकता है।
तीन हज़ार।
Aliya Riaz बैटिंग करने उतरी हैं।
तो तीन हजार का हिसाब ही दे दिया, हजार तो दो हजार भगवान, एक हजार
Aliya Riaz की अगर मैं बात करूं टी ट्वेंटी की तो पैंसठ मैचेस खेले हैं जिसमें उन्होंने तिरपन
फिर उसके बाद एक हज़ार।
एक हजार, एक हजार तो पहले दिया ही मैंने दो
इनिंग खेले, सात सौ इकतीस रन बनाए हैं और
हाँ और तुमने
दो।
एक बार अर्धशतक बना चुकी हैं और सत्तावन रन का इनका हाई स्कोर है।
एक हज़ार और दिया तो आठ हज़ार हमने दिए।
तो अब ये देखना होगा कि क्या अब
और सात तारीख के छः सौ रुपये भी लिख लो सात तारीख के छः सौ रुपये।
हाँ भाई।
चलो
हाँ।
राहुल भाई
चलो हो गए हज़ार छः सौ रुपये।
क्या कह रहा?
एक मिनट,
क्या
तो मैं यही कहना चाहूँगा कि भैया देखो, अब यदि आपने अभी तक radio S D nine point eight F M के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए।
यही है सामने ही और बेकरी की दुकान है मेरे।
साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। वहीं मैं बात करूं जो अब खिलाड़ी Aliya Riaz उतरी हैं मैदान पे, आते ही इनके आ, इन्होंने पहली ही गेंद पर चौका मारा है।
हाँ मम्मी।
तो अब पाकिस्तान का स्कोर एक सौ एक रन का हो गया है। पंद्रह ओवर की दूसरी गेंद, तीन गेंद पड़ चुकी हैं।
अरे मम्मी कहा था हमने राजमा किसका ही नहीं है, जिसका काटने वहीं पड़ा आपका नंबर दे रहा आपको उनका।
तो अब ये देखना होगा कि क्या आगे पाकिस्तान आने वाली जो पंद्रह गेंदों में सत्रह रन, बहुत ही जहाँ लग रहा था कि पाकिस्तान बहुत पीछे से हो गई थी, मगर वापस स्कोर जिस हिसाब से इन्होंने अभी लास्ट ओवर में जो करा है, विकेट खोने गिरने के बावजूद भी जो एक रन बनाने की जो स्पीड है वो काफ़ी बैकअप पे ली है, काफ़ी स्ट्रांगली ली है पाकिस्तान। अब पंद्रह गेंदों में सत्रह रनों की आवश्यकता है।
एक एक तीन हज़ार ये ये तीन हज़ार।
आलना अली को अगर अब कुछ चाहिए तो अब एक विकेट चटकाना होगा पाकिस्तान को रोकने के लिए, नहीं तो ये मैच अब पाकिस्तान के पलड़े में जाता हुआ दिख रहा है। जैसे मैंने कहा था कि मुझे लग रहा था कि पंद्रह सोलह ओवर, सत्रह ओवर, पंद्रह या सोलह ओवर तक मैच समाप्त हो जाएगा, मगर ये मैच अब ये पूरा ही खिंचता हुआ
वो एक ही हिसाब में उनतीस तारीख
उसमें तो दो हजार रुपये थे मोनू के नाम मैंने
दिख रहा है क्योंकि चौदह बॉलें बची हैं और पंद्रह रनों की आवश्यकता है।
ये दो अशोक रंजीत
पंद्रहवें ओवर की आखिरी गेंद है, 105 पर चार विकेट हो चुके हैं पाकिस्तान के।
उनतीस ठीक है।
अरे यार हिसाब किताब नहीं होता बाकी की
करंट रन रेट जो चल रहा है सात दशमलव शून्य आठ का चल रहा है, रिक्वायर्ड जो चल रहा है छः दशमलव चार छः का चल रहा है।
ये कुत्ता ज़्यादा पाँच
तो ये देखना होगा इंटरेस्टिंग सा कि क्या पाकिस्तान इस टाइम इस मौके पर कि पाकिस्तान का अगर एक भी रन स्ट्रांगली जाता है तो क्या ये चीज़ होती है।
दिसंबर में भी है
लेट्स सी, बात वहीं करते हैं। यदि आपने अभी तक radio S C ninety point eight F M के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर लीजिए।
मेरे को हिसाब से
इंस्टाग्राम पे डीएम करके आप हमारे साथ सुपर चैट कर सकते हैं, ताकि हम जिसमें हम अपने पिच से लेकर क्रिकेट मैच के बारे में, प्लेयर इंडिविजुअल क्लब्स के बारे में, प्लेयर्स के, और
ये तो कह रहा था
उनतीस तारीख का नहीं बीस तारीख का हिसाब पूरा होने से पहले।
साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं कि क्या होता है।
हाँ।
और ये पंद्रह ओवर की समाप्ति के बाद पाकिस्तान एक सौ छः पर चार, करंट रन रेट जो चल रहा है सात दशमलव शून्य सात का चल रहा है, रिक्वायर्ड जो चल रहा है छः दशमलव पाँच शून्य का चल रहा है।
हेलो। मैं कह रहा कि उनतीस तारीख ने अकेले पैसा आने वाले बीच में।
बारह गेंदों में तेरह रन की आवश्यकता है पाकिस्तान को। आयरलैंड को अब मैच में उतरने के लिए बहुत कुछ ध्यान से उतरना पड़ेगा।
ये भी मोनू के नाम भेज दो हजार रुपये मोनू को
वहीं कमेंट की बात करें तो समवेयर अराउंड दो सौ से ऊपर हमारे को कमेंट्स आ चुके हैं, विच इज़ रियली गुड.
तो तूने जो जो एडवांस कराया है ये जो मैंने है
और वहीं बात करें तो जो स्कोर रखा था कि भाई आज चार सौ लाइक का, वो भी पूरा होता दिख रहा है। जो स्कोर, जो हमारे लाइक्स आ चुके हैं वो काफ़ी आ चुके हैं, चार सौ टच हो गए हैं।
उसका है तो क्या एडवांस नहीं मालूम नहीं
और जो कमेंट है वो समवेयर अराउंड दो सौ टच करें।
परसेंट।
Thank you very much. मैं आप लोगों से यही तो है कि यही तो प्यार है जो आप लोगों का बना रहता है। अच्छा, मुझे किसी ने कमेंट करा कि सर आप की आवाज़ सलमान खान जैसी लगती है, तो मतलब एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दिया वो वाला डर <laughs> नहीं।
हमारे पास तो सोमवार सोमवार को साले
देखो, कमेंट मेरा हमेशा आप लोगों से ये रहता है कि मैं आप लोगों को पूरा एंटरटेन करूं। अच्छा हाँ, आपने अभी क्या radio S nine point F M के चलो सब्सक्राइब नहीं किया, कर दो यार। ऐसे बहुत सारा वन, बहुत सारी मस्ती मजाक करते हैं।
नहीं और साले
साथ ही साथ आप हमारे को अगर हमारे शो सुनना चाहते हैं तो उसके लिए करना क्या है, गूगल स्टोर पर जाना है, वहाँ पर आप radio S D ninety point eight F M Muzaffarnagar की ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं।
अरे बात तो बता दो किस टाइम
और साथ ही साथ आप गूगल पर भी जाकर आ, हमारे को लाइव सुन सकते हैं रेडियो की उसको यूज़ करके।
तेरे को फ़ोन नहीं ला रहा मैं कितनी हो गया हिसाब कितना
बाकी वहीं बात करें तो अभी एक सौ दस रन बना लिए हैं पाकिस्तान ने सोलहवें ओवर के दो बॉल के बाद। तो अब पाकिस्तान एक सौ दस रन पर है चार विकेट के नुकसान पे। तो अब थोड़ा सा मैच में मिसफील्ड हुई है, मिसफील्ड के
मुझे पहले उनका हिसाब बता मोनू के दो हज़ार की कौन सी तारीख है मुझे बता।
दो, कोई रन नहीं, बॉल डली मिसफील्ड हुई है, कोई रन नहीं। शुक्र मैंने पीछे प्लेयर था तो बॉल बैक टू बैक वो उन लोगों को रोक लेगा। नौ गेंदों में नौ रन की आवश्यकता।
उनतीस में जो गए इस पे, ये तो इसके हैं, ठीक।
हम्म हम्म।
ये तीन हजार जो गए उसमें एक हजार है, एक हजार है, तीन हजार
आठ गेंदों में आठ रनों की आवश्यकता। पाकिस्तान नेक टू नेक आयरलैंड के साथ, आयरलैंड भी नेक टू नेक बिल्कुल गिर रही है। जहाँ तक उम्मीद थी कि आयरलैंड का दिख रहा था कि अब मैच फिफ्टी फिफ्टी पर है,
ये इसके
मान लीजिए दस सौ तीन हज़ार
पाकिस्तान जिस इस, इस बात से उनके विकेट्स गिरे हैं वो लग रहा था कि गिर जाएंगे, तो ये थोड़ा सा, मगर कहीं ना कहीं उन्होंने जो कमबैक अपना रखा है वो बहुत ही अलग रखा, बहुत डिफरेंट रखा है।
ये तो अब की बात है।
वहीं पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ तो आठ गेंदों रन, आठ रनों की आवश्यकता है, मगर आयरलैंड बॉल हवा में, क्या ये चौका, सात गेंदों में चार रन की आवश्यकता।
ये कैसे लिखा ये तीन हजार ने केस गिरा दिया, इसमें आदमी के कार्ड हैं, जांच करना आपके। नॉन प्रोसेस ये दिखा रही है, आठ कार्डों के नाम पे ले रखे हैं शामली के तीन हजार रुपये।
सोलहवें ओवर की आखिरी गेंद है, अब ये देखना होगा,
चलो
सोलहवें ओवर की आखिरी गेंद है, अब ये देखना होगा कि क्या ये एक अच्छा स्कोर खड़ा कर पाएगी या नहीं कर पाएगी पाकिस्तान।
हाँ जी भाई, मैं ये कह रहा था, तीस तारीख में जब क्या नाम है मोनू को दो हजार रुपये दिए थे ना, तो उस दिन तीन हजार रुपये नहीं दिए थे
क्या इसी ओवर में, इनफैक्ट अगर मैं कहूँ कि इसी ओवर में मैच समाप्त होगा। लास्ट बॉल सोलहवें ओवर की, इस ओवर में अब तक नौ रन आ चुके हैं।
उसमें आठ कार्ड हैं जो शामली के, उसके हिसाब से एक मिनट रुक जाओ भाई, मैं एक मिनट में कॉल बैक कर रहा हूँ।
बॉल डाली है, खेलने की कोशिश करी,
ले भाई अब ले मेरे से हिसाब, नहीं बता रहा तुझे क्या है।
बॉल हवा में, और ये छक्का, पाकिस्तान ने मैच जीत लिया।
सुन इधर पहले,
छह रन, छह छह विकेटों से पाकिस्तान ने मैच जीत लिया।
सुन भाई मेरा आ गया बस अभी।
देखिए, जैसे मैं सोच रहा था कि मैंने कहा था ना कि पंद्रह या सोलह ओवर तक मैच आज ख़त्म हो सकता है, तो वही हुआ है। सोलह ओवर में मैच ख़त्म हुआ, पाकिस्तान छः विकेट से मैच जीत चुका है।
छः हज़ार रुपये है मेरे पास आ गए, छः हज़ार में दो हज़ार चले गए,
आयरलैंड ने काफ़ी अच्छा खेला, बिल्कुल नेक टू नेक, आखिरी का सिर्फ एक ओवर में बचा था। अगर आयरलैंड थोड़ा और टिकती तो शायद थोड़ा और रन बना लेती।
तीन हज़ार चले गए,
अगर विकेट्स जिस हिसाब से लास्ट के जो ओवर पड़े थे पाकिस्तान जब बॉलिंग कर रही थी तो वहाँ लगा था।
छः सौ रुपये दे दिए भाई आपको, दो सौ रुपये तीन हज़ार में
और आज के मैच में पाकिस्तान वर्सेस आयरलैंड के मैच में दोनों टीमों ने बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन किया और जहाँ तक लग रहा था कि मैच में आप सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इतने सारे कमेंट देने का और हमारे को इतने सारे लाइक्स करने का और RADIO SD 90.8 FM के चैनल को हम लोगों को सब्सक्राइब करने का।
हो गए, दो सौ रुपये बिशन के हो गए, चार सौ तीन हज़ार रुपये हैं भाई।
यदि ऐसी ही और चीज़ और मैच के आने वाले अपडेट्स के बारे में बात करनी है तो बिल्कुल हम ज़रूर करेंगे, लेकिन फ़िलहाल मैं लेता हूँ आप लोगों से अलविदा करूँगा।
ये सब कुछ है भाई, ये ठीक है, इससे समझ तो आ गया।
फिर से अगले मैच में हम लोग मिलेंगे और करेंगे ढेर सारी बात। तब तक आपको करना क्या है, RADIO SD 90.8 FM के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं।
कार्ड इसमें हाँ भाई
Pakistan Women Squad जीत चुकी है छः विकेट से, Ireland women squad played very well और लास्ट में जो बचे Aliya Riaz सात गेंदों पर ग्यारह रन बनाए थे, Ayesha Naseem ने बारह गेंदों पर पच्चीस रन। तो जहां रहो खुश रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, फिर मिलेंगे, फिर होगी बहुत सारी मुलाकात मैच में।
सारे सैंक्शन करते हैं।
अलविदा।